इस प्लीज प्लीज आप आसी साइलेंट करो सब्सक्राइब लेकिन इसमें आवाज आगे तो ये मुझे कुछ पता लेगेगा हो गया सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे यह वेबिनार के माधियम से यानि की जो बाते हम फिजिकली आपको आपने सामने ओके समझाते दो बाते सब्सक्राइब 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 इसलिए भी है कि जो है मश्रूम खाने से आपकी जो इम्मिनूटी है वह बढ़ती है तो इस कोविड काल में मैं सबसे यह कहूंगा कि मश्रूम जैसे पूर्ण आहार को अपनी डाइट में सामिल करें मश्रूम से नेकेवल प्रोटीन विटामिन और खनीस्तत्त में लेंग उससे क्या नित परती दिन अगर आपकी डाइट में आएगी तो आवश्यक जो विटामिन्स हैं विनेरल्स हैं वो तो मिले मिलेंगी साथ में मश्रूम में जो मैडिसन वैल्यूज हैं जो बगवान की प्रकृति की देन है तो वो हमें कंज्यूम करने से मिलेगी रही बात म प्रकृति के प्रोफेशन मश्रूम जो है वर्ताव प्रोफेशन है हमारे देश में वैसे इसमें अस्टी की दसक में इसके बाचीत शुरू ही थी मश्रूम के उपर मश्रूम को सिखाना पढ़ाना सब चीजें और कि लोगों को इधर जो है नौज़ान साथियों को किसानो को बताओ कि मश्रूम कैसी उगाय जाती है मश्रूम उगाने से क्या पाएद्議 कितनी हमी हो जाति है खाने की क्या फाएदि इन सब बाचीत सबसे शुरू ही और आज अ सब सरये आई है कि हमारे देश का जो है मश्रूम要ग एक लाग साठ 17709 चिलो के करीब हो गया है तो 이ह जो मश्रूम की साथ अज़र्स टन हो गया है तो यह जो मश्रूम की इस्टिаки आई है वह सब हमारे गॉर reuse जो है जो है डिमांड वर आप भी गई है और विए फिर विर लेवल पर देखते हैं अभी बात मेरे डिक्टर साथ हैं वो बात्चीत करेंगे कि किस तरह का स्टेटस वर्ल्ड में हैं और देश में है पर यह है कि दिमांड इन सप्लाइब में गैप है तो उमीद है कि आपको करने का मौका फूब मिलेगा तो आप मश्रूम प्रोडक्शन कर सकते हैं कोई इसमें बड़ा इस्यू नहीं रहेगा और हम जो बात्चीत करने जा रहे हैं जनरली मश्रूम में आप देखते हैं कि आज कल सफीद बटन मश्रूम जो सफीद रंगी टोपी है उसका डंठल हो देखते हैं इसके अलावा भी कई सारी मश्रूम है करीबन सोख पर करके जाती हैं मश्रूम की जो वर्ड ओवर उगाई जाती हैं खाई जाती है तो हमारे देसमें अभी इस्तति अभी नहीं आई है कि हम डिफेरंट टाइप्स की मश्रूम जो है उगाएं और खाएं हम प्रमा कीति करते हैं। पर वो मह blocking लोगे लोटको स्थापीर है और प्रॉजव की बढ़ ने करते हैं , और री मश्रूम की पर रहे हैं मश्रूम को एक अपना वेशाय लोगों ने बनाया है उसमें यह है कि हमें सभी मश्रूम की कल्टिवेशन टक्मोजी बाने चाहिए और हमें परियास करना चाहिए कि मश्रूम की बढ़े और मश्रूम जो है एक स्टैपल फूड जो है न हमारे देश में बन जाए आशकता इस कूपोशन ताकि वो बहनक है यानि कि हमारे बोजन में आशक विटामिन प्रोटीन की जो कमी है उसको अगर दूर करना है तो उसके लिए हमें जो है यह मश्रूम जैसे सबजियों को विशेस तोर्वेट्स टेबल फूड बनाना पड़ेगा ताकि कूपोशन ताकि दिकत द कूपशन ताकि अन्यक्न को नुक्षान है जानते हैं स्वस्थ शरीष नहीं होगा और अन्यकों और अन्यकों बीमारी मेरों प्रवर्वाइश करेंगी तोसे क्या होगा कि अमारा जादा पैसा पैसा पह जयेुब अजरू करना चाहिए अमें उसको तकी uska इतनी रहे चाहि सरकार के भी कारिका माने को चलते हैं और जो कुछ अगर कोविड से हम बचे वे हैं उसमें यह भी है कि हमारा जो खान पान है वो काफी कुछ ठीक है और देश का जो मरे मोशम वगरा है जल्वायू है वो भी कमपेटिवली जो टेंपरेट कंट्रीज है उसे अच्छा है पर आ अच्छी जो डाइट है जिसमें जिसे इम्म्यून सिस्टम स्ट्रोंग रहे मश्रूम जैसी चीजों को डेफिनिटी अपनी डाइट में ले लीजे ताकि यह हमारी से भी बचे रहें और इसको आप वेवशाई के तोर पे लेंगे आप देखेंगी कि मश्रूम में अन्य ज ज़्यादा नाफावी है और यह ऐसी एक्तिविटी है जो आप इंड्र कर सकते हैं यानिंकि आप सहर में रह रहे हैं खेटी बाड़ी कर रहे है उसकी भी कर सकते हैं बिजनस कर रहे हुं उसके साथ वी इस डीडि़िटी बजनし और ऐसे जो वी सोट्र कया दोर पे करना चाहें तो भी कर सकते हैं यानि कि कीचन कार्डिंग में भी इसको आप मश्रूम जैसी क्रोप को कल्टिवेट कर सकते हैं उससे यह कि आपका शोग भी पूरा होगा साथ में आप घरवालों को और अपने आपको अच्छी सुध बीना पैस्टिसाइड रही तो है डाइट सर्माजी वह आपको बताने वाले हैं कि हमारे देश में और पूरे विश्व में किस परकार का मश्रूम का स्टेटेस है क्या कौन-कौन की मश्रूम जो हम उगा सकते हैं इन सब पर बाचीत करेंगे पर मश्रूम के अलावा जो समाने करों जानते हैं उसके अलावा मश्रूम की बाचीत करेंगे तकनिक कीजिद करेंगे करेंगे यानि कि अनेकों प्रतार की जो मश्रूम हैं उनके ऊपर हम टकनिक की कैसे उगाई जाती है कैसे उसकी मार्केटिंग की जाती हैं कैसे उसके अलगाद बना जाते हैं इन सब पर बातचीद करने वाले हैं मेरा तो यह है कि आप इस वेबिनार में जुड़े रहें उसस इसलिए जितनी आप इंफॉर्मेशन जितनी जानकारी आप गेदर कर सकें वह आचार व्यवार और जिवन्यापन के लिए अच्छा रहेगा मुझे आसा है कि आप तोन से ज्यादा जो है पाटिस्पेंट्स हो गए हैं लगातार इसमें जूड़े रहेंगे यानि कि आपको भीडियो जigon Quindi को ही एतना तो यह समझद शक्ते की आपको आरहा है कि अजिए यह ऑफ करने ही जाता है कि सिग्नल्स दाउन होते हैं तो आपके वास आवास साफ आजा है पर फिर भी कोशिज करें अगर आपकी नेट की प्रोडम नहीं है तो वीडियो ओन रखें तो आई-टो-एट कोंटेट से जो मैसेज जाता है वो परभवी जाता है और कोई आपको समझ में नहीं आ रहा तो ह आपके गले नहीं उतर रही है तो इस तरह की जो है ना फायते भी है पर इस कोईट काल के गयर अडवांटेज ही हुआ है कि हम दूर दराज बैठें अपने घर में बैठें और आपको आने की आवशक्ता नहीं पड़ी यहां पर आप वहीं बैठें घ्यान कराब कर रहे हैं जानकर रिप्राफ कर रहें अपना जो है समय का सदूद्यों वहां से हो रहा है तकी भार की मुविंट भी आपनों रिस्टिक कर रहे होगी करने भी चाहिए आतिया उशक रहतों जाएं नहीं तो आप जानकर रिप्राफ करके और व्यविशाय जैसे मश्रूम जैसे इस बाक्तों कैसे मश्रूम जयसे और दूसे रहें लेटार एंट्रिक भी उडिखांश करते हैं तो रहा हो ये तो है यहां से भी लगी लगाई मश्रूम जो है आप इस के इंदर से प्राट कर सकते हैं और अपने घर तोकिया तोर भी उगा सकते हैं कमर्शली जो इकनोमिकली फीजिबल हो उस तरक उस लेवल पे आप जो सिटाके जैसे महंगी मश्रूम्स हैं रेडी टू फूट बैग उसके लिए जा सकते हैं आप किंग वेस्टर के लिए जा सकते हैं और दोस्तों जितने में नाम ले रहा हूं इस सब मश्रूम की जो है दिली जैसे महानगर में बंगलोर जैसे महानगर में मुंबई जैसे महानगर में इन सब मश्रूम्स की डिमांड है हमके वन सवाने तो पे देखते हैं मंडी में पूस रहते हैं चीक है मंडी में साइद नहीं दीखने को में और हमारे देश में इनकी जर्वाय दुखे युके साथ से ऊष्टर जैसी मश्रूम को सिटाकी जैसी मश्रूम को हमुगाके अच्छा लाव कमा सकते और हमारे ऐसे नोजौन साथी हैं जो यहां से रेडी टुफ्रूट बैक लेके गए और उन्हों ने अपना व्यशाय खरकी वह सुबशाम जो है तो भाल घर में या तो पत्नी उनकी देख लेती या वह अपनी सुब़ह पानी को छिटकाओ ग या उसके बार मुश्रूम लेकर मार्कِट में सप्लाई कर देता हैं और अपनी नोकरी करते हैं तो ये साइडबाइ साइड भी जो है मश्रूम का तो इस परकार की एक्टिविटी है कि यह एक ध्योग है इंडस्ट्री है इसको बढ़ा के चले जाएंगे इसके साथ जीना पड़ता है जीएंगे तो डेफिनिटी आफ लाब भी कमा पाएंगे और मजा भी है एक अच्छा एक्टिविटी है जी सकते हैं तो आप सबका इस वेबिनार में जूड़ने के लिए अस हुंड़ने के तो आप रह महीने तो दोस्तों मैं आपसे आगरे करूँ हैं कि आप लगा रही है और एने चीप जिसके वारा एक कारेकर्म स्पूर्स का भी दन्यावाद करता हूँ अग्याद जो है तो इस प्रकार्स कर और ट्रेशिंग्स करके ज्याद जाद जाद इन्फॉर्मेशन जेते हैं ड्. वीपी सर्माजी जो निदेशक हैं ड्. ड्. अब मुष्रूम रिशेच जो पूरे देष भर में जो मुष्रूम के ऊपर जो पोलीशी रिसीजिंस है सब्सक्राइब करते हैं और अपने आप में बहुत लंबा मश्रूब ते उपर है उसके बाद मश्रूब के जो रिशर्च का नूब हुई का फिलम है और आज का पूरा डेक्शन जो है उनको दे रहे हैं मैं उन्हें आप सब की दख से इस वेविनान में स्वागत काता हूँ और आप सबसे माचित करें नमश्कार और थैंक यू नमश्कार अजयादव और धन्यवाद बहुत बहुत आपका और सभी पार्टिस्पेंट्स का और इनके साथ जितने हैं अशीर जी और दुसरे लोग जो जुड़े हैं आप सब का बहुत-बहुत स्वागत और धन्यवाद की मुझे आप मुझे आप मुका देते हैं कि मैं पार्टिस्पेंट्स होते हैं देश के उनके साथ जुड़ता हूँगा और मुझे बहुत खुशी चाहे आउनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम भी करना तो उसके लिए मैंपावर चाहिए शुड़ आशाम तर बैठना पड़ता है और मेरे पित्र अजयादर जी ने आप दोगों को मोटिवेट काफी किया कि मश्यूम जो बढ़िये मश्यूम से बढ़िया कुछ दूसरा का तो सभी जितने भी प्रसिक्षनार थी ऑनलाइन मोड से जुड़े हैं उनका पूरा स्वागत और इसे पहले कि मैं आप से च्छे सब बिन्दों के पहले बात करूंगा कि मश्यूम के खेती के लिए जमीन की जुरूरत बहुत ही कम पढ़ती है जो अधरवाईज नौट फिट फार अगरिकल्चर आपको मालूम होगा कि पर क्यप्टा जो अगरिकल्चर लैंड है धीरे धीरे कम हो रही है पॉपुलेशन एक सो तीस क्लोर से परम पहुंच चु एक अनुमान के अनुशार पहले 1961 के आसपास एक आदमी के हिस्सी में लगवख चम 300 स्केर मिटर लैंड आती थी और अभी 2013 में लगवख 1200 स्केर मिटर के क्रिकल्चर लैंड है तो आप सोच सकते हैं कि किस तरह से पर क्यप्टा जो लैंड अबिलिटी है कम हो रही है तो पानी की जूड़तों आपने मश्रूम कल्टिवेशन इसमें बहुत ही कम पानी लगता है हमें इस क्रॉप की और ध्यान देना पड़ेवार मश्रूम कल्टिवेशन एक वर्टिकल फार्मिंग है जिसे हम उपर की यह पंत कमरों में हम कमरे में उसमें रैक्स बनाते हैं कई अगर तेरह चल्दा फूट की उसकी हाइट है कि हम चे साथ शेल्ट के इसके अंदर बना लेते हैं और उसके ओपर कई मंजलें भी कर सकते हैं वोड़ी लेवर कॉस्ट बढ़ती है लेकिन हम उसको भी कर सकते हैं मश्रूम के खेटी आपको मालूम है कि कहां पी की जाती है क जितना भी बेस्ट होता है अगरिकल्टर बेस्ट और भारत वर्ष में काफी बेस्ट पैदा होता है यूंकि फूड की प्रड़ रही है इस वर्स लगवग 295 मिलियन टन के प्रड़ियती हुआ फूड ग्रेंस का प्रड़क्शन हुआ और 700 मिलियन टन से ओपर 800 मिलियन के जैसे पंजाब है हर्याना है वहां पर वाल को पिसान भाई जब उन्होंने खेद खाली करने होते हैं यह उनके फचल लगाने होते हैं जिसे अगरिकल्टर वेस्ट का जो अधरवाइस एक वेस्ट है मरे लिए जिससे प्लूशन हो रहा है उस काम पर हो मशून के लिए आजकर जब से कोरोना आया है भारत वर्ष में पुरे विश्वा में कुछी साइट की फूड़ आइटमस जिससे इम्म्यूनिटी हमारी बॉस्ट होती है जिसमें मशूम एक है उससे हमारी इम्म्यूनिटी की बॉस्ट कामें काफी पाइदा मिलता है और इसलिए इस बोजन और अगर बहुत चोटे स्तर पर करते हैं तो लगभग जितना खर्चा था है में यह किलो पाइदा करने के लिए उसे लगभग डवल उसक्वार में हो जाती है लेकिन चोटे स्तर पर किंगे खर्चे दुसरे इसमें बहुत काउंट करते हैं हाँ थोड़े बड़े स्तर करते हैं अगर तो खर्चा थोड़ा लगभग पिच पच्पन रुफए के असपास आता है तो आपका रिट 100 रुपिच के असपास होना चाहिए अगर आपने अच्छा पैसा मिश्यूम में कमाने तो कुल मिलाके मिश्यूम के जो खेती है हाली रह पर्टिकुलर लिंदा रूरल वोमें या जो यूथ हमारा जो पड़ा लिखा नौजवाना हमारा इनको नौकरी नहीं देती है उनके लिए नौकरी जाए बहुत बढ़ी असादन जो बिजनेस से है मश्यूम का बिजनेस बहुत बढ़ी हो सकता है क्योंकि काफी इसमें पै बन सकते हैं अगर हम मश्यूम के बिजनेस को पूलिम दाकर करें साथवां पइंट इसमें मैं चर्चा करना चाहूंगा कि मश्यूम ही जीरो वेस्ट इंडस्ट्री मश्यूम जब एक किलो मश्यूम में पैदा किया तो लग और पांच किलो वेस्ट उसमें पैदा होगा और और इस बेस्ट का प्योग हम एक छे मिने के बाद या डिपेंडिक अपॉन दा क्रॉप जैसे वेस्ट मश्यूम से बेस्ट है धिंगरी की जिसे बात करें दाक साथ उसके वेस्ट को आप सुखाने के बाद पश्रूम को चारे करूम में डाल सकते हैं या जो बटन मश्यूम का वेस्ट है उसको छे मिने सड़ने के बाद या कुछ ऐसे टेकनोलोजी आजका एक महिने के अंदर अंदर की उखियतों के लिए बहुत उत्तम क्रॉटी खारो बन जाती है तो कुले में अलाकर करके जो खुवियां मैंने आपको गिनाई एक एक करकर के वो सिर्फ मश्यू मश्यूम की क्रॉप है एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल ले कर सकती है तो हम मश्यूम आगे प्रेजेंटेशन पर बढ़ते हैं कि मश्यूम एक फंगस है आप सब जानते होंगे और लगभग डेट मिलियन के करीव की वैसे अनुमान है कि इतने फंजाई इस प्लैनेट के इस प्लैनेट के मताविए कि लगभग 5.1 मिलियन की 51 लाग की प्लैनेट की वैसा मानते हैं मैक्रो फंजाई अब जो फंजाई है दो तरह की है एक मैक्रो एक माइक्रो सुक्षम दरसी मैक्रो बढ़ी यह जिसको हम देख सकते हैं और मश्यूम एक कैसी हो गया मैक्रो फंजाई तो इसमें से अगर 15 लाग कम एस्टिमेड लेके चलें तो इसमें से आज तक अभी पूरे विश्वा ने एक लाग दस आजा़ के प्रिवटिव पंजाई को डिसक्राइब किया चुका है और जिसमें से सोरा जाज मश्यूम हैं और इनमें से साथ ऐसे मश् मेडिशनल हैं जब कारोबार की बात करेंगे तो आप आप जानेंगे कि मेडिशनल मुश्रूम प्याराइब की इसमें मुश्रूम दोनों तरह के होते हैं और लगभ़ग पांसो स्पेसियों हैं जो पोईजिनस हैं तो इसमें से टर्थ हो सकते हैं अब आप देख सकते हैं कि जो मश्रूम का हीविटाइट है तो ज्यादा तरहीं से चीजों को पर्ग्रो करते हैं और ज्यादा तर ज्यादातर मश्रूम है में अश्रूम है मेक्सिको देश में मुष्यूम के लिए पूरी दुनिया की लोग जाते थे उस मुष्यूम को खाने के लिए और उससे बोलते हैं कि उससे बाद ये एक जो नशा है बड़ी उच्छ किसम का नशा उसे मिलता था लोगों को फिर बाद में ड्रग के लोग ने उसको पैचान की इसको ब्यान कर लेगा इस तरह आप देख सकते हैं कि कुछ पॉजनस मुष्यूम में को खाने से जातु सकते हैं कि मेडिसल मुष्यूम जैसे गयनोडर में है इससे दवाईयां बनती हैं एड़िवल मुष्यूम कही तरह के हैं और इनको इंको डिकम्पोजर के अटाईवर अटिक कुछ मुष्यूम हैं एंडोफाइट्स जो पेड़ों के मैसली में पेड के अंतर गो करता है और यह पेड के बहार इसके फूट बॉड बढ़ी जब इक इसमें पेड़ों के उपर मुष्यूम होते हैं जो मंचों का फंगस यह फंगस का मैसलियम है यह मैसलियम अगर है तो जो पेड़ का होना बहुत ही अगर नहीं होगा तो माइक्राजिक प्राइटली में पाई जाता है या मौर के लाग गुच्छी पाज़ों के हिमाचल परदेश जम्मो कश्मीर या उत्राखंड में इस मश्यूम के पाई जाती है इनमें से कुछ एक माइक्राजिक में आज से 1420 साल पूरों चीन में और इक वेरिया क्ल्टिवेट हुआ और दूसरा फ्लेम लेना क्ल्टिवेट हुआ जो कि हर्दवर्श में बहाज़ादा प्रचलिक नहीं है इस टाकि जो कि दुनिया के नंबर एक मश्यूम है एवी लगूल एवादार वर्स पूरों इस की खेती करते हैं और काफी ज़्यादा पैदा बार लेते हैं इस मश्यूम को लगवग 320 वर्स पूरों कर लिया था और धिंगरी वैस्ट्र मश्यूम इसको बीसो सताव में इस मश्यूम की खेती शूरूम की खेती कोमर्शियल स्केल पर देखें तो 1960 के आस बाद शूरू लेकिन उसके बाद फुरी विश्वम कर पादन पर देखें और पिछले आप देखते हैं कि 55 सालों में रगर दूसुकुन अब्री दियूम कर पादन इस विश्वम में इस वह था पहले बटन मिश्यूम बहुत पॉपलर था इसका बटन मिश्यूम का जो शेयर था 78 पर संट रह गया दूसरे मिश्यूम में बाजी माना शुरू किया जिसकी बाद कर देख सकते हैं कि बहुत बड़िया मिश्यूम है और बॉलबरेला पैडिस्टा मिश्यूम है यह 92 परसेंट टोटल पॉड़क्शन का इस इन 6 मिश् बाकी स्टार्ट के लोटस और इकुलरिया यह बाकी मिश्यूम है और फुल में लाकर फील यह 6 मिश्यूम है आज भी तुनिया में जो फैदावार होती है 90 पर संट प्रोटल मिश्यूम प्रड़क्शन की दवड़ियर इसका मिश्यूम स्पीसिज तो आप देख सकते हैं कि लेकिन जो मुख्या योगदान है मश्यूम में तो 6 स्पीसिज हैं जिनके बारे में चर्चाबार्द बर्ष में कुछ और भी हैं लेकिन विश्वा की बात प्रग्राम करें तो यह 6 मश्यूम की स्पीसिज तो आप पर पाई राते हैं चीन ने प्रत्याश्चित जो ब्रिद्धी इसमें तरक्की ही है मश्यूम की पादन में अब दिश्वा की बात पादन जिरो पॉइंट 6 मिलियन टन था तो चीन सिर्फ 6 परसेंट यहने के लगवावब दे सकते हैं कि बहुत कम मश्यूम की पादन चीन का था और 2014 में जब उस वक्त जो चीन का शेर है पूरा 2014 में आता है पूरे विश्व में अलागी मिश्व में लगवच साथ इसमें पैदा होते हैं लेकिन बाकी जो हैं इसमें लगवावब आप सो सकते हैं कि 87 परसेंट आप दिस 370 मिलियन टन का लंटाज़ा लगा सकते हैं इतना हुआ चीन में अब दे सकते हैं कि लगवच साथ मश्यों की खेति कर लेए जब कि हम लोग यहां पर भी चार पांड जिपान एक और इंपॉर्ट इशन कंट्री है जहां मुश्यों को अपादन होता है और जिपान कभ देख सकते हैं चार लग बत्तरा जाटन के क्रिए मुश्यों को अपादन है और और एक अतर से लेकर 2013 तका लेक्स देंग ग्राप उनका भी धीरे धीरे एकतम तेजी से एक्स्पोनेशल ग्रोथ नहीं हो लिए धीरे धीरे मुश्यों को अपादन हो लिए जिपान में बटर मुश्यों की खेति भी करते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन नहीं पर दूसरे फ्लामूली नहीं जिसे विंटर मुश्यों की खेति वहां पर देटे लिए और यह अलग बटर मुश्यों पर छोड़ कि वहां के ज्यादा दिया और यह शीकि बात करें तो नाइंटी-एट परसंट और तोटल मुश्यों परडक्षिन वीए से में आज में तो जाद दो प्रिजांट मशूम घाल रहे लिए लेकिन अब ट्रेंट गढ़न गढ़ा है अब में टिप संट जो मशूम का सेवन है उपभोग है वो फ्रेश मशूम का करते हैं और थैन परसेंट गढ़न है यह रोग के कुछ और आप देख सकते हैं कि देशों में जो मश्यूम का उत्पादम है। हालागि कुछ कम हो रहा है, पांच साल का डाटा प्रिजेंट के जा रहा है। आप देख सकते हैं नीधर लैंड में जिस कंट्री ने बहुत ही इंपोर्टन की प्रोल बटन मश्यूम की रिसर्च अर एं अरवस्त विज़ा से जो कॉस्ट है, जो मश्यूम का प्रोलक्षन है, इंदेशों में ज्यादर इटी स्टैक, या लगभग उतन ही है या डिकलाइन हो रहा है। तो अलगलग देशों में अलगलग मश्यूम पर चलीते हैं। जैसे में बताया है कि बटन मश्यूम बहुत चाइना में 60 मुश्यों निकेती, कमर्शिल करते हैं, जिपान की मैने बात पिछे की, बटन मुश्यों में जा वहाँ जा लूमस जी रो, बहुत ज़्या पादम उता, पुलेशिया में जाएंगे तो 94% तार इसका भी वे स्वेस्टर मुश्यों, वहाँ पादम करते हैं, और स इसके डिस्क्राइब करूंगा, ट्रेड की बात करें, 2000 डाटा, 2013 का डाटा में जाएंगे, जिसे टेस्ट डाटा अवलेवल नहीं हो पा रहा है, और इसके मताभी कि जो एडिबल मुश्यों में, उनका जो शेयर है ट्रोटल, 54% के प्लिए, ट्रोटल 63 बिलियन डॉलर का का करता है, इसमें से इडिबल का लगवर 12% और मेनल का लगवर 88% और वैल मुश्यों का लगवर आटवस्वत कि टीड रहे है, जिसे का रोबार को विश्वा में जिश्यों करता है, तो मेनल मुश्यों में अट्पर्टल, 1,60,30 , 100,30% अर् Spirit की आठाएंगे जीए में तो इसलिए मार्किट होना बहुत जुरूरी है तो इसके अंदर अंदर इसको होना है फशल को बड़ी शॉड़ी से आती है और तीन मिन्हें में पूरा साइकल कुछ मुश्व में उनका सिर्फ 20 दिन के अंदर पूरा साइकल को बड़ा उसकी चर्चागी हम करेंगे तो यह जल्दी बड़ा फास्ट रेंग्राउप होती है इसको मार्केट विए जल्दी की बात कर रहा था हम है कि चाइना में एक आध़ी लगए 22 किलोंग एक साल में खा हमारा उत्पादन है अभी डाटा हम तुदसा इसको द्वारा से रिवाइज कर रहे थे तो लग बड़ दो लाग पच्छी सब्सक्राइब कर रहा है जो हमारा नुमान है हमारे सेंटर का फीड़ बैक की मताबिक बटर मश्रूम सबसे इंपॉर्टेंट है यहां पर और तरबरश्ड के करीव है वैस्टर, मिल्की मश्रूम, पैडिस्टा मश्रूम, कौालवला मश्रूम, और सटाक के मश्रूम जो कलिटिवेशन है सिर्फ इंपांच मश्रूम के रिवी चीन में 60 मश्रूम के की जारी है हमने ऐसे ऐसे अपनी जो यात्रा है लग बगगे 1970 ने शुरू की वर्शेयर पोड़क्शन के अलांकि हारत बश्रूम मुश्रूम कॉत पादन नहीं रिसर्च, उनसे 61 में शुरू हुआ, एक प्रोग्राम आई स्कीम लाँच की, स्टेट गाउंटर कीमाचल प्रेस के साथ और उसके मताविक डॉल्मेंट आउ मुश्रूम कॉल्टिवेशन के लिए उसका टाइटल था स्कीम का, और कुछ एक फार्म उनसे 70 विकात आए, जिसमें टैग मुश्रूम फार्म जो चैल में यहां पे स्टीम लाँके पास थी, उसमें बड़ा फार्म एस्टाबिस हुआ एक जनरल कैक का फार्म स्टीम में लगा, शियंक सौली माचर प्रदेश में ही, मधूग कोली का इंफेक्टर दैबर था फार्म ने इसकी है, जिस्टाबिस किया गया था, और सैगल साब का फार्म भी होगा, एक ब्रिगेडियर मरिंदर हम इसमें है, अम्बाला के पास भी पुल मिला करके चार-पांच फार्म थे वड़े फार्म ने इसकी है, उनसे आता है, हमने भी जैसे वर्ड में हुआ, देख सकते हैं आप उनसे नब्बे तर या उनसे पिछासी तर, फिल्पोल बिलिंग जो है, बड़े दीरे दीरे बढ़ना शुग है, उनसे नब्बे के अब देख सकते हैं कि 2005 तर थोड़ी सी प्रिद्धी तर उसके बाद आप देख सीधा ओपर जाना है, तो पिछले 10-15 साल में, मिश्यूम के उतपादन में भारतवर्श में अब प्रत्याश्य जो बिद्धी है, नोट की गई, और पिछले 5 साल के अगर बात करें तो हमारे भारतवर्श का जो बादन है लग तवल के पहुंचते हैं, इनका शेर बटर मिश्यूम आज भी लग बटर मिश्यूम बटर मिश्यूम बटर मिश्यूम के चलीते हैं, वश्टर मिश्यूम दूसरे नंबर का है, इसमें 6-7 स्पीसीज का अक्रिदिवेशन करते हैं, हम की है, आलांकि उत्पादन में उसका शेर बहुत जादा, लेकिन श्टाके के उत्पादन से अप्टर लिस्चता है, पढ़ आया कुछ पिछले 4-5 सालों में. डिफरेंट स्टेट्स की बात करें डाटा थोड़ा सा चेंज हुआ है अभी करल पर सोनियन इसको थोड़ा सा कंपाइल कर देए और अब पिछले डाक्टे को पिछले वर्ष का डाटा ने दो आजार निस का देखें तो इसके मताबिक हर्याना नंबर एक स्टेट है दस पर श पर शिए अब बाइस हजार तन के कि पर शुप करके दस पर शुप कर दो करके दो जिहार का बढ़ा है और अब कि जो स्टेट्स इंपर्टेंट थी अभी सा अनदर वेर इंपर्टेंट स्टेट और अट रवावली तो अधन महरास्वा नौप पर शुप के साथ पंजाब पर शुप कर दो कर दो कि अब देख सकते हैं कि अब देख सकते हैं कि नौर्स इसका वहां पर थोड़ा सा इसका बढ़ा है का और अगर मैं इसकी बात करें कि कौन सा महिशूम भार्दबर्श में विस्टीबू पीड़ा जादा है तो नौर्थ में पर्टिकुलर लिबटन शुप जादा पर चलित है महरास्ट्रा में बटन शुप चलित है बाकि स्टेट्स में इका दुका बड़े फार्म हैं ऐसा जाए उसरे अंदर परदेश में बात करें उन परदेशों में जो मिल्की मश्यूम हैं कुछ पाप्लर हैं तो गर्मी बला मश्यूम हैं गर्मी पुट है हाँ उडिसा साइट के जो पोस्टल स्टेट्स हैं उन में जाएंगे तो वहां पर आपको पैडिस्टा मश्यूम का अगर नौर्थ इस्ट में जाएंगे तो वहां पर किसी स्टेट की बात करें जितने ही हैं इवन बेस्ट वंगाल है इवन मध्या-पर्देश हो गया बिहार हो गया 36 गड़ हो गया इन स्टेट्स में क्वैश्ट में काफी ज्यादा परच्णित है इसमें और काफी अगर बढ़िया इसके काफी बढ़िया कुछ ग्रोड अब इसको शुरू किया इवन हरयाना में भी पासकर मोर्नी इसमें इस मुष्रूम का पादमा शुरू को गया हुए हम अपने ताकत का जाइजा लें कि हम अगर मुष्रूम के एक शेतर में जाना चाहें तो यह आप बात है कि अगरो प्लाइट ब्लाइट वर्ण करा जाता है और जो डिफ्रेंट मुष्रूम में उसके लिए डिफ्रेंट टाइप अग्रो अगरी वल्चर वेस्ट काफी ज़्यादा वह नहीं कि बताए कि लगर फाट सो मिलियाट टन के क्रीट के में अगरी कर देंट थे व अगर हम फूर्ट रिंट पादा करने तो नहीं जी आगे स्ट्रॉ पाइदा रहा है तो काफी ज़्यादा है लेबर मैं अच्छी बात मानें जबूरी बात मानें लेबर सस्ते दामों के उपलब्त है और अगर मश्रूम ग्रोरा बनने चाहिए तो आपके लेबर अच्छी बा जाएंगे अलग टाइप की मश्रूम मिलते हैं जिनको हम घ्रो कर सकते हैं तो अगर नैचुरली अगर हमारे पास डिफरेंट टाइप के मश्रूम कर लेंगे तो हम उन मश्रूम को पादान की कर सकते हैं मार्केट जूज मार्केट करेंगे तो कितना गया चाहिए लगए 400 मिली ग्राम के असपास आजाएगा एक दिन में अगर एक आदमी की बात की जाएगी एक दिन में कितना मुश्रूम खाता होगा 400 मिली ग्राम मिली ग्राम और ज्यादा तर आज कल चाहे ब्लड प्रश्र की चाहे शूगर के लिए या दूसरी जो इल्मेंट्स है उसकी चर्चा करें तो मेरे को लगता है कि 400 मिली ग्राम किसी ना किसी फार में डेवलेट्स जो दवाईएं है अलोपैथी क्या हमोपैथी क्या दूसरी बाईयों खाते होंगे तो मिश्रूम का जो सेवन है भारत वर्श में इतना गम है अध्याट में ट्रमेंडस को हम भी अगर चाहे ना बरे 22 किलों खा सकते हैं कि हम क्यों खा सकते हैं हम खा सकते हैं पूरे विश्व में देखे तो लग चार-पांच किलो अनुन प्रेश इसके फाइदे इसके ग्रून की आमें शुन गे उसका पताब लगे को लख कि इसके साथ ही हम कोई काम ruin की काम जैसे अई शीर लिटर इस करना तो आट से पंतरह, साथ-ाट मिटर पानी का लेवर इचे चला गया, तीस सालों है, और जिस तरह हम फचले को लोग करें, धान जिसे है, स्वयविन है, यह दूसरी फचले पानी लगता है, एक किलो धान की पैदा करने के लिए लगो, दीन हजार लिटर के क्रिप के पानी लग करने के लिए लगेगा, तम उन चीजों के और भी हमें ध्यान देना पड़ेगा, कि हमें ऐसी फचलों की ओर बढ़ें, इन पानी की कम, क्योंकि पानी सच्चे नेचरल रिसोर्स जो एक बहुत ही क्रूशियल है, और आने वाले दिनों में, आप लोगोंने भी सुना होगा, मैंने भी सुनाई है, कि अगला विश्वयूत जब भी होगा, तो पानी के लिए, क्योंकि पानी इतनी असेंसियल कमुटिटी है, इसके भी नाम जीन पाएंगी, और जिस तरह से हम पानी कफ्यों करनें, जिस तरह पानी कटें पर जा रहा है, इस चे तोर पे आने वले दिन पानी की दिकत को इलत हो जाएगी, तो एक इंपॉर्टेंट शूर, अनिप्लॉइमेंट आप सब को पता है, इस तरह से विलोजगारी है, इस तरह से बिलोजगारी है, इसका अक्टूबर नवंबर में आप दिल्ली वाले लोगों से पूल सकते हैं कि नॉर्थ इंडिया मे जिसका उसक्वाल का प्रयोगा मुश्यों की खेती के बड़ेंट, इस तरह से बिलोजगारी है, जितना प्रोटीन उनको एक भी मिखाना चाहिए, उतना प्रोटीन नहींगा, हमें उन फसलों के जाना पढ़ेगा, जिसमें प्रोटीन, मुश्यों इस वान, मुल्टी तो आप मैं या तो आप अपने भोजन को दवाई के रुव में खाए, या फिर आप अपने भोजन को दवाई के रुव में खाए। यह एक फूटीOne Food के खाते हैं तो आपको जिरूपी की जूरूरष यह बी कुछ और जो इलमेंट सर्फिभी गोली दिन में गोली शांपू गोली तैन अगर आप भूजन को एक मेडिसन के रूम में खाते हैं वेल और वाइस आपको मेडिसन को बढ़ाना पड़ेगा इसकी ओक ध्यान और मश्यूमे के सब भूजन है जिसको क्वालिटी फूर क इस तरह से इसमें फैट का लेवल कम होना चाहिए हम ऐसे बोजन को प्रेट कम से कम है कलोरी भी कम होता की मुटापता ना है अगर कोलेस्ट्रोल फ्री बोजन मिलता है वह ऐसे बोजन चाहते हैं जिसमें पूली अंसाचुरेटी पैटी अंसाचुरेटी इसमें ज्याद होते हैं उसको हम खाना चाहते हैं और यह मश्यूम की खासियत है विश्यस्ता है कि सारी चीजिए में पाई दाए जाए आगे आगे तो 40% की खीड़ है दूसरा जो डिजस्टीविल्टी है ब्यालोज के लिए अब देख सकते हैं जितना आप खाते हैं प्रोटीन जितना प्रोटीन मिलता है ज्यादा तरह हमारे शीर को भी तागए और जो असेंसियल अमारे शीर में आ जाती है जो सारे के सारे असेंस जो में आटा खाते हैं या चावल खाते हैं यहों खाते हैं उसमें लाइसीन नहीं होता और त्रिप्टोफेन लगता है और इसकी डिपसिंसी लग भाराल भी होता है तो हमें मिश्रूम एक इंट्रिग्र पार्ट अपने डाइट का बनाना चाहिए ताकि एस तरह से अगर क इसको भेग करने के लिए हमारा श्रीर नहीं मनाता है तो इसका मतलब है कि जब हम खाते हैं इसको मश्रूम को तो इसके अंदर जो कार्वाइड डेटा हमारे श्रीर को मिलता है और जो शूगर के पेशेंट्स हैं उनके लिए डिलाइट अप्लेटिक्स और हाइवर की व्लड प्रेशर आया कुछ है तो कुलेस्टोर की चेक करने इक सला दिजाते है और ज्याधा तर बढ़ा पाया जाता है और इसको कम करने के लिकोंश दवाइअ दे जाती है इस तरह घरीकस बटन मिश्रूम की एक समझार इश्गर की चितनी उरी टीना पाएज आता है जो क हमारे ब्लैस्टर्टों को कम गए जितने मिसमझें आप खाता हैं साग सबस्जी काती है इस सबस्जी घृटा एक हमार हमारी रहाटीओं के लिए इमिलेगा और इसके अंदर तो A, E and K vitamin बहुत कम बात राने होती नहीं, होती वे तो बहुत कम खासकर vitamin A की बात करें, B की बात करें और vitamin C के अंदर पाइजा थे, vitamin B complex से सारा आपके पास आगिया, सारी इसके अंदर पाइजा थे, and it is the only source among these vegetables that has got this vitamin. और फाइबर जादा जैसे में बता है, sodium कम होता है, पराशन जादा होता है, इसके वेज़ ब्लड प्रेशर के प्रेशन, अगर रेगुलिन लिखाते हैं मैश्वों को, तो इस भी मारी से ब्लड प्रेशर से बच सकते हैं, इस तरह से ही जो mineral हैं खास कर देकिए, copper, जो कि हमारे cardioprotective, selenium, जो कि anticancerous है, iron, खूर को ब्राणे के लिए, zinc, community को boost करने के लिए, phosphorus, इस सारे के सारे calcium, इबन भड़ियों को मजबूत करने के लिए, कम होता है, लेकर होता है, और vitamin D, calcium, vitamin D को observe करने में बहुत ही मददकार होता है, तो इस सारे का सारे जो एक combination है, एक functional food, मतलब you can use mushroom as your medicine, mushroom को एक medicine के रूम में, वो at the same time, एक food के रूम में खा रहे हैं आप इसको, और that food is serving as your medicine, तो आपका जो भूजन है, वो एक जवाई का काम कर सेथा, दूसरे mushroom में भी, यह के दूसरा प्रदार्थ पाइजाता है, लेक्टिन पाइजाता है, बटन mushroom, लोबा स्टेट्रिंग पाइजाता है, इसमें वैस्ट्रों mushroom जो ग्रस्टों करता है, लेक्टिन इंसुली सिप्रेशन का नहांस करता है, लेक्टरदायन की बात होगी, हैरी सुनियन एक monkey head mushroom होता है, उसके अंदर नेरोलिज की देस्ट्रों के लिए बटन मशों है, अचिका इंसके सेवन होने, इसके सेवन से भी इसका भी जो है, इसके नममर अफ मेट्सल परपेटीज है, आप तेक सिकें कार्डियोवस्कुलर, रस्पिरेटरी, नर्वसरी, अल्जी इंको इम्मूनिटी इसके एक अनड मुष हों है, जिसके उपलोफिन जोन्ती केज़ तो तो मैंने चरचा पीछे की वारत वर्षिंट पांच मुश्यों की करते हैं और बटन सबसे इंपॉर्टन बटन मेश्यों की खेती करने के तरीका आपको डिटेल में बताया जाए जाए हुआ आगे जो स्पिकर्स होंगे सबस्केंद स्पिकर्स जिनके पास बहुत जाए पैसा लगाने के लिए उखाद को खेतों में फुलो खेतों में बनाते हैं या उसके अंदर जो स्टैक और पाइप्स की डालते हैं इसको बहुत जाता है बहुत ज़्यदा खर्चा किस चीज़ करने ओपर एक जो टॉर्पॉलिन है उसे ढख देते है या प्लास्टिक शीट से डख देते हैं ताकि इसके अंदर टेंप्रेच्र ब्रीडप हो एरेशन अंदर जाए ताकि अरोभी कंडिशन से इंदर रहे खाद जल्दी बनती है यह इस तरह से बनाते हैं इस तरह से बना से इस में पनाएगे थोड़ा सा कर्चा करना यह पुलिसी शीट गराना पड़ेगा खाद की क्वल्टी बढ़िया बनेगी कम टाइम बनेगी लेकिन अगर इसको करते हैं तो एक मेंना बाग खाद बने में रखता है और जब खाद बन गई टेटेर में से स्विकेंट स्पिकर इसके चरचा करेंगे ते किस तरह तरह तर इस चरचे यहां बने होते हैं और इनमें खाद को खाद बन रही है सामने लो-कॉस स्विकेंट बने जाए गए है यह एकजी की पॉड्यक्टिविटी ने बार इसको कमरों के अंदर इसको कमरें भर देकते हैं अबरने में पोलीफिन शीट इसको बिचा देकते हैं वीजी इसके बाद बीज फैल जाता है जब करनी हो थोड़ा तो न्यूज पेपर शीट पिछा देते हैं ताकि पानी विरस प्ले के दाए और जब बीज फैल जाता है पिलने के बाद अख़वारों को अठाते हैं उसके ओपर केसिंग लेयर इसके ओपर पिछा देते हैं लगए एक मिट्टी की उपर जिसमें पुराना गलास अरग ऊपर या इट मास इंडिया में तो नहीं हो जाता है बाद गज़शन होता है उसकी एक डेट इंज के लिए इसके बिछा देता है और टेंपरिच्र को धीरे धीरे डाउन करते हैं 16-16-16-17 और लगभग 30-32 दिन के बाद इस किलो मुण्शुम का से लगव 22 किलो मुण्शुम पूरा क्रॉप साइकल बीजाई के बाद अगर जाता है अर अगर कंपोस्ड मिन्हें पास बनाने के लेता है को तो आख दो तीन मिन्हें में अगरोपल्ट से इंडिट है यह अपना पूने के पास है 12 मत्यूद गवर 5,000 टन मशूम को पादल करते हैं इसमें खाद शॉर्ट मेंचर से बनाई जाती है जैसे इस्टा एक बंकर टाइप होते हैं आगरोड पासिरेशन के जाती है पास्ट रेशन करने के बाद खाद वैसे बंतियों तामान प्राइप तक है उत्जा जोन में करने के बार और इसपर पर पर से होड़ा है तरह डिएंगरी अगला मश्रूम है दिफरेंट टाइप की स्पीसी इडिस्ट एक तक रिफेंट पूचा लिए किसी ना किसी सबस्टेशच ट्रीटमेंट में जैसे अगर पैसे करें तो सौ खबूसा है तो लग तस किलो गीजिस में मिलाते हैं चार-पंच किलो बैग में भार देते हैं, खाद बनाने की जूड़ती बड़ी, आप लोग नोट किया होगा कि बटर मश्रूम के लिए कंपोस्ट बनाए, एक भीनावर लगा, लेकिन जो इस प्रमश्रूम में इसको सीधा भूसा या पुवाल के उप्तम में एक दिन गिल्ल बटाएंगे और इसको एक्सपोज करेंगे, बस हवारे पानी इसमें देंगे, पानी का एक दो बाती में और क्रॉप इसमें आना शुरू हो जाती है, इस तरह से हैंगिंग सिस्टम खासकर नौर्थ इसमें बड़ा पपलर है, इस तरह बैगों को लटका देते हैं, इसमें करने का ठीका है, कि हीट इया पैडिस्टा सीधा लिया, इसको पिला किया, और उसको ना की सब्ट्यूर्ट ट्रीटमेंट मैठिर्स को फालो किया, और उसके बड़ बिजाई की, बिजाई केना के बाद इसको कमरे में ब्रप्क लिया, इस तरह बीजप्हाले का देखिए, इस तरह से उसके बाद जब भाल गया बटल मुशून की तरह जैसे उसमें हम केसिंग मिट्टी डालते हैं उपपर बैख खोल की के सिंग मिट्टी हम इसको डालेंगे देश समर्वं आक आप के सिंग मिट्टी के बाद टेंप्र्श रोई हिए थी इस से 5-7 डिश्ची राइए के फीमिट्ट्वर्ट्ट रही हम इसके लिए और इस तरह से खूव इस ही पांदर में जाते हँ बेड़ों की चाहे के लिए पास कर और बनाने के बाद इनको पानी में टेंक्क निए पीला करते हैं और एक रेज़ ब्लेट फॉर्म के उपर बैड़ बनाते हैं बैट बनने के बाद और यह सबखे हुथ Васमें को जथाओ और छोष्ए मी ना उख बनने के बाद हुए इसको इखे हो छोष्आ घाएक है। अंदर भी खेती के जा सकती है उसके लिए खात बनाने का थ्रिक आलग होता है चार-पैंडिन ऐसकी और खात बनाने के वाज़ है इसका पादिम काफी बड़ी है आगर इसकी खेतिया कमरे के अंजर करते हैं तो खुले में बियार में इसमें उडिसा में जाएंगे तो सब्कों के खनाओ इस तरह से शुप इस तरह रहेंगे और अगला मश्यूम इसके पहले पेड़ों के तरह करते हैं अब सिंध्रिक लॉस के फिसके करते हैं चोड़े पत्ते बाले लकड़ी का बुरादा लिए विला कि इसको ताव मान में जादा चीए तरह करते हैं तो यह इसको टाजा भी सकते हैं यह उसको ट्राइब कर सकते हैं तो इसकी खेती भी लगव इक श्टाटी की तरह है लेकिन इसके लिए ताव मान ज्यादा चीए होता है तीसे पंदीरियों सब्सक्राइब कर मान इसमें चीए हैं इसको बोलते हैं खासकर या खीड़ा जड़ी और केट्रपिल्लर पार्ट जैसे के लिए को पर गोखता है कॉड़िसेप सेनेंसे हैं हमने एक कॉड़िसेप्स मिलीटेरियस स्पेसिस की खे उसके लिए कीड़े की जूटते हैं तो उसके लिए मेडियम के उटता है और उत्राखंड में खासकर पे थौड़िसेप्स के लिए बहुत इंपर्टन मश्यूम है अब चैनल की बात करें कैसे मश्यूम को देचा जाता है तो ग्रोवर या तो कंजियूमर को देगा या ग्रोवर अजेंट के थूट लोकल मार्केट में ले गया है यह कुछ कॉप्रेटिस भी बनी है और कुछ ग्रोज कुछ देशों में बोली बेल लगते हैं मश्यूम की इसे अश्टा की की बोली जपान में लगते है और वेदर्लान में बटन मुश्यूम की बोली है यह कुछ important exporter है पुलैंट इंपर्टेंट है विदर रंड चाइना जनाडा वालुसाइब लाइक इस यह दिफेंट कंट्री जहां को जो एक्सपोर्ट करते हैं मिश्वून को हम भी करते हैं लेकिन हमारा शेयर बहुत ही कम लेकिन अब देश मश्वून का खासकर जो नौर्थ हमरे लिए अम अगरा मश्वून को बहुत है कि मश्वून की जीरो वेस्ट इंडस्टी एक किलो जब मश्वून पैदा करेंगे तो पांच किलो उसके पीछे बचेगा साफसेश उसका प्योगा आप छे मिने सड़ने के बाद उसको खेतों में कर सकते हैं और बहुत ही बढ़ी बढ़ीया अगर उसी एक हेक्टर जीमिन में अबर आप गेहूं और राइस लगाते हैं तो लगए साथा तन के पैदा करेंगे फ्रूट्स की बात करें तो चोड़ोपन का तन काहां पे उस जीमिन में साथा तन या चोड़ा तन या वेस्टेवल सतरह तन तो कंपैरिजन आप कर सकते ह अधिय कहां जान है, और हम लगाते हैं तो लगए तैस किलो प्रोटीन एक दिन मmer 1-1 धीर-जीमिन फ्रूट्वराश की स्कुर करता तो गदीध हम लगए तीजल गने सेखें तो लग वे 15-16 गुना ज्यादा या 10 गुना ज्यादा लग भगिए देख सकते हैं आपके मुश्मिन के आपके प्रोटीन किंटेंट में पहाज़ा में भारत बश्च में कुछ पानी की स्थिति है ज्यादा आप देखते हैं highly to extremely high water stress देख सकते हैं आपे राजस्थान, गुज stress बढ़ देख पानी के पूले है ठान इक किलो राइस पानी के लिए आपको 200 लिटर से जादा है बढ़ा पानी और मश्रूम एक किलो मश्रूम पानीच्च जबकि अगर हाई टेक पोली हाउस में आप जाते हैं तो पंद्रा लाग का प्राफिता एक साल में पासकते हैं और अगर सीजिनल का इंटिवेशन आप करते हैं मश्यों की दस लाख यह से तुड़ा जागा है मश्यों का पादन करकर आप इतना पैसा चार मेन देंगर कर सकते हैं और कुमर्शियल अगराई उनित लगाते हैं उसमें आपको लड़भट एक कोरके कि एक साल में आप कमा सकते हैं कर सकते हैं और इसके बाद आपको प्रॉफिट है लेकिन यह मश्रूम जो है मश्रूम कंटिबिशन इस चीज़ का प्रेद समझें और इसमें जो कमिटमेंट लेवल है जो डेडिकेशन काम करने के लिए आपको सब्सक्राइब आपको प्रॉफिट लेडिकेशन इसके साथ ही धन्याबाद बहुत धन्याबाद इसमें आप लोगों को पिशूम के बारे में थी और मुझे पूरी आशा है कि इसके बाद दूसरे लक्षर जब चलेंगे डिटेल में तो उसमें सारी चीजें डिटेल में आपको पताई जाएंगे अशीज जी तो धन्याबाद सबका और एक दो प्रशन अगर लेने तो ले सकते हैं और कोई सवाल हो तो दो चार मिनिट है भी डाक्ट साब के पास तो कुछ पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हो आप सब्सक्राइब करें तो अब थोड़ा साब इसको रिस्ट को रिस्टिक्ट किया है और हम लोग सब्सक्राइब के पास जहां पर M.H.U. का मशूम सेंटर है वहां पर विजट करते रहते हैं और फूछ बट्री आपके फारम पर भी या आप से मिल सकते हैं ऐसा कोई दिक्ट में सब्सक्राइब का पता तो नहीं का बाएंगी आप पते का आप फोन बगारा बीच में कर सकते हैं कि जब आपको जूर तो पर मशूम से जूड़ी है कि पता लए जाता है सारा कि कौन कौन मशूम दो रहे हैं उगर हम जाते रहते हैं घूमते रहते हैं ऐसी बात लिए इस वर्स थोड़ा सा रिस्टिक्शन हैं सब्सक्राइब आते हैं कि हमरा आना जाना लगा रहे हैं जी सब्सक्राइब ने रहें सारे अधिक्रजिस्टन होते हैं कैंधि कुम्लीकेशन क्या कि आएंगी सर जैसे बिमारी कुछ इस तरह की कोई बात तो यह तो सर अपने नहीं बताई मितलब जैसे बिमारी का लेक्टर बिमारी दिपक जी दिपक जी इस शुट बी ऑप्टिमिस्टिक नंबर वान और शाबार दी कि इसमें बिमारी आती है आदमी को क्रोना है जीना छोड़ दिया क्या हमने नहीं सब्सक्राइब लोग खुलके जी रहे हैं ऐसी बात नहीं है कासकर यूद को देखें तो कुछ परवाई नहीं मारते है ठीक है तो आदमी की लिस्ट लेंगे तो कितनी बिमारी है कैंसर होता है एड्स होती है ब्लॉड प्रेशर है शुगर है लाला पेड़ ख्राब हो रहा है जैरा सो मैनी डिजीजीजी लेकिन क्या उसके बदलें जीना छोड़ देखते हैं ऐसा ही मश्रूम में भी मश्रूम में तो मज़े की बात है क्योंकि इस ग्रोन अंडर दर कंट प्रिक्योर दर डिजीजीजीज तो उसे बचा जासते है साथ सभाई का ध्यान रखें इसके लेक्चर होंगे मेरे ख्याल अशी लेक्चर है ना यह रहे टॉपिक पे डिटेल में लेक्चर होंगे आगे यह अभी इन जो बोला इस पे एक एक चीज पे पूरा डिटेल में पूरा ग्यान दिया आगा तरहीं जो खता स्काध ही में जो लगता है कर दो जिसे आप पत कर रहे हैं उससे आप आप पात कर रहे हैं उसके तो जो विए आपके निरवाई, क्योंकि कहीं हमारे 32 से क्रीप संटर हैं, लगभकसताई स्टेट्स में बारतवर्ष में, जैसे पूर्चल में एक हमारा स्टेशन है यह इसमें अशेस जी बेटे हैं, डक्राजाय साथ बेटे हैं, तो इस तीशन पर प्यासे हैं, इसार में स् देस क्रोड लगा के काम प्याइब, यह स्टेटीजे, प्याइब आप काम करेंगे, प्याइब लगाएगे पैसा लगता है, उसका ब्रेक अप जो ब्रेक इवन पॉइंट है, दो तिन साल के अंदर पैसा बप्प्पिस हो जाता है, लेकिन आपका 100% कुमिटमेंगे, जैकि रमोर्ट से नहीं चलेगा मश्रूम का काम, ऐसे कोई सोच रहा हूँ कि मैं पैसा लगा दूँगा, जैसे हैं, जैकि मश्रूम पादन श्रू करूँगा, दैन इट में ब्रेक इवरी डिफिटर, इसमें हमारा सेंटर है, उसका जब कोई कॉन्टाक्ट नंबर या कोई अभी आपकी नेक्स्ट क्लास दस एक मिनिट में है, दस मिनिट बाद है अभी आपकी क्लास अभी आपकी क्लास आपकी क्लास अभी आपकी क्लास आपकी क्लास झाल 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 पांच मिनिट ओर लगेंगी अब यूटक्स आवा रहे हैं पांच मिनिट ने झ Czechえ म झरी कि अ झाल शेओर मिनिट प्रवाट बता रहे हैं तका बितर लूटक्स आवा रहे हैं तैन *** झाल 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 कर दो झाल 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 कि ST थालो इसर वाइज नियारी प्रिटेश और ये प्रेजेंटेश इन खाइटरीह सभी को थाल जी अब एपने माइक आपने माइक उनक ना तुम आटना तुम मेरोले मैट तो लार के लोगे तो जितने सुले लियो मैं भी बोला नहीं हूँ अवाज अब आएगी आई है ना आगी आगी प्लीज सभी लोग अपने माइक बंद कर लें सभी को नमस्कार मैं डॉक्टर विकास आज आपको मश्रूम का स्पान यानि की बीच जैसे हम बनाते हैं उसकी प्रक्रिया बताऊंगा कि कैसे कैसे क्या क् चाहिए उसमें जूर्ट पढ़ती है बनाने के लिए कितना टेंपरेचर चाहिए लाब का सैट अप हम कैसे रखेंगे और किस क्वाल्टी का बीच हमें ख्रीदना चाहिए तो उसे लेटर उसमें क्या क्टा दिक्त आती है बनाने में उस चीजों के बारे मैं सभी को बताऊ हुए सब इने अत्य से द्यान से लेक्टर को सुनना है हम अगरे मिच हो चाहिए उसमें इसको बनते हैं इसको हम कैसे बनाते हैं इसमें क्या-क्या चीजों का यूज करते हैं उन चीजों का आज मैं आपको बताऊंगा तो स्पान यानि कि खुम का बीज उसमें हम जैसे स्पान लैब गरम लगाते हैं या स्पान लैब जा भी हम बीज बनाते हैं उसमें तीन स्टैप में हम लोग चलते हैं तो सबसे पहला होता है कि subtract preparation, यानि कि mushroom जो हमारी fungus है उसके लिए खाना बनाना है, यानि कि किस चीज के उपर हम उसको जीवीत रखेंगे, जो भी fungus हम भी बनाएंगे उसके अंदर, उसको हम किस चीज के उपर पालेंगे, दूसा रहेगा inuculation, यानि कि जो भी subtract हमने बनाया, य उसमें खटा लगाना, उसमें fungus डालना, जो भी हमें जिस तरह की भी हमें fungus चाहिए, चाहिए हम button mushroom की बात करें, या हम oyster, यानि कि धिंगरी mushroom की बात करें, चाहिए milk की बात करें, कोई भी mushroom का होता है, सब का process इसी तरह सेम रहता है, और तीसरा आता है incubation, यानि कि एक ऐसा ता आप मान रहेगा 24 plus minus 2, यानि कि 2 degree उपर भी हो सकता है, और 2 degree नीचे भी, तो पहले बात आएगी substrate preparation की, यानि कि बीज बनाने से पहले हम media बनाते हैं, अब वो medium कैसे बनाएंगे, ये थोड़ी सी टरम ऐसा रहेगा, कि थोड़ा सा laborious work है, थोड़ा कम, जहाँ तक मैं कोशिस करूँगा कि जितना अच्छे से आप लोगों को समझा सको, पर कोई भी चीज रहेगी तो आप पूछ सकते हैं, कोई दिक्तत नहीं है, आप अपना लिख ले, आराम से पूछ सकते हैं, तो सबसे पहले हम कोई भी grain यानि कि कोई भी धाने से बना सकते हैं, इसमें हम गेहू ले ले, आप जवार ले सकते हैं, बाजरा ले सकते हैं, आप चावल के दाने ले ले, कोई भी आप grain ले सकते हैं, तो उसको हमने क्या करना है, नोर्मली जैसे पानी लेना है एक लीटर उसके अंदर इसको उबालना है, और दूसरा आता है मीडिया, मीडिया में आ गया है, मिलते हैं मार्किट से, जैसे माल टक्षैक हो गया, पीडिये हो गया, पोटेटो डैसो ब्रोथ हो गया, उनके अंदर हम मीडिया बना सकते हैं, यह आपको बस रेडिमेट एक पाउडर मिलेगा, उसको आपको एक लीटर पाणी के अंदर गुरूलना है, और तीसरा होता है क कमपोस्ट, यानि कि जो कमपोस्ट यानि कि जिस में आप मश्रूम की बिजाई करते हैं, जो कमपोस्ट होता है, उसको आप सुखा के आप भंडार्म कर लें, और उसमें से फिर लगबग एक लीटर में आपको लगबग 100-500 ग्राम को उबालना है, अब जो जो चीजे मैंने बताई, यानि कि जो मैंने मीडिया परप्रेशन की बात बताई है, उसमें यह संथैटिक मीडिया हमारा मिलता है, जो मार्किट से, यह कोई भी जो साइंस लेबरेटरी की जो दुखाने होती है, जहांसे सामान मिलता है, उनके पास आराम से मिल जाता है, दूसरा हमारा आ ग उसको भी आप अराम से यूज कर सकते हैं, और जो था आ गया यानि कि पोटैटो, आपके पास नोर्मली आलू होते हैं, आलू से भी आप मीडिया बना सकते हैं, तो अब प्रक्रिया कैसे रहेगी कि मीडिया हम कैसे बनाएं, तो सबसे पहले हम ग्रेन की बात करते हैं, तो जितना अच्छा रहेगा स्टार्च उसके अंदर गुलेगा तो उतना ही उसके न्यूट्रेंशन के पानी में आ जाएगी और जब आपका पानी उबल जाए लगबग पानी आधा रह जाए अगर आपने एक लीटर उसमें रखा है और उसमें से लगबग आधा आपका पानी उड़ गया भाब के द्वारा तो आधा आपका अबच गया उसमें तो उसको अच्छी तरह से कूट लें जो भी आप उसके अंदर दाने पड़े हैं ताकि उनका पल्क श्टार्च अच्छी तरह से पानी में गुल जाए उसके जो पानी आप उसमें डाल लें और एक चीज का अध्या रखना है जब भी आप पानी खीन पड़ें गयों डाले और पानी के अंदर उसको अच्छी से उबालें फिर उसको अच्छी तरह से कुटना है और एक चीज जो अगार-गार की बात में बता रहा हूं यह पौडरी फ़ोम में हमारे पास एक कैमी कल होता है यह क्या काम करता है यह इसको जो भी मीडिया बण回去 और अगर आप नहीं डालेंगे तो यह आप का बिल्कुल लिकविड रहे जनी की तरह रहेगा नहीं जमेंगा जैसे आप लोग नोर्मली है कि आप ख़वा निकालते हैं उसकी बर्फी बनाते हैं तो चिनी डालते हैं वो चिनी इसलिए डालते हैं कि ताड़की थोड़ा सा सक्त हो जाए और जम जाए आपकी बर्फी इसलिए हम यह आप अगार-गार डालते हैं इसलिए थोड़ा सा हमार या फिर आप synthetic media को भी यूज़ करें synthetic media जो आप यूज़ करेंगे इसकी दोज रहेगी लगवग 20 ग्राम एक लीटर पानी के अंदर और जो हमारा compost है ये लगबग आपको 100-100 ग्राम रहेगा एक लीटर पानी के अंदर सेम प्रक्रिया सभी में करनी है इसमें synthetic में क्या रहेगा आपने एक लीटर पानी के अंदर लिया है थोड़ी देर उसको एक उबाला आने दे और उसमें जैसे ही उबाला आते ही थोड़ा सा अगार-अगार पाउडर डालना है आपको एक लीटर पानी के अंदर लगवव 20-25 गराम और थोड़ा-थोड़ा करके उसको अच्छे से slice करना है गैस के उपर रखे गरम करना है एक उबाला आते ही उसको आप निकाल ले आप उसको चाहिए पैट्रिक प्लेट में डाले आप बोटल में डाले या आप किसी टूब में डाल सकते हैं इसी प्रेक्शनली में तो इस तरह से आप इसका बंडारन कर सकते हैं ऐसे ही आप कमपोष्ट का ले ले कमपोष्ट आपको लगबग एक लिटर पानी के अंदर लगबग 100-500 गराम लेना है उसको भी अच्छी तरह पकाना है जब पानी लगबग आपका आधा है रह जाए तब उसमें उसको छान ले अच्छे से अगार अगार डाल दे और आधा लिटर पानी फिर उसमें से उपर से डाल दे ताकि आपका पूरा एक लिटर हो जाए और उसको फिर एक उबाला दुआ के फिर उसको आप पैट्रिक प्रेट या जो भी आपका टूब है उसके अंगर आप डाल सकते हैं तो ये बात थी मीडिया प्रप्रेशन की कैसे हम फंगस के लिए मीडिया बनाते हैं जिसके उपर हम फंगस को पालते हैं इस तरह से फिर इसको किसी पैट्रिक प्रेट में या टूब में और करते हैं, यानि कि लग वभी से 30 मेल इसके उपर डाल लेते हैं, उसमें क्या रहेगा कि इसके अंदर फिर हम टीशू कल्चर का जो हम यूज करते हैं, मश्रूम से कल्चर रिट्रिव करते हैं, उसके काम आ कर रहा हूं, नोर्मल एक रूम के अंदर बैठके कर रहा हूं, तो वहां के कोई फंगस बैक्टिरिया होते हैं, जो में नहीं दिखाई देते हैं, वह भी इनके अंदर मिक्स हो जाते हैं, उनको खतम करने के लिए हम इसका स्ट्लाइजेशन करेंगे, यानि कि इसको क्या कर करेंगे, एक autoclave आता है, autoclave में आपको दिखाऊंगा, इस तरह का autoclave रहेगा, और इसमें, जैसे आपने कोफी मशीन देखे होगी, उसी तरह के structure रहता है, तो इसमें हमें क्या करना है, जो भी आपने bottles या tube या कोई भी पैट्रिक पेट आपने बनाई है, जिसके अंदर आप इसको रखेंगे, और प्रैसर रहेगा 15-18 PSI के बीच में, तो इतनी देर और इतने प्रैसर के ऊपर रखने के बाद इसको लग बग 25-30 मिनट तरह स्ट्लाइज करेंगे, उसके स्ट्लाइज करने के बाद ये अच्छी तरह स्ट्लाइज हो जाएगा, यानि कि जो भी इसके बाद हमें हमारा मीडिया में मिल जाएगा, उससे क्या होगा कि अगर स्ट्लाइजेशन अच्छी से हो जाता है तो आगे कोई फंग्रेस बैक्टिर उसमें जो बाहर से आया वो ग्रोथ नहीं कर पाएगा, यानि कि जो हम डालना चाहते हैं उसके अंदर, चाहे हम बटन का लेते हैं कोई दुकान से तो लग बग आपको 30-40 रुपे में पड़ेगी, अगर आपको ट्यूब लेते हैं तो वह भी आपको 15-20 रुपे में पड़ेगी, तो ये पोवे आराम से हमें कबाडी की दुकान पे 1.5 या 2 रुपे में मिल जाते हैं, और विलकुल सस्ते होते है अराम से और उनसे जादा हमें सर्फेस मिलता है, यानि कि जो पैटरिक प्लेट है उससे जादा में सर्फेस मिलेगा, जिसके उपरम फंगस को पालते हैं, यह आप दो तरह के देख रहे हैं, यह मैंने कंपोस से बनाया हुआ है, यह मैंने माल ट्रक्षर, यह संथैटिक अरिया के द्वार में त्यार की है, उसको हम बैगो के अंदर कैसे डालेंगे, और बैगो को डालने के मिलब किस चीज के अंदर डालेंगे, पहले तो हमें गेहू जो लेना है, आप इसमें कोई भी ग्रेन यूज कर सकते हैं, ग्रेन के बात मैंने पहले भी आप लोगों को उस चीज को में क्या देखना है कि हमारे जिस कंडिशन में भी आप जहां पे आप रहते हैं, आपके आस पास आसानी से क्या उपलब्ध है, आपके पास बाजरा उपलब्ध है, आपके पास चाहिए सोरगम उपलब्ध है, यानि कि जवार कभीज, कोई भी आप दाना ले सक कर दूंगा अपने माइक बंद कर ले अपने माइक बंद रखें डिश्टब ना करें तो हमारे चलो स्टार्ट करते हैं तो हमारे नोर्थ कंडिशन के अंदर गेहूं बाजरा अराम से मिल जाते हैं तो हमने गेहूं का लिया है गेहूं बहुत कमारी है तो सबसे पहले क्या करना है जहां पे हम थे कि सब्टेट के लिए पहले में ग्रेन चाहिए कि किस चीज के उपर हम फंगस को पा लेंगे तो हम उसमें कोई भी ग्रेन ले सकते हैं हमारे नोर्थ कंडिशन में क्या है कि गेहूं बाजरा आराम से मिल जाता है तो गेहूं हम ने ले लिया है यहां पे तो लगबग साफसुतरा गेहूं उसके अंदर कोई सुसरी कोई इन्सेकट पेश्ट उसके इंदर न लगआ हो यह सारा structure, यह लगबग 60KD का है, और सारा stream base है, यानि कि भाब के द्वारा हम इसमें boil करते हैं, तो सबसे पहले क्या करेंगे, गेहों हमने लिया है, उसको kettle के अंदर डालेंगे, और उसमें bleaching powder डालेंगे, थोड़ा सा bleaching powder जैसे आप कपड़े दोने के लिए soda डालते हो, इस calcium carbonate और sulfate डालेंगे, वो डालने का मतलब क्या कि जो भी जैसे आप चाय बनाते हो, तो चाय पक्ति डालके उसको उबालते हैं, इसी तरह में calcium carbonate डालके इसको थोड़ा सा उबालेंगे, ताकि इसका pH maintain रहे, और कोई भी असुधी जो इसके अंदर होगी, वो साफ हो जाए, पर इस तरह से अच्छी तरह उसमें से डालने के बाद, पानी भरने के बाद इसको boil करेंगे, लगबग आप देखेंगे कि पोने गंटी या एग गंटी इसको boil करना है, और कितना उबालना है, लगबग इसको हमें हाप cook करना है, यानि कि इसके बाकली बनानी है, इसके तो दिकत होगी उसमें क्या रहेगा कि जो फटने के बाद बीज से स्टार्च निकलता है वो दानों के उपर जमा हो जाएगा और उससे फिर इसमें बैक्टरियल की प्रोब्लम आएगी तो इस चीज़ का में ध्यान रखना है आधा इसको यानि कि आधा कूप करना है आधा ब आधम से ताकी वो दुबा आकर देखेंगे की अच्छी तरह से पक चुक आ है या नहीं पका देखेंगे तो जैसे आपको लगए कि हमारह गया हुग है उसको जरुने के अंदर निकाल ले और जो भी नीचे आपका इस जाली के उपर आपने निकाल लना इसमें से जो पानी आपका होगा, वो नीचे बह जाएगा, आपका दाना उपर रह जाएगा, और लग वग एक डेट या दो गटे के लिए इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दें, फिर उसके बाद आपको क्या काम करना है, आपको कैलसियम कार्बनेट और कैलसियम सलफेट लेना है, ये कितनी हमें लेंगे हम 1-3 रेशों में, यानि कि कैलसियम कार्बनेट 5 ग्राम लेंगे और कैलसियम सलफेट 15 ग्राम, अब इसका क्यों लेते हैं इसको, और इसका क्या काम है, तो जो कैलसियम कार्बनेट, जो कैलसियम कार्बनेट यली हाँ, आपको की कि आपकार्ट यली माफी चाहिँ तो ग्राइश्य थे राते हैं ले खाली शोड़त यू यहांदेश सलफे नहीं, यहांदेश नहीं नहीं पहलेगी हैं तो यहांदेशना हैं जो कि ख़्या चत्छुन सब्सक्वाशु और हम हाँ बात आई थी कि हम calcium carbonate और sulfate मिलाते हैं इनको क्या कारण है तो देखिए जो calcium carbonate होता है ना हमें पहले क्या होता है कि जासे हम seed treatment क्यों करते हैं ताकि जो हमने यह हुँ बाड़ा है वो उसके बीज आपस में ना चिपके आपने देखा होगा कि आप जो बीज की दु करेंगे ताकि इसका pH maintain रहे तो उसी को कोटिंग करने के लिए हम calcium sulfate और carbonate का यूज करेंगे और इससे बीज भी हमारे आपस में नहीं चिपकेंगे और हमारा pH भी maintain रहेगा तो इस तरह से हमने गेहूं को ले लिया ठंडा हो गया है उसको में ट्रे में डाला और जितना भी हमने तोला है स्पोज मैंने 60 kg गेहूं लिया था तो मैं एक किलो की रेंज आपको बता रहा हूं कि एक किलो में हम 5 ग्राम calcium carbonate और 15 sulphate डालते हैं तो इसी साब से जितना भी आप गेहूं ले चाये 10 kg, 15 kg, 20 kg एक की मैंने आपको अवरेज बता दी एक किलो में कितना डालना है उसी साब से आप इसमें बढ़ा के डाल दे तो इस तरह से हमने बोटल के अंदर इसको पैक करना है इन बोटलों का यूज में आगे बताऊंगा कि किस कारण आती है, किस काम आती है जो हमने मेडिया बनाया था उस मेडिया से हमें पोटी सी जो हमारी पंगस बनती है उसमें से एक चोटा सा पीस काटके इन कांच की बोटलों में हम डालते हैं इसका प्रोसेस में आगे मेंAy een kilo की packing करेंगे तो इसमें क्या है उननी यह लगाए हुए हैं तो यह दोनों 커ек चैके ऑगाद लेंगे और लगबग एक kilo की packing इसके अंदर आ जाएगी यहां से बंद करके और एक kilo किसा मटीरियल के अंदर करनी है तो आप विलकुल स्क्रेइन पर आपको PP बैग दिखाई दे रहे हैं, इनकों प्रोली प्रोपाइलिन बैग बोलते हैं, इन बैगों की क्वालिटी इतनी अच्छी होती है कि एक सो पचास डिग्री पेव तक नहीं पिंगलते हैं, तो इन बैगों के अंदर इसको टेकर करके किलो की पैक कर लेंगे, इस तरह स सब्टेट डाला है, आपने गेहूं डाली है या बाजरा डाला है, क्योंकि उसमें फिर आप जब स्कुलाइजेशन के लिए रखेंगे, तो लिके जहां से होगा, वाँसे उसके अंदर पानी जाएगा और उसको बिलकुल अच्छी से, जैसे किछडी होती है, उसकी तरह ब यह नैकरिंग होता है, इसको बेश बनाने के लिए, जर्द में कलने के लिए मितलब इसकी बैक्यों पर लगाते हैं, और इस तरह से में फolड करेंगे, लगा देंगे, और उसमें अंगुठे के साथ इसके नंदर होल कर देंगे, ताकि जब भी हम इसके इंदर आपन डाले यानि की रा cotton ये पानी को अब्जर्व नहीं करती एक आपने देखा हुगा कि जो जैसे डॉक्टर के पास पट्टी करते हैं वेडिशनल जो यूज होती है ये उससे थोड़ी सी अलग होती है उससे रा मतलब कि जो सिधा मील से उठाके लाते हैं वो चीज़ है इसको अच्छी तरह से फोल्ड करेंगे फोल्ड करने के बाद गुमाके अच्छी तरह से टाइट लिसको बंद कर देंगे अगर आपके जो प्लग लगाया है ये लूज ह तो इसके कारण आपका जो स्पान है जो प्रिपेर कर रहे हैं वो खराब भी हो सकता है तो अच्छी टाइटली इसको बंद करें और जब आपको छोड़ी कैसे होगी तो इस कोटन को उपर से पगड़के आपका जो एक किलो आपका पूरा वेट है बिल्कुल इसके उपर आ तो प्रिपेर करTwag कर रहे हैं उसमें मोल्ड आने के चांस ज़िदा बढ़ जाते हैं तो प्रटन पिपर के साथ उसको कवर करना है फिर उसको और ब्रबंड के साथ से बंद इस तरह से में लेना है और इस तरह से फोर्ड किया और इस तो यह हमारा पूरा बैल तयार हो जाता है अब हमें क्या करना है यह जो भी हमने सारा वीज त्यार किया है सारा प्रोसेस किया है अब इसको नूर्मली क्या कि इस रूम में भी हमने किया है तो फुले में यहां पर इ स्टिलाइजेशन करेंगे जैसे हमने मीडिया का किया था अब इसको एके करके रेडि के अंदर बर लेते हैं पूरे एके करके सीरियल से बैगों को लगाएंगे तो लगबग मेरे पास यह दो तरह के ओटोकलेव हैं एक ओटोकलेव है जिसमें लगबग 150-160 बैग आ जाते हैं और एक ओटोकलेव है जिसमें मेरे डाइसो से 300-160 के बैग आ जाते हैं इस तरह से ओटोकलेव जो सामने दिखाई दे रहे हैं आपको इस तरह से रहेगा यह जो रेडि मेंट आपको दिखाई है इसको भरके एकक इसमें सीरियल से बैग लगा देंगे और इसके अंदर डाल टेंप्रेचर मेटर सामने लगे हुए है कि जितना भी टेंप्रेचर प्रेसर रहे गए सामने से दिखा देंगे अब सीधा एक करके नॉर्मल रेडि को इसके अंदर हम डालते हैं यह रेलिंग लगी हुए है यह दूसरा दरवाजा है इसका इधर से खोला डाल दिया और ज इसको निर्जीवी करन इसका करना है तो जैसे आप लोग रेडिस के अंदर डालेंगे तो लगवग पौने से एक घंटे तक इसका टेंप्रेचर 121 डिग्री आने में लेगा और जब यहां पर इसका ताप्पान 121 डिग्री आ जाएगा फिर वहां से आपको इसको गिनना ह लगवग पौने 2-2 गंटे तक ठीक है और यहां से प्रैसर आपका रहेगा लगवग 15 से लेके 20 के बीच में तो इतनी इसका PSI में प्रैसर रहेगा और कितनी देर तक करना है पौने 2-2 गंटे तक 121 से लेके 126 डिग्री सेल्सियस पे इसको में स्क्लाइज करना है इसे क्य चाहिए हमने जो कमर्शल बैगों के लिए जो अभी यह आपको दिखाया है कि कैसे यह उबालके उसके बैग बरते हैं अब उनमें में फंगस डालने हैं अब मान लीजे कि आपको बटर का चाहिए किस चीज़ आपको स्पान चाहिए तो उनकी फंगस अलग-अलग होती है स अलग-अलग इसके अंदर मडालते हैं तो अब प्रोसेस कैसे चलता है सारा सबसे पहले हम मदर स्पान बनाएगे यानि की कल्चर बनाएगे जो हमने मीडिया बनाया था उसको थोड़ा सा क्या करते हैं इसमें टीशू कल्चर टेक्निक आईगी वह मैं आज मैं आपको बता माली कल्चर मेरा बन गया कल्चर से चोटा सा पीस जैसे आप दे फिरो इतना सा पीस काटके इसके अंदर डालूँगा तो लग-बग 15-17 दिन हमारा कल्चर त्यार होने में लेगा तो पहले स्टैप्स हम क्या करेंगे पहले हम मदर स्पान बनाएगे फिर हम माश्टर स्पा स्पान बनाएगे और फिर में स्पान बैग यानि कि जो कमर्शल बैग जो आप लोगों को दे जाते हैं वो बनाते हैं ठीक है अब मदर स्पान प्रिपरेशन हम कैसे करेंगे टीशू कल्चर के द्वारा अभी मैंने नाम लिया था मान लीजिए कि आप कहीं किसी भी फारम पर जाते हैं तो आपको लगता है कि हाँ बड़ा अच्छा बीज है बड़ी ठोस मश्रूम आई है अच्छा मार्केटेबल साइज है तो आप भी चाते हैं कि मेरे पास भी इस तरह का बीज हो तो आप क्या करें वहां से एक खोटीशी मश्रूम लेके आए जो अभी लगब करने के बाद उसको अच्छी तरह से लाव में लेकते आजाए लाब में फिर क्या करना है लेमिनार के अंदर उसको रखें आई वी आसे इसको साफ खरने के बाद उसको दो हिस्टों में रख लेंगे और फिर यह मैं स्प्रडिंग करने के लिए यूज करते हैं यह पैन की पर पर में एक मीडिया काटने के बाद में में पैक्तरिकarette में लिया है जहिसे लिए हाँ पर दिख रहे हैं चोटा सा रखने के बाद ये चोटा सा पीस मैंने इसके अंदर काट दिया इस टेखनी कों टीशू कल्चर बोलते हैं यहां से मैंने एक पीस उठाया और मीडिया के उपर रख दिया और लगबग आप देखें ये कि 15-20 दन के अंदर अंदर आपके मैसीलियम पूर इसमें रन कर जाएगी यानि कि फंगस इस तरह से पूर इसके अंदर पैल जाएगी चाहिए आप ट्यूब में इसको रख लें चाहिए पैट्रिक प्रेट में इसको रख लें और फिर इसी से छोटे-छोटे पीस काट के आप जैसे एक नाकुन होता है नाकुन से थोड़े बड़े यानि कि 3-4 सेंटीमीटर के आप पीस काटेंगे उसको हम फिर आगे बोटल में रखते हैं तो वोटल कभी आगे में पार्ट आपको दिखाऊंगा अभी तो सिर्फ क्या है कि जैसे अब हर वक्त हमारे पास मश्रूम अब लेबल नहीं हो सकती तो क्या करते हैं अब जैसे मैंने कल्चर बनाए हैं इनी कल्चर से रिट्रिव करते चल जाते हैं इस ट्यूब रहेगी या पावर रहेगा उससे लग वो गब 8 से 10 या 15 बोटल आराम से मास्टर स्पान की बना सकते हैं और यह कितने टेंप्रेचर पर हमें रखना है टेंप्रेचर का भी मैंने जिकर किया था कि इनकूबेशन का टेंप्रेचर कितना रहेगा वो हमारा 24 से लेक पर हमें बोटल को रखना है अच्छी तरह से हाथों को सेनिटाइज करना है और यह फ्लेम जो चलती रहेगी यह हाइपा फिल्टर है इसके उपर यह यूवी रेज लगी होगी और नॉर्मल लाइट लगी होगी सबसे पहले क्या करना है आपने मीडिया बनाया मीडिया बन बोटल को लामिनार फ्लो के अंदर रखे है यह बंद कर दे हैं अच्ली तरह से इसको रखेंगे बोटल को करके और उसको यूवी रेज को ओन कर देंगे पुरा लामिनार बंद करके जसमिंट तक के लिए हमें इसको UV rays देनी है, जैसे 10 मिंट होंगे, उसके बाद इसको UV rays को बंद करके आप अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं, अपने हाथों को सैनिटाइज करना है, फ्लेम को चालू रखना है, और आपकी बोटल पे नमरिंग करना है, यानि किस टेट में, किस टाइप क आप बटन मश्रूम का बीज बना रहे हैं, आप ओष्टर का बना रहे हैं, या मिल्की का बना रहे हैं, उस चीज़ का में ध्यान रखना है, इस तरह से आथों को सैनिटाइज करें, उन पर मार्किंग करना है, इस तरह से, यह कांच की बोटल जिनका मैं अभी आपको है, तो उसको खतम करने के लिए, पहले हम इसको लाल कर लेंगे, चीज़र से स्लाइज कर लेंगे, फिर आई बीए के अंदर इसको डाल देंगे, फिर उसमें से निकाल लेंगे, फिर दुबारा एक बारी फ्लेम के उपर से निकाल लेंगे, और फिर इसको यूज करेंगे, सपोज ये मेरे पास एक बोटल है और एक चोटा सा पार्ट मैंने से क्यूब का मैंने बनाया है कल्चर ??? अ, माल लिजए कि मैरे पास ही 15-20 दनिया महिने से एक बोटल रखी हुई है तो इसके उपर भी कोई fungus bacteria बैट सकता है, उसको slice करने के लिए, यानि कि उसको मारने के लिए, मैं इसको एक बार आग के उपर से इसको निकालूँगा, ताकि इसकी neck को जो भी fungus bacteria लगा हो, वो खतम हो जाए, क्योंकि मैं ये knob इसके अंदर डालूँगा, तो ये भी touch होगा तो उसमें कोई fungus bacteria ना आए, इसको बचाने के लिए हम इसको slice करते हैं, तो इसको हमने slice करिया, इसमें से छोटे से चने के दाने या घ्यों के दाने के बराबर एक piece निकाला, और इन bottles के उपर अंदर डाल देंगे, तो लग बाग 15-17 दिन में आपका culture एक त्यार हो जाता है, इस तरह से इसमें से काटेंगे, उसको फिर दुआरा बंद कर देंगे, और इस तरह से एक छोटी CBT's के बंदर डाल देंगे, और इस तरह से हम नम्बरी करके कि किस date में मैंने ये रखा है, इस तरह से पूरा, लग बाग आप देखोगे, पांच ये चार-साथ दिन में और बारी आती है, जो कांच की bottle की बात मैंने बताई थी, यानि कल्टर मैंने बना दिया, अब culture से मैं master span बनाऊंगा, तो वो कैसे बनाना है, बटल मेरे पास है, जो मैंने पेट्रिक अबनाई थी और पर बनाई थी और नॉर्मले ट्यूब के अंदर जो मैंने बनाया था, उसमें से क्या करना है, एक फोटा सा 3-4 cm के पीस निकालना है, और इस बोटल के अंदर डाल देना है, यहां भी सेम प्रोसेस होई रहेगा, यह हाइपा फिल्टर चलते रहेंगे, इनका क्या काम होता है, यह आपकी तरफ हावा फैक्ट है, जैसे आप देखरों फ्लेम आपकी तरफ है, यानि कि थोड़ी-थोड़ी हलकेल की हावा चलते है, और यह सूध हावा फैक्ट है, ताकि कोई फंगस बैक्टिरिया बाहर से, या कोई डस्ट इसन के ओपर आके ना बैठे, इस तरह से एक छोटा सा पीस अंदर से निकालना है, और इस तरह से फिर सेम प्रोसेस यहां भी रहेगा, इसकी गर्दन को अच्छी तरह से आपको स्लाइस करना है, और वो छोटा सा पीस जो आपने निकालना है, इसके अंदर डाल देंगे, तो लगबग आप देखेंगे, फिर कोटन प्लक के साथ इसको बंद करके रख देंगे, और लगबग 15-17 दिन में या 20 दन के अंदर अंदर आपका मस्टस्पान त्यार हो जाता है, यानि कि जहां पर मान लिजे कि मैंने वो छोटा सा टोकड़ा यहां पर डाला है, तो यहां से फंगस को फिलाना स्टार्ट कर देगा, पांचे साथ दिन में आप देखेंगे कि वो इस तन ऐसे फैल जाएगी, और फिर इसको हिला के बोटल को शेकिंग करके उस फंगस को तोड़ेंगे कि जिन जिन दानों के उपर वो चिप्ती है, ताकि दाने अच्छे से पूरे उस में बोटल के अंदर मिक्स हो जाएं, और आपका जो मैसीलियम है, जो फंगस का जाला है, जलती है जाए और आपका क्वालिटी भी हमारी उतनी अच्छी नहीं आएगी, उसके बाद बारी आती है में स्पान बैक की, यानि कि अपने मीडिया से अपने कल्चर बनाया, कल्चर से अपने मास्टर स्पान बना दिया, अब मास्टर स्पान से आप कोमर्शल स्पान कैसे बना होगे, यह हमने ओट पाद इनको 10 मिनट के लिए QV रेज देंगे और फिर जो मैंने बोटल बनाई थी बोटल सेम इसके अंदर 15-20 दाने डालेंगे इस तरह से इस मियां पर भी सेम रहेगा आप देख रहे हैं बिल्कुल वाइट कलर का आपका ग्रेन हो चुका है यानि कि फंगस बिल्कुल इसमे अच्छी तरह से रन कर चुकी है 15-20 दन में एक बोटल को त्यार होने में लगते हैं उसको हमने गर्दन को अच्छी तरह से फ्लेम के उपर से थोड़ा सा गरम कर लिया है ताकि कोई फंगस बेक्टिरियस की जो गर्दन के उपर लगा हो वो खतम हो जाए और फिर इसमें से के बाद देखेंगे कि आप टोटल 15 से 20 दन के अंदर अंदर आपका बैग आपको क्यार हो जाएगा और अब बारी आती है रिक्वाइर्मेंट की कि आपको स्पान लेवल लगानी है तो उसके लिए आपको क्या क्या चीजों की जूरत पड़ती है आपको प्रैक्स चाहिए आपको ओटोकलेव चाहिए आपको फिपी बैग चाहिए आपको संट्रलाइज एसी टूब्स इन सब चीजों के आपको जूरत पड़ेगी रैक्स होगे फैन होगे कुछ बोटल्स हैं राम टीरिल की जो पोटन है लेमिनार्स हैं इन चीजों के आपको रिक्वाइर्मेंट हम यूज करें तो इनके हमें जूरत पड़ेगी और अब बादर आती हैं इनकुबेशन की यानिकि इनकुबेशन का मैंने मतलब बताया था यानिकि एक वाता अनुकुली तापमान जहां पर हम इन बैगों को रखते हैं वो तापमान रहेगा 24 प्लस माइनस दो यानिकि जात दिन में आपकी जो आपने दाने डालने हैं उसको फंगस फैलना स्टार्ट हो जाती है और उसको फिर अच्छे थे हाथों से हिलाके उस फंगस को तोड़ देते हैं ताकि अच्छी तरह पूरे बैग में बिल्कुल बराबर से फैल जाए और इससे आपका बैग च्छोटा सपीस काटके डाला है और इस तरह से पूरा जाड़ा फैल जाता है इसको हम कल्चर बोलते हैं और इसी कल्चर से फिर हमने च्छोटा सपीस काटके जो कांच की बोटल मैंने आपको दिखाई थी उनके अंदर डाला था और इससे लगवग 15-20 दन में ये पूरा इस तरह से त्यार हो जाता है यानि कि फंगस पूरे दानों में कवर कर लेते हैं बिल्कुल आपको दिखाई दे रहा होगा कि पहले जैसे आपने गेहूं देखा ब्राउन कलर का था उस पे हमने हलकी सी टीटमेंट किया था कैलसियम कार्मेंटर सल्पेट का हलका सवाइट ह और आपको यहां भी बिल्कुल क्लियरली दिखाई दे रहा होगा कि फंगस ने विसको बिल्कुल कवर कर लिया है इस तरह से इस में जाना प्यल चुका है और इस फंगस को इन दानों को हम कमर्श्यल बैक जो आप फार्मर्स को देते हम उनमें डालते हां यह इस तरह से शेकिंग करते हैं बैक को हिलाके और अब बारी आती है कि माली के शेकिंग आप ने कर दी तो जैसे आप खेती करते हैं तो फसलों में भी कुछ बीमारी आती हैं तो यहां पर भी सेम उसी तरह का सिस्टम है जो अगर आप कुछ साफधनिया नहीं बरतेंगे तो अब मैं कुछ आपको चीजे बताऊंगा कि कुछ अच्छी क्वालिटी का और बीमारी जिसमें कुछ बीजिस आई हुए उस तरह का स्पान आपको कैसा रहेगा जब भी आप स्पान बिल्कुल पास से देखेंगे इस तरह से आपको अलगलका वाइट आपको दिखाई अच्छी तरह से आपने चेक नहीं किया इसके अंदर लीकेज हो सकती है आप बैगों की हैंडलिंग करते हैं वहां से इसकी हवा निकल चुकी है और हवा निकलने के बाद इसके अंदर कोई दूसरी हवा आगी है यानि कि आपका कोटन प्लग लूज है और जब आप बैगो पानी आपने डाल दिया हो और उसको देखने के बाद बिल्कुल चिपचिपा लगेगा उसमें से बदबू आएगी तो इसकी पैचान है कि इसमें बैक्टीरिया आया हुआ है इसका सिरफ एक ही कारण है यह तो आपने इसको अच्छी तरह से इसकी दुलाई नहीं की है और जितना पैसरा मैंने बताया था वहाँ पे नहीं किया है यह सिर्फ इन दो कारणों से आता है यह आप करेगा यलो मोल्ड यह देखे बिल्कुल आप इसमें पीला पिला आपको दिखाई दे रहा है तो यह भी कारण लीकेज का है या फिर आपका कोटन प्लग जो आपने मतलग की लूज है आपकी महां से एयर आसपास जा रही है और या फिर इसमें आपकी हैंडलिंग आपने अच्छे से नहीं की जो अपने कोटन प्लग है उस पे हात वगारा लगा के उस फंगस वगारा कोई आग यह जिसकी कारण आपका बैग खराब हुआ है तो इन को निकाल दें उसको बैग को ना लें तो अब बारी आती है एक नो मिस की यनि कि अगर आप स्पान लैब लगाना चाहते हैं अप उसमें आपको कितनी लागत आपकी लगेगी क्या के इंस्ट्रुमेंट से यहेंगे उन पर कितना खर्चा आता है तो सबसे पहले मैंने एक सब्सक्राइब लिया है और सिवेज लिये हैं जो भी चीज आपने लैब में देखिए उनके एक मैंने एस्टिमेटेड वैल्यू दी है और यह लमवाई चुडाई रहेगी जो भी आप वोईलिंग रूम बनाएं इनकुबेशन रूम बनाएं इनकुलेशन रूम बनाएं उसकी कोष्ट मैंने वजार रोपे स्क्वेर फिट के उपर डाले है कि ववग आपकी हजार रूपे तरच होते हैं तो यह मैंने जो रा माटीरियल मैं रेता हूँ चाहे मैंने अपने गहू ली है अपने कैल्सिम का फॉनेट सलफेट जो लिया है पोटन ली है पीपी बैग लिया है बटर पेपर लगाए है मैंने 100 kg के हिसाब से उसकी कोश्ट लगाई है अब रिक्वार्मेंट इस पान लाब के लिए क्या क्या जो देखे अगर आप लगाते है तो आपको उसके अंदर क्या क्या चाहिए लाब के अंदर आपको एक ओफिस भी चाहिएगा प्यूर कल्चर बैंक भी चाहिएगा स्टोर रूम चाहिए वाशिंग रूम चाहिए और यह कुछ important instrument है, जो हमें लैब के अंदर चाहिए है, जासे autoclave हो गया, BOD हो गया, laminar airflow हो गया, gas, electric stove आपने देखा ही होगा कि laminar के अंदर रखा हुआ था, refrigerator हो गया, pH meter चिस सबसीड का pH check करेंगे. और यह AC room चाहिए, test tube चाहिए, inuculation चाहिए, racks, room, alcohol यह कुछ chemicals है, pp bag, lamp, plastic, neck ring, chemicals आगे, dash toes आगे, agar, powder, ethylene, spray, alcohol, acid, formaldehyde, यह तरह के हमें chemical चाहिएंगे. कैल्सिम, sulfate, carbonate, इनका भी यूज़ मैंने बताया था, हमाल टक्स्टैक्ट भी यूज़ करते हैं, संथैटिक मीडिया बनाने के लिए, और यह रिस्टैक्टैक्ट चाहिए, पैप्टॉन चाहिए, कुछ हमें इसमें से chemical codicep में भी चाहिए, जो codicep मुगाते हैं, उसके अ जाल खाल जाता है, और उससे फिर हम आगे उसको multiply करके mushroom का बेज बनाते हैं, और एक आता है spore culture, अगर spore culture का मतलब क्या है कि, जैसे आप mushroom आप देखते होंगे, जो market मिलती है, उसके बाद वो जैसे थोड़ा सा mature होती है, खुल टाती है, खत्रेसी बन दाती है, उसके नीच अपना spon हम प्यार कर सकते हैं, उनको media के उपर डालके, उससे हम commercial spon बना सकते हैं, तो धन्यवाद, अब इसमें अगर कोई किसी की problem है, तो वो बताएं, और एक जो बताना में बूल गया, अगर आप अपनी spon lab लगाते हैं, तो पूरा मतलब एक kilo जो हमारा spon हम बनाते हैं सुरू से लेके लाश्ट तक उस पे अलग बग खर्चा आता है हमारा 50 रुपे के आसपाव, और मार्किट में अगर आप देखते हैं, यह हमारा जो मुर्थल रिजिनल मश्रूम रिसर्स सेंटर है, शेत्रिय मश्रूम अनुसंधान के अंदर, यहां से हम 75 रुपे पर kilo के ह साब सें बीच बेजते हैं, चाहिए आप बटन मश्रूम का लें, ओष्टर मश्रूम का लें, कोई भी मश्रूम का बीच लें, वो पर चतर रुपे किलो के साब से मिलता है, अगर आप बहर आप प्राइवेट लाब से आप अगर पहीं से देखते हैं, तो वो लोग बहुत धन्यवाद, अब किसी का कोई क्रेशन हो, तो आप पूस सकते हैं, अब किसी का कोई क्रेशन हो, तो आप पूस सकते हैं, अब इशू, जी, देखिए, जो स्पान लैब का प्रोजेक्ट होता है, ये लग-बग 16 से 18 लाग का रहता है, और इस पे 40% की सबसीड़ी अनुदाम रहता है सरकार की तरफ से, और अगर इंकम की बात करें इस से, इंकम की फिर रहता है कि मार्किटिंग, मार्किटिंग आप अच्छे करें, और जितना मर्जी आप लग-बग जो हमारी लाब ये मुर्थल में हम अप्रोकिस से 200 तन पर येर स्पान प्रोड़क्शन करते हैं, और हम लग-बग इंडिया में सब नंबर वन है स्पान प्रोड़क्शन करने में, ठीक है सब्सक्राइब करने में, जी, यह उनली हर्याने में है सर कहीं वी, यूपी में हुए, नहीं यह भी जो सेंटर है जहां से आप ये ट्रेनिंग कर रहे हैं, और ये जो मिश्रूम का जिसकी मैं बात कर रहा हूं, ये सेंटर मुर्थल में है हर्याणा में, सौनिपर डिस्टिक में, जी, सर मैं मिला तना ना आवी, यहां से आप ऊकते हैं, आप करतोष को कहीं भी सकते हैं, नहीं जैसे लेव का समान के लिए, सर्सेडी है जिसके हैं, एक यह स्टेट गोश्म की भी है हर्याना सरकार की भी है मेरी बात सुने पहले 40 पर से अभी तक सबसीड़ी है तो में ऑप से लिए ठीक है तो इसमें 40 पर से में हैं और कहीं भी आप लगाएं चाहे आप यूपी लगाएं राजस्थान लगाएं और इसके लिए आपको क्या सिरफ एक प्रोजक्ट फाइल से एगी वह यह तो आपको डीमर सोलन से मिलेगी या फिर इस मूर्थल सेंटर से मिलेगी सब्सक्राइब करते हैं अगर आप लोग आएं तो हम आपको विजिट कराएंगे सेंटर में कैसे कैसे यहां पर क्या चल रहा है जैसे कि चलो यह हमारी मजबूरी है आप लोगों की है तो वैसे जो हम लोग फीजिकली टेनिंग करते हैं यहां बुला के करते हैं फार्मर्स की अभी हमने स्टार्ट नहीं की गए और जैसे नेक्स्ट वो स्टार्ट करेंगे तो पूरा दिन उसमें पूरा प्रैक्टिकल क प्रोजेक्ट रिपोर्ट देंगे आपको कि उसमें सारा लिखा होता है वह पुरा उसी की साफ से बनता है और उसी पर ही अगर उसी को आप फोलो करते हैं सबसीड़ी आपको उसी इस पर मिलेगी गौर्मिट की काईलेंट की अपोर्टिक जैसे आप लोग अभी लिखने जाएंगे और फिर अलग बग एक अफ़ते के अंदर आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट मिल जाएगी वह वह दोड़ों तीजे ट्रेनिंग सर्टिविकेट और आपकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट उसको लेकर आप जिस भी आप जीले से आते हैं जीस भी डिश्टिक करना है आपके पास जो भी नेशनलाइज बैंक हो उससे आप पर्मीशन लें कि लॉन कितना प्रसंट को लें इस पे रहेगा लोन आपका 40 परसंट का यानि कि 20 अगर यह लगभग 18,000,000 वीचे 7,000,000 आपका रहेगा आपको 60 परसंट लगाना है ना 20 परसंट कैसे कह रहे हैं हर साल ले सकते हैं सर विलकुल हर साल जो भी आप यूनिट लगाएंगे एक यूनिट आपको एक ही बारी में मिलेगा माल लीजिए आप ग्रोविंग रूम लगाना चाहते हैं मश्रूम पैदा करने के लिए तो सिरफ जो सबसेड़ी है वो 20 लाग के उपर है वो 20 लाग का प्रोजेक्ट है अगर 20 से उपर चाहे आपके 21 लगे या 22 लगे लगे तो सबसेड़ी आपको सिरफ 20 लाग के ही सबस्क्राइब लगाना चाहते हैं और दो रूम और लगाना चाहते हैं तो अपको मिल जाएगी आप सबसेड़ी जाते हैं तो इस पर नहीं मिलेगी आपको सिरफ एक टेक्निक पर एक चीज़ पर एक ही बार सबसेड़ी मिलेगी प्रोजेक्ट रिपोर्ट लेती वो 33 लाग की थी वीश लाग की नहीं तो उसके क्या सोटी पसेंट मिलेगी देखे जो भी गवर्मेंट की तरफ से अभी का जो स्टेटस है वह 20 लाग के ऊपर ही सबसीड़ी देंगी तो उसे उपर नहीं देंगे यानि की आपको लाश्ट बीस लाग तो इस वे मतलब की आठ लाग आपको आपके मार्ट हो जाएगे प्रोजेक्ट रिपोर्ट पर देखे हमारी रिक्मेंटेशन के हिसाब से तो हम 10 किलो का रिक्मेंट करते हैं एक पैक 10 केजी का रहेगा श्रम करते हैं यानि कि आपका लगब एक किलो कराव से लग जाए पर देखे उसका कोई प्रोडक्शन को फरक निपड़ता माली जीए आप गीहू बेजते हैं मलब कि आप फार्मर है आप खेतों में गेहू लगाते हूंगे तो जो तो हमारी चोदरी चरन सिंग हराणा अगरिकल से नुश्की है तो रिकमेंडेशन करती है भी एक एक एकड में आप चालीस किलो गयों डालें आप चाहें पचास डाल दें ब्रक तो कुछ नहीं पड़ना उल्टा क्या होगा कि स्पेसिंग और वो चीज़े जाधा हो जाएंग तो सुखी तो वही रहेगा जिसमें कम लोग हैं उनको अच्छा खाने को मिलेगा और एक है कि जहां पर दस लोग हैं तो पूछ चीज से आप इसको डिफिनिशेट कर सकते हैं सबसे पहले आप ग्रोइंग रूम लगा के पहले ब्रो करें आप स्पान चाहिए तो आप मुर्थल से ले या सोलन से ले और अपना लगाएं धीरे धीरे जैसे आपका confidence build-up होता जाएगा तो आप उस पे increase करते जाएं फिर आप अपना setup आप चाहें उसमें compost unit आगे बढ़ा दें या फिर आप अपना स्पान लेब लगाएं ठीक है ना पहले तो किसी काम में एंट्री करते हैं तो एक-एक स्टैप वाइस चलें राइट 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 थैंक्यू सब्सक्राइब और सभी को मैं सबसे पहले बेसिक चीजों के उपर नोलिज उनकी ले एड़मास पर बाद में जाए पहले जर्नली दोसो चारसो प्यक्राइब कर रहे हैं अभी कर रहे हैं इसका कुछ डिफरेंस रहता है कंपोस्ट का जैसे हम ले के आते हैं माल त्यार हुआ देखे इसमें क्या रहता है जो यह मुर्थल सेंटर है देखे यहां पर एक साल में एक बार ही डिसाइड होते हैं यह सरकार की तरफ से डिसाइड होता है हम लोग अपनी मर्जी से नहीं करते और जो हमारा रेट है वो 5 रुपे किलो है कंपोस्ट का और 75 रुपे किलो सब्सक्राइड कर सकता हूं साइड इससे सस्ता आपको कहीं नहीं मिलेगा त्यार हुआ है देखे उसके लिए आपको बुकिंग करने पड़ेगी पहले जादा पड़ेगा तो आप ऐसा कर ले अपनी ले आए आप पांच रुपे किलो बीज ले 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 सब्सक्राइब और उसमें लग बग आपको मिल जाएगा पीज मिक्स वरके यानिक आपको लग बग वच्पन या साट रुपे के आसपास बढ़ जाएगा तो सीति से बात है पचास का आपने साट रुपे और अदर आपको साट से मलब मैक्सिमम सतर रुपे के अंदर अदर आपको सिमेट दाएगा सार करते हैं उसमें भी सबसेटी रहता है कि अपको बताएंगे जो जिस भी आप राज़े से आप आएंगे तिक है ना जी जो भी अभी जो स्कीम चल रही है उनके बारे में आप माली जे कि हर्याना में माली जे कि आप यूपी से हैं तो वह जिस भी डिस्टिक से आप आते हैं वहां के डियाच्टू से बात करें कि कोई सबसीली चल रही है क्योंकि कहीं जगह क्या रहता है कि अलग-अलग सबसीली चलती है इस तरह अलग-अलग रहता है हरी सिस्टम तो वह ज्यादा तर आप जिस जिस्टिक से आप डिस्टिक से आते हैं वहां के डियाच्टू से आप सीज के बारे में डिसकस कर लें और किसी का कोई क्वेस्टिन हो क्या कह रहे हैं पहले पना नाम बताएं एक करके बोले केसिंग करके पूरा मिलेगा यह सतर रुपे आप कहां से नहीं देखिए केसिंग पांच रुपे किलो है अच्छे एक बैग में देखिए मैं दुबारा कंक्लूट कर देखा हूं सारा आप पचास रुपे का दस किलो कंपोश्ट लें ठीक है ना बीज ले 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 लगवा पांच से साथ रुपे का आपका बीज डल जाएगा पांच रुपे का बीज डाल रहे हैं दो तीन रुप तो अकर उस केसिंग लेते हैं आप यहीं से तुलब बग दो किलो 10 रुपे की केसिंग होगी यानिकि 75 रुपे में आपका पूरा कंप्रीट हो जाएगा पूरा बेग कंप्रीट हो जाएगा इसकी ट्रांस्पोर्टेशन आपकी खुद की रहेगी हम तो सिरफ इतना कर सकते हैं कि यहां का यह यूनियन है उनका नंबर दे देंगा उनसे बात कर लें जो भी आपका रेट उनके अकोर्डिंग रहेगा आपकर लें और एक सर यह सुना अभी नया की बिजली विभाग है जोर याना उसका कुछ सब्सीडी बगारा का कुछ चल रहा है वह नोटिफिकेशन कुछ आया था उनका अभी वह मैं भी शोर नहीं हो कि उन्होंने वह कर दिया कि नहीं वह 4.75 का या कुछ रेट निकाल लें जो मश्र है थे मुझे माकसिमुम 20लाग का निया मेरा प्राजेक्ट है तो ही मुझे 20 परसंत्र घ्रेगी मैं मुझे बात कर रहर हूं चीं है तो 20 लाग का रेज़ी मिल जाएगी चाहिए है है होता न जब आ बैंक से लोन ले जाते हो तो बैंक आप से पूछता है क्या आप अपनी इ कर दिया maximum काम को आपको फिर वो आपके खाते में आएगा जैसे कि आपका प्रोसेस रन हो जाएगा 50-60% काम हो गया तब आपके खाते में आना स्टार्ट होगा इंस्टोल्मेंट में थोड़ा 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 यह नहीं कि एकदम नहीं डालेंगे कि पूरा आठ लाक एकद ली जै कि आप अपने काम करना चाहते हैं आप मश्रूम ग्रोवर मलब ग्रोइंग करना चाहरी हैं और सब्सक्राइब कर लिया को सब्सक्राइब कर नाम से अपने नाम से ऊपके नाम हो यह फिर आप जिस पे लिएन साल के लिए minimum क्योंकि हम लोग गुर्गाओं मैं गुर्गाओं से बात कर रही हूं और हम यहीं सोना में लगाने का सोच रहे हैं यहां पर अपनी कोई लांड नहीं है तो हम उस आप लीज पे डिल लें तो उससे हमें सब्सुट्विटी मिल जाएगी राइब जी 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 थैंक यू ओके व यह तो नहीं कह सकते यह तो उनके उपर रहता है कि डिपार्टमेंट थोड़ा अलग हो गया जब तक आपका बनके त्यार होगा उसके सुरू स्टार्टिंग तक ही लग बग आ जाएगा सारा अप्रोक्स और किसी का कोई क्वेशन हो तो बताएं सर यह बेग अपन मंगोना चाहिए तक क्या प्रोसेस है देखिए आप अगर मूर्थल से इस सेंटर से कुछ भी लेना चाहते हैं सबसे पहले क्लियर करता हूं हमारे यहां पर बीज है पीज आपको मिल जाएगा कोई भी मुश्रूम का आप लें चाहिए आप धिंगरी मुश्रूम का लें आप बटन मुश्रूम के जैसे हम भीजते हैं आप कोई भी मुश्रूम के फ्रूटिंग बैग यहां से ले सकते हैं वो बने बनाए अलग-अलग रेट सभी की हैं चाहिए आप और मिल्की के लिए लें ठीक है बटन का मैंने भी जिकर किया था कि कैसे उसको आप मतलब की वैसे तो 100 प बुकिंग कराएंगे तो आपको लग-बग हमें 12-15 दिन के आसपास 18 दिन कतों में टाइम लगता ही है प्रोसेस करने में लग-बग 20 दिन पहले जितना जल्दी आप उतना ही कोसिस करते हैं उतना जल्दी आपको दे दें उतना जल्दी आपका नमबर आ जाएगा लोग तो आपके राजवाजस्तान में इधर अलवर जयापूर काफी लोग इदर से लेके जाते हैं तो वही है कि जैसे आपको लेके जाना है आप ट्रांसपोर्ट से आपने बुकिंग करा दीजीए कि आप 10 तन लेके जाते हैं एक गड़्डी करें उसमें भरवाएं और अपना ले यहां से लोडिंग देते हैं और यहां राज्तान किसी बड़े गिलिर का नमर जैपूर में है नमर तो भी मेरे याद नहीं है क्या नाम से सूरज सर्मा वह भी कुछ बैग लेके गए तो नहीं अपना बनाया सेट अप और काफी फार्मर्स हैं वह अपने अपने पर सर्च करेंगे तो मिल जाएंगे अगर स्पान आप बनाते हैं तो लग वह 15-20 दन उसको त्यार होने में लगता है जैसे हम आप से लेकर जाते हैं तो उसके लिए 20-25 दिन उसकी लाइफ है मतला हाँ 20-25 दिन उसकी लाइफ है बस थोड़ा सा आपको कंट्रल कंडिशन में उसको रख राइट राइट ठीक थैंक्यू हलो सर् तक कि अगर सपोस्क्रों हमें नहीं और से लिया हमें स्पॉन तो हमें क्वालिटी हम चेकर करेंगे कि वह अच्छा है कि बढ़िया है देखिए थोड़े सा उसका ऐसा रहता है एक मिनिट और भी होड़ रखना हां जी पीज नहीं हो आपका कितना था 120 ना वो बोल रहा है बस अभी खाना खालिया होगा नोंने दो पांच साथ मिन्ट की बात हो रहे ठीक है ना वो बोल दिया था 120 का था हां जी तो यह था क्या क्वेश्चन था आपका क्वालिटी का इशु क्या रहता है फस्स लिप आपको क्या देखना है जहां से भी आप बीज लें पैट शोर करें कि उसका टाइमिंग वो इनुक्लेट किया हुआ है उससे मालब बारा पंदरा सुतरा दिन में वो बन के तियार होता है उसके बाद वो कितने टाइम तक क्य जरूर देखें कि किस डेट का इनुक्लेट किया हुआ है किस लोटका है उतना केजी है और उसके बाद आप पान ले रहे हैं तो उसमें एक चीज देखनी है कोई भी आपको हरे रंग का या पीले रंग का या उसमें कोई बैक्टिरियल ऐसी कोई बदबू नहीं आ रही हो जिससे आपको उसमें लगे कि डाउट हो कि हाँ ये कुछ खराब हो सकता है। उसमें बिल्कुल स्पोर्ट आपको दिखाई देंगे, नदर आएंगे। इन चीजों का आपको साफधानी के साथ दान रखना है, कि उसके कोटन प्लग लूज ना हो, उसमें कोई फंगल इस्फेक्शन ना हो रखा हो, वह आपको जैसे मैंने सिंटम्स दिखाए थे, कि ब्लैक कलर का, कोई घरे रंग का, या पीले रंग का, इस तरह का उसमें कुछ म आपको बिल्कुल दिखाई देगा, जैसे भी आप हाथ में बैक को बिल्कुल देखो गए, तो बिल्कुल क्लिरली आपको दिखाई देगा, तो इस ती जोग आपको साफधानी के साथ रखना है, और यह चीज़ कुछ में कि कि किस जनरेशन का बीज है, फिर्ष्ट का है, कई बार क्या होता है कि प्राइवेट लैव वाले मुनाफ़े के चक्कर में क्या करते हैं, जैसे मैंने मैठड बताया आपको कि हम कल्चर बनाते हैं, कल्चर से फिर हम मास्टर स्पान बनाएंगे, मास्टर स्पान की जो बोटल होगी, उससे फिर हम बैग बनाते हैं, प्रा नहीं लग जाएंगे आपको बैग तो बिल्कुल भरावा दिखेगा जैसे थोड़ी बड़ी होंगी मुश्रूम आपकी खुल जाएंगी क्वाल्टी अच्छी नहीं आईगी और मार्केट में आपको रेट अच्छे नहीं मिलेंगे तो इस चीज़ का आपको बिल्कुल ध्य और सर पता कैसे चल की फर्स्ट सेकंड या थर्ड जेमरेशन का स्पॉन है यह तो थोड़ा सापको से पूछना पड़ेगा वह क्या बताता है इसके को यह तो फिर वह अच्छा है वरना आप जब पीजाई करेंगे तिरा आपके सामने एक कुली किताब होगी अच्छा जैसे कमपोश के लिए बीस पच्छी दिन पहले और करना पड़ता है आप कोशिस करें थोड़ा पहले करें बीस पच्छी तो मैंने मिनिमम मतलब बताया कि इतना तो होना ही चाहिए इतना जल्दी करेंगे उतना टाइम से और उतना ही जल्दी आपको मिल जाएग प्रसेश पॉन के लिए पॉन तो दस बीस दीस किलो तो आपको अब भी भी ले जाएं प्रचास किलो और फॉन कर सकते हैं मैं नंबर अभी चैट बॉक्स में डाल दूगा यह हमारे सेंटर के नंबर है आप इन पे कभी भी फॉन करके पूश सकते हैं जी हमें बीच और थोड़ा सा अंडर प्रोसेस होता है तो हम आपको बता भी दें जी एक दो दिन लगेंगा चार दिन लगेंगा उस दिन आ जाएं ठीक है ना ओक सर्वांजी मैं चैट बॉक्स में नंबर लिख देता हूं अभी आप नंबर नोट कर लें तो यह देश बैग तो रेडीमेट देल जाएंगे तो आप जाएंगे तो यह दोनों सिस्टम है और लाइन भी दे सकते हैं कैस्वी दे सकते हैं जैसे परवाने के लिए पहले कुछ पर प्रेमेट करना पड़ता है तो यह ऐसा तो नहीं है आप ने बोल दिया आज उठाना है तो देखें मान लिजे कि आपने पोस्ट बुक कराया है तो हम आपको डेट देंगे कि आज आप करा रहे हैं तो ठीक है जी हम आपको देंगे वीस से पत्रिस तारीक के बीच में उस देट में मतलब यह चारवांदर इसलिए होते हैं कि जो चैंबर भरते हैं जब इनका टेंटर कम आता है ना वह हम एक्चुल डेट नहीं बता सकते हैं कि हाँ जी मैंने आज भर गया है और जी आपका वीस तारीक को ही आएगा उसमें एक-दो दीन ऊपर नीचे हो जाते हैं तो हम लंग समय इसके बीचे में जब भी चैंबर पहले ही बता देंगे आपको कि आम 15-20 के बीच में देंगे आपको या 20-25 के बीच में देंगे उसमें आप त्यार रहें मान लेजे कि चलो आज नहीं आपएट कोई बात ने अफ्कल आ जाएं जैसे आभी देखो कई जाना जाना नहीं चाहिए हैं आप इन्पे बात कर सकते हैं अगर हमें आपके और से लेना हूं तो हम कहां ले सकते हैं देखिए मैं कोई प्राइवेट वले वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं करते हैं आप कोगे कि उन चर ने बताया था तो लेकर आगे और फिर वही बात है कि वहां से आपको क्वाल्टी आपको अच्छी मिलेगी इस चीज़से आप बेचिंद रहें प्राइवेट का मैं कोई वो नहीं करता है कहीं से बात है कहीं से विलें गौर्मिंट इस्टूट से लें जब मरजी आप लेकर जा सकते हैं नमस्ते पर जी अनियल बोल रहा हुं भीका नेर से आज जी बोलें जाना था थोड़ा सा थोड़ा सा केसिंग में देखिए ऐसा है हम 3-4 चीज़े मिक्स करते हैं केसिंग में तबसे पहले नारियल का बुरादा उसके अंदर मिक्स करते हैं जो राइस मेल होता है ना उसका जो चावल का चिलका होता है हास उसको जलाके जो उसकी राक बनती है उसको यूज करेंगे हम सड़ी गोबर की खाज डेट दो साल पुरानी वह यूज करते हैं और बालूरेट यानि की संटी सोयल इन तीनो चारो चीज़ों को आयतन में ह करना है इनमेंसी दो भी आपके पास चीज़ें हैं अगर दो चीज़ें तो दो मिला दे तीन है तो तीनों मिला दे पर कोशिस करें नारियल का बुरादा मिल जाए वह ज्यादा अच्छा है खाद में थोड़ी मिट्टी में लिए 15-20 प्रसेंट चल जाएगी वह देखिए कुछ नहीं कह सकते हैं कई बार जो नमेटोड होते हैं उनकी भी प्रोब्लम आ जाती है और क्योंकि वह मिट्टी की बिमारी है उससे चलने को तो चल जाएगी बट इस्यू पिर वही रहता ह कि वह नमेटोड आ जाते हैं तो ग्रोफ होने नहीं जाते हैं तो एक बात बताओ 700 क्विंटल के लिए कितने चाहिए किटना कह रहे हैं 700 मतला 7000 बैग हमारे 7000 बैग हैं तो सिद्धी सी बात हैं एक टन में आगे आपके 10 क्विंटल ठीक है ना तो एक टन में आपका बीज के सिंग एक बैग में 2.5-1.5-1.5-2.5 गे लगे लगए। और रैक में भी ऐसा होता है रैक में ज़्यादा लगती है लगबग वह अगर आउंड फिकर में देखें तो लगबग उतनी ही जगह में लगबग डैक की वही बात परदे आ अप्रॉप्स लेड़ से दो किलो बल्टी से यहां कोई समझोता नहीं है तब इस से कहीं से आप पूछें ठीक ठीक बात और जैसे कि हम आप से अगर हम पोश्ट या पर स्पॉन लेते हैं तो वहां पर रहें पर बैग लें और वह सारा पर प्रपेर कर दें आप लेबर आपको बिलवा देते हैं जैसे माली जै अब आप जमाली की कम फोश्ट है अगर आप जैसे बैग की मैंने बात बताई थी तो नंबर देते हैं लेवर का वह आचत्य बढ़ने के लिए वह पांच रुपे छे रुपे पर लेती है जैसे मैंने प्रोसेस बताए था उसमें आपको फायदा है और अपने भी लेक आ सकते हैं हमें कोई जागे देंगे आप अपना भरते रहें तोलने के लिए उसमें तो फिर वह लास्ट में काटा हो जाएगा कि हाँ इतने बैक बढ़े गए लग सम्में जितना रहेगा चाहा हो फोड़ा दोसों फाल्त हो जाए तो ज्यादा हो उसके कोईश्यों लिए वह तो उतने काई बील कट जाना है जी और किसी के कोई क्वेश्चन क्या कह रहे हैं मैं आवाज नहीं सुन पा रहा है एकर करके बताएं जी तब सीड़ी के लिए किस ऑफिशर से बात करने के लिए बोले द्धाब यह जिला उद्यान अधिकारी यानि कि डिस्टिक होटिकल्टर ओफिशर ओफिशर ठीक तिंक यह एक पीकप में कितना आ जाता है अगर एक मैजिक है तो लग बग उसमें आ जाता है देट दो टन के असपास जैसे तो जाते हैं वो फिर उपर रहता है कि उपर किसी ने तरपाल बगएरा लगाई है कि नहीं है तो थोड़ा से और फाल्ट वा जाता है कोई टाटा चार सो साथ है उसमें अराम से नोर्मली डाइटीन टन के असपास आ जाएगा अगर पोई छे टार जैसे आई सर का लेके आए हैं तो लग उसमें साथ आटन के असपास आ जाते हैं सर जैसे हम कंपोश्ट कुद के बनाते हैं सर तो सर उसको जमीन बना सकते हैं तो इस तो नहीं जमान देखिए जहां भी आप बनाएं तो थोड़ा सा कोशिस करें हो हलका सा मतलब सक्ट जमीन हो अगर पक्का है तो ज्यादा अच्छा है आप पोलतीन की सीट बचा लेक अब देखिए कंपोश्ट पाच रुपए किलो स्पान पचातर रुपए किलो केसिंग पाच रुपए किलो नगी шир बनाने नvalsाल में बताने लगें तो सायई वह चुट सταιब है ем लेक्टोर है सबहुत दुखन हो रहा तुम मंध लोगो को बताँ रहा था जो आप लोग खुले में जो बनाएंगे उसका भी लेक्टर है अलग-अलग तो वह जो एक्सपर्ट होंगे तो यह चीज वह ही बताएंगे उसमें मैं नहीं गुशूँगा यह जो और दूसरा है सेवन जी रवन फाइव नाइन नाइन यह नाइन वन टू यह दोनों हमारे सेंटर के नंबर है आप ऑफिश टैम में कभी भी फोन करें नो बज़े से लेके पांच बज़े तक सर एक बार पुछनी है वर्षा जरी वाला बोल रही हूं गुजरात विहार से अच्छा की साइज क्या लानी होगी आप जो कह रहे है देखिए बैग की साइज रहेगी 24 इंटू 30 24 इंटू 30 हां एक जर्नल सा क्या रहता है जैसे आप मंडी में देखा होगा बड़े- किलो सबजी आती है वो बैग आराम सी चल जाएंगे मेरम उनी को ले लें वो सस्ते भी पढ़ेंगे वो दो तीन रुपे का एक पढ़ जाएगा थोड़े आठ दस बैग के लिए कोई शू नहीं है वो दलार्ज अमांट में चाहिए उसके लिए तो आ फोन जो मैंने बता द किया है तो डॉपन केया खाय कि एक बार्य शूर नहीं पर नहीं की pa होते हैं य दो तो बड़ा मतलब संधली की कि हाते हैं अम पूरे ही नहीं कर पाते हैं और सर जो चोवीज बैस बगा यह वह भी पी-पी का चलेगा या वह भी-पी का नहीं कि अधिन के लिए जिसको श्लाइस करते हैं उसका इससे कोई तो सिंपल बैग चाहिए आप लोग मुश्रूम भरने के लिए और सर जिस हम भनेट में हम पाक करते हैं मश्रूम आदमे तो तो उसके ओपर प्लास्टिक रैप करते हैं वह भी नॉर्मल चलेगा या भी वो भी कोई पैशल आता है नहीं वह पैकिंग के लिए इस पेसल आती है उसका गदल बनता है लग से एक रोल मिलेगा आपको रोल में नॉर्मल क्वालिटी भी आती है और मानों से पिरियूर्टी वो तो फिर उसके कोटिंग रहेगा बिलकुल उसका कुछ नाम भी बोलते हैं उसका बाइनिंग रोल ही पोलते हैं पैकिंग रोल ओके और किसी का कोई हो तो बताएं वरना फिर तीन बज़े फिर क्लास है ओके तो ठीक है धन्यवाद आप लोगों ने अच्छी से सुना काफी अच्छा लगा कोश्चन पूछें आप लोगों ने सबी मश्रूम का कोई बाइर नहीं पर नहीं होती A अंदर है श्यादियों को है कमरे में बतलब है त्लब कि और अपिरियों किर डिग्री पे करनी रीक शरूम का अलग होते कि कौई मश्रूम किस डक्री पर होती है जैसे कि बटन मश्रूम है ये लगबग आपकी जैसे आप लेके जाते हैं तो लगबग आपको 15 दिन तक आपको या 15 दिन तक एक बंद कमरे में रखने होती है वहाँ पर आपको टेंपरेचर मैंटेन करना है 20-25 डिगरी और जैसे उसके बाद आप केसिंग करेंगी के बाद टेंपरेचर कम करना है और वह आपको चाहिए लगबग 16 से 18 दिगरी गया सब्सक्रास ऐसे ही ओष्टर मश्रूम की अगर बात करें ओष्टर में हमारी 4-5 तरह की मश्रूम आती है उसमें कलरवाई जैसे आपने कैप्सिकम देखी होगी सिमला मिर्थ अलग-अलग कलर की हो अगर आपको प्लीज माइक बंद कर लें कोई डवल लोगी है उसमें इसी तरह की और अलग-अलग तरह की मश्रूम आपको मिलेगी तो इन उसमें 15 से लेके 35 दिगरी पर हम उगा सकते हैं ऐसे ही मिलकी मश्रूम है वह हम 30-35 डिगरी 40 डिगरी तक अराम से उगा सकते हैं ठ और किंग और यह कोड़़ए यह लग माई यह लगबगका apoyo 20-32 सीटाक में उसको भी 20-22 डिगरी ताइंपटेटर चाहिए जयोंग उंगए में जैसे गर्मी की मश्रूम है तो और आप मिल की कर सकते हैं जैसे फोटन के बात करें तो लगवर 20-25 से तक लगवर तेंपर रखना है जैसे आपने केसिंग कर दी फिर उसमें वाटरिंग आपके पानी देना है और टेम्प्रेटर को डाउन लेकर आना है तो कि लिए आपको 16 से ठारा डिगरी और तेम्प्रेटर को आच्छा माना जाता है जैसे यह स्पान का लेक्टर का अलग अलग लेक्टर रखा गया है सब कुछ बताया जाएगा लगबग हरेक मश्रूम के लिए एक परसेंट तक चाहिए हां जी आवाज सुनाई नहीं दे रही है आपकी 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 आवाज नहीं सुनाई दे रही है मैं तो यह देखे जाए यह डारी इसकी डारी यह देखे सबी लोग करें जिनका पॉसिबल है माइक और प्लीज माइक और कर ले जिनकी जो कोई कोशन पूछन पूछन चाहरा है और अपने वीडियो और इनको कोशन पूछन पूछना है सिर्फ वो ही माइक और बाटे बंद कर लें प्लीज मेरी सभी से रिक्वेस्ट है सभी लोग अपना माइक बंद रखें वीडियो और कर लें जिनका पूछन हरान से पूछे कोई दिकत नहीं है वीडियों बैटके आपना हाथ ऐसे राइस कर ले घड़ा कर ले मैं उनका नाम मेरे को दिकता है यहां से कौन कौन बोल रहा है उनसे पूछ लूँगा नो इश्यू अब बताएं एकर करके बताएं अरियों सर्मा जी कुछ कह रहे थे आप और कोई कोई क्वेश्चन पूछना चाहता हो वो वह हां जी अजी यह नहीं ओस्टर तो आप ओस्टर की डिमांड देंगे आपकी जो रिक्वार्मेंट है उतने ही बैगम रेडी करें आपको देंगें अजी आजय कुमार जी राहूल कोई क्वेशन पूछ रहे हैं कि अजी अब नेक्स लेक्चर कितने बज़े हैं जी नेक्स लेक्चर होगा त्री ओक लोग तिन बज़े कि सर जैसे एक हजार बैग के लिए से कितना बड़ा रूम चाहिएगा सर हमें जो हम पक्का रूम देखिए उसमें ऐसा रहेगा रूम के ओपर पर ऐसा रहता है कि एक बैग लगबग आपका सवाफिट के असपास जगया के लगता है जी जी सरु तो उससे आप अंदाजा लगा सकते आपका रूम कितने बाई कितने का है और लगबग आपको बीच में आने जाने के लिए जगदे भी छोड़नी है जना से आप एगो को हैंडल कर सकते हैं तो अगर आप के पास पड़ा है तो उसमें कर ले अगर पनाना ही है तो आप प्यानल कर बनाएं जो अभी डिसकस कर रहे थे हम जी ठीक से और अगर और सपेर रूम कोई पड़े है तो उसमें भी पर सकते हैं शार आपने बैक सबाप इंड बाएं कितना फिट बताया आप्रोक्स रहेगी वन फिट के आसपास एक दो नीचे हो जाती है वन फिट से कभी रहती है और बताएं तर पैनल में कुछ आप भी मुदद करते हो उसर मतलब आपको प्रोजेक्ट रिप्रोट देना वह फिर आपको की तरफ से बनवाना चाहते हैं अलग अलग कंपनीज हैं ठीक है ना उनसे आप बात कर सकते हैं जैसे बिलू स्टार होगी एक दो और कंपनीज हैं साफी सारी कंपनी है कई लोग बोल रहे थे कि अपना कुछ अलग भी कर सकते हैं बट जो सबसीड़ी वाला पार्ट है फिर उस पर मैं ज्यादा शोर नहीं हूं वह आपके डियेच्चों आपको पाएंगे कि हाँ उसके सबसीड़ी आपको दे पाएंगे कि नहीं सैकिंड हैंड वाले पे हाँ जी राहुल जी आपके अवास सुनाई नहीं दे रही है सर मश्रूम की प्रोसेसिंग के लिए भी क्या मुर्थल में ट्रेनिंग दे जाती है देखिए अभी तो क्या है की थोड़ा सा ये कोविड चल रहा है वरना हम लोग जैसे फिजिकल यह प्लिनिक कराते हैं न तो उसके हम प्रोसेसिंग से लेटी लेक्टर रखते हैं जिसमे अब अब उसके लिए नहीं है तो जैसे ही आगे हम लोग फिजिकल ट्रेनिंग स्टार्ट करेंगे तो उसमें प्रोसेसिंग के लेक्टर रखते हैं जैसे आप करवाते हो तो उसके लिए कोई चार्जीज होते हैं कि उसके अब फ्री ओफ पोस्ट होती है आगे गौवर्मेंट की क्या गाइडलाइन होगी कोई पैसे रखेंगे तो उसमें मैं कुछ कहा नहीं सकता अभी तक तो फ्री है सर एक स्वाल पूछना जी सर हम यह ट्रेनिंग लेने के बाद जैसे इस सर्टिविकेट मिलेगा सर्टिविकेट के बाद हम इसमें कोई भी गौवर्मेंट जोब पे कोई अपलाई कर सकते हैं कहीं भी कुछ है इसका कोई नहीं ऐसा कुछ नहीं यह सिर्फ उसके लिए इसमें कोई बेनिफिट नहीं है जोब का तो मैं कुछ कह नहीं सकता कि जोब तो देखिए इस सर्टिविकेट पर तो क्या जोब आपको मिले लिए अब आगे हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि जैसे ट्री मंत का सिक्स मंत का कोई डिपलोमा यह इस तरह से हम लोग करना स्टार्ट करेंगे बट अभी तो यही चल रहे हैं शोट ब्रेशिंट के पोश्च करते रहे हैं जो मारना परता वर्टिकल्स अनुश्टी है करनाल उसकी साइट आप विजिट करते रहे हैं हम साइट पर ही डालेंगे इन फ्यूचर कोई भी लोंग डूरेशन ट्रेनिंग का ऐसा कोई कोर्स होगा तो कि अब दोड़ेंगे उसी ग्रूप में लिंक टाल देंगे और वहीं से आप डाउलोड कर लें हलो सर अगर टैंपरेचर जैसे आप अब हमारे टाइम पर डेली में तो पहुंच चुका है पर शेन नर्कित अब्जा नुक के सब्सकर है करने का सब्सक्राइब करने कारें का कया धोत यह करना है तो आप थोड़ा सा जिस और में भी आप मश्रूम लगा रहे हैं कि उसमें कोई बाल्टी या कोई ड्रम वगारा रखे उसमें रोड लगा दें उससे थोड़ा सा फिस्टीम यानि की बाप उड़ेगा थोड़ा सा गरम रहेगा और थोड़ा सा रूम का टेंप्रेचर भी 2-3 बड़ जाएगा और एक आप हैलोजन वगारा भी यूज कर सकते ह है रूम के अंदर उस देर जब तक आप चलाएं मैंटेन हो जाता है तो बंद कर दें फिर दुबारा चला लेए तेंप्रेचर ना आपने वड़ा स्पेसल कोई यंतर है हाँ यह टैप्रेचर में प्राता है मिल जाएगा पई 500 रुपे में साइंस का सामान रखते हैं साइं इस अब प्रुष करें उसमें जो भी लेक्टर आप सुन रहे हैं जो भी लेक्टर होंगे वह सब उसमें लिखा हूं और वह आप सेंटर से आके ले जा सकते हैं तो पर यह कोश्ट है उसके यह देड़ सो दो सो जो बी प्राइस होगा वो लिखा होगा वह जब आप लेने तब आपको मिल जाई यह मुर्थल सही मिलेगी तो यह सर जो जैसे मेडिकल वाड़ी मश्रूम नहीं होती सर हां जी मैडिकल लाइन में सर वह वह भी हम एक अलग से देखिए यह जो सारी मश्रूम है यह मैडिशनली भी है सभी अलग-अलग क्वाल्टी है कोई जैसे सुग माद खालें यह सब के लिए बड़िया काम करती है सुगर बीपी जिनको है उनके सबसे बड़िया बहुत अच्छी है और फिर आगे थोड़ी सी और जैसे कोडिसेप्स मश्रूम है वो हर चीज के लिए बैनिफीशल है स्टैमिन इंक्रीज करती है कूंती कमी जिनको कंसर है और जिनको विटामिन जैसे बीट वैल होता है वो हमें उससे मिलता है वैसे हमें चिकन से ही मिलेगा सिरफ यही मश्रूम है जिसके अंदर विटामिन बीट वैल हमें मिलता है उनके लिए सबसे बेस्ट है और जैसे सिटाके मश्रूम होगी उसकी एंटिक कैंसर लखड़ी के बुरादे में लगाते हैं वो भी लखड़ी के बुरादे में उगाते हैं है। इस तोड़ने के बाद कितने दिन फ्रेटी वह देखिए यह साइकल रहेगा लगबग सतर दिन का सकतर असी दिन का लगबग 2-5 महीने तक दाय मीन हो जाएगी वह नहीं रेडी होके खतम भी हो जाएगी इस तोड़ने के बाद जितना जल्दी दिखे इन मश्रूम में यही थोड़ी सी दिकत है इसकी सेलफ लाइब बहुत कम है जितना जल्दी आज जैसे आपने तो जल्दी इसको बेच दके के खीक है एक दो दिन आपना जैसे ही उजरता जाएगा तो दिन बाए दिन क्या जैसे आज वोड़ी तो आज क्या रहता है सरी मतलब गॉर्मेंट के कुछ सेंटर से वहां में बटन में शुरूम का देखिए आपका नोर्मली जो मंडी है आपकी नियर बाए जो भी मंडी रहें तो में अराम से बीग जाती है कोई सेंटर अभी तो नहीं है कैनिंग यूनिट्स है और आपकी जो नियर बाए प्लास्टिक होती है रोल होता है उससे इसको बाइंड कर देते हैं अजकर जो मार्केट से मश्रूम में भरीते हैं वो तो सकते हैं दोनों तरह से कर सकते हैंए को ऊसि zaw से नहीं बता पाऊंगा जो भी नियर भाइ प्लास्टिक का सामान करते हैं जिनके पास यह प्लेट बगारे मिलें उनसे आप बात करें यह जैसे हम अभी स्टार्ट करने के लिए आप से ले ले लेते हैं तो फिर अभी स्टार्टिंग में 20-25 डिग्री बोला तो फिर वह हम कैसे लाएंगे वह तो देखिए मैंने उसका मैंतरी बताया था कैसे आपको लेकर आना है एक सज्जन ने कोश्चन पूचा था कि आप ड्रम या भाल्टी में राओन लेके उसको चलाएं उससे थोड़ा सा स्टीम उडएगी तो उससे आपका टेंपरिचर इंक्रीज हो जाएग सब्सक्राइब कर सकते हैं फिर वह लगता है कॉंटिने उसको जैसे मेंटेन हो जाएग बंद कर दें तिर जैसे डाउन डाइफ पिच ला लें तो थोड़ा सा रहता है उसमें आप ऐसा कर लें हलका सा चुने का सप्रे कर दें स्टार्टिंग हुई एक दो निकलने लगे वह उपर से थोड़ा पीड़ा कलर और उपर से न जैसे कपड़ा पट जाता है वैसे वह समझ गया उपर से खाल सी जो उसकी स्किन रहती हो बटली सुने लगे हो बिल्कुँ हां जी हां जी उसमें से कर लें है तो फिर आपका इ अंदर का उसमें नमी की मात्रक कम है तो नमी के करीब है नमी तो उसमें पानी कितने टाइम लगाते हैं पानी दो टाइम लगाते हैं सर ओके दो जब आप पानी तब लगाएं जब आप केसिंग को उठा के देखना और जब आपको ड्राई लगे कि सूख यू लग रही है पानी दें उसे फिर मश्रूम गलनी स्टार्ट हो जाएंगे कि आज कल क्या रहता है कि हम डिटी बताए उसमें तो लगाए थे सर और एक रूम इटर जो फुलोवर वाड़ा उट्टा ना और रूम इटर उससे क्या होता है कि वह नमी को आपके खाचेंगे नमी को सोपेंगे लगाएंगे तो उसके साथ आप एक थोड़ा सा लाइट का भी फैक्ट पड़ता है उसके उपर तो उसके साथ आप जो मैंने रोड़ वाला स्रिस्टम बताया था एक द्रंवे अबाल्टे में वह लगाएं उससे दोनों चीज़े कंट्रोल होंगे तो हमडिटी भी मैंटे जाएगे मारे रोम की सर नहीं वह तो आपको थोड़ी चलाना है जैसे आपकी अपकी लगवग सीप्ट शासी ने पर संट हो जाती फिर बंद कर दें उसको तो यह जासे तो चला ले फिर चला ले ऐसा रात को टेंपरेटर आट डिगी दाता तर रात को यह बहार आता है अं तो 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 मैंने शिटम बताया है रोड़ वाला में नढ़ा रहेगा बड़ा इंपर्टेंट लेक्टर है और पोसिस करें कि जल्दी से जल्दी जोइन कर लें ठीक है ना बड़ा इंपोर्टेंट लेक्चर है बटन मुश्रूम के उपर रहेगा और बड़ी ध्यान से सुन रहा है जी बंद करके तुमरा जोइन कर लें ओके तैंक यू कोविड-19 पीचुनोती का सामना कर रहा है कोविड-19 अभी फत्त नहीं हुआ है ऐसे में हमारा फर्ज है कि हम सदर्क रहें इसलिए जब तक दवाई नहीं तक कोई ढिलाई नहीं करोना से बचाओ को भी जरूरी है नहीं में तरूप से हाथ दोना मास पहना और आपस में उचित दूरी बनाए लगना नहीं है जरूरी है जरूरी हासी बखारी असास लेने में करना ही होने बद हैल्प लाइन नमबर 1075 पर संपर्ग करें पर संपर्ग करेंग जरूरी है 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 जरूर कर जो लगार लिगए लेश्मादा के जरूरी अचिए लिए नहीं सुनने दोबारा दीन वज़े लाग गया नोकरी लाग गया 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 तो झाल भाग गया तो झाल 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 अपना सिस्टम है वो थोड़ा सा डिफरेंट है तो इसलिए ये इसका कल्टिवेशन भी अलग तरीके से किया जाता है जैसे कि हम नॉर्मली हम ओइस्टर मश्रूम लें धिंगरी या पराली मश्रूम लें या मिल्की मश्रूम लें तो आप क्या करते हैं कि इसमें सीधा ही ज रम पानी से या तो उपचारित करते हैं स्टीम से उसको ट्रीट करते हैं या उसको केमिकल्स से ट्रीट करते हैं और फाइनली उसमें उसको मतलब जो पानी है एक्स्ट्रा वाटर उसको निकालके और उसमें हम लोग बीज मिला देते हैं हमारा काम हो जाता है बट जो बटन अब कंपोस्ट बनानी पड़ती है इसके लिए जो कि दूसरे मश्रूम के लिए नहीं बनानी पड़ती है लेकिन बटन मश्रूम के लिए आपको कोस्ट बनानी पड़ती है कारण ये है कि बटन मश्रूम का जो एंजाइम सिस्टम है वो एक खास तरह का एंजाइम सिस्टम है जो की दूसरे मश्रूम से के मकाबले अलग है और जो बटन मश्रूम में को जो ताकत है वो एक्चली वो स्ट्रॉव को में देखें स्ट्रॉव का अगर हम कंपोनेंट देखते हैं तो स्ट्रॉव में तीन चीज़े मिलती हैं सबसे ज़्यादा सबसे पहला चीज़े जो आपका वो सेलूलोज होता है एक खास तरह का चीनी और एक हेमी सेलूलोज होता है दूसरे खास तरह का चीनी होता है और तीसरा एक चीज़ होता है वो लिगनिन होता है जो एक तरह का फिनॉल होता है तो यह तीन तरह का जो मिटेर किसी भी स्ट्रॉव पे was रूटता was रहा जाता है कि यह इसमें सेलुलोज को खाने के लिए और लिगनिन को काने के लिए और हैंजाम्स को खाने के लिए जो एंजाइम प्रॉजya ओउ है न तो वो डिरेक्टली इसको खा सकता है तो डिरेक्टली उस पे ये ग्रो हो जाता है बट बटन मुश्रूम के साथ प्राब्लम क्या है कि यहाँ पे सेलूलोज और हेमिसेलूलोज को खाने के लिए किसी तरह का एंजाइन नहीं पाया जाता है तो मतलब क्या हुआ कि अगर हम डिरेक्टली इसको स्ट्रौ पे ग्रो करते हैं तो ये ग्रो तो होगा बट जिसको बोलते हैं कि सही तरीके से ग्रो नहीं होगा जो प्रॉपर उसका नियूट्रिशन है जो खाना उसमें प्रेजेंट है स्ट्रौ में उसको ढंक से इस्तेमाल नहीं कर पाएगा तो आपका जो production है वो उतना अच्छा नहीं आएगा मतलब normally अगर हम grow करते हैं compost पे अगर 20-25 किलो हमारा 100 किलो compost पे आता है तो अगर हम straw पे grow करेंगे directly तो एक किलो आदा किलो ऐसे आएगा 100 किलो पे तो मतलब है कि nutrition आपका बहुत सारा इसमें बरबाद हो ज compost कैसे बनाना है देखिए हम अलड़ी हम लोग बात किये कि एक composted material चाहिए इसके growth के लिए और compost जो इसमें बनाया जाता है वो agricultural waste यानि कि जो आपका पराली है जो आपका भूसा है गिहूं का भूसा है या धान की पराली है या mustard straw है किसी भी agricultural waste पे इसको grow किया जा सकता है और animal by products पे जैसे कि आपका मुर्गी की खाद है या घोड़े की lead है तो इस पे भी grow मतलब इसको मिला के इसका खाद बनाया जा सकता है और grow किया जा सकता है और compost बनाते कैसे हैं ये एक खास process है जो कि दूसरे fungus के द्वारा किया जाता है दूसरा fungus या bacteria के द्वारा किया जाता है उसको अपने शारिरिक protein में मतलब अपने body protein में convert कर लेते हैं तो जो button mushroom के पास जो enzyme system पाया जाता है उसमें दो तरह का enzyme system पाया जाता है एक तो जो की protein को तोड़ता है दूसरा जो की lignin को तोड़ता है तो ये दोनों enzymes आपके button mushroom में बहुत पाया जाते हैं तो actually compost बनाने का purpose क क्या है कि जो भी cellulose या hemicellulose आपके straw में है उसको convert किया जा सके microbial protein में मतलब जो fungus grow हो रहा है उसके protein में या जो bacteria grow हो रहा है उसके सरीद में भी तो protein होता है उस protein में हम इसको convert करना चाहते हैं compost बनाने का purpose यही है simple तो अगर हम convert कर लेते हैं तो क्या होगा इसमें दो ही हमारे button mushroom के लिए suitable substrate है और हम इसको इसको इस्तेमाल कर सकते हैं button mushroom grow करने के लिए अब इसमें देखें कि क्या-क्या हमको material चाहिए होता है पहले तो क्या requirement है composting के लिए जो composting का requirement होता है उसमें mainly देखिए दो तरह की चीज़ें हमें चाहिए दो चीज़ को हम standardized करते हैं एक तो nitrogen दूसरा carbon और nitrogen और carbon ये दोनों जो होता है natural जो भी कोई चीज़ आप लेंगे natural जैसे agricultural product है या animal product है तो carbon और nitrogen का ratio fixed होता है हमेंशा तो even आपको carbon भी देखने की जरूरत नहीं है अगर हम सिरफ nitrogen देखते हैं तो उसी से हमें ये पता चल जाता है कि carbon कितना होगा तो एक ही चीज़ हमें देखना है कि हमको nitrogen कैसे balance करना है ठीक है कि nitrogen हमको कितना चाहिए जब हम शुरुआत करते हैं और finally वो कितना बन जाएगा और उसको हम लोग use कर सकते हैं composting के लिए या नहीं कर सकते हैं तो जो आपको nitrogen percentage चाहिए button mushroom growth के लिए initial compost बनने के लिए वो 1.6 to 1.9% nitrogen आपको होना चाहिए मतलब जो भी आपका fermenting material है या composting का जो mixture है compost का उसमें लगभग 1.6% nitrogen आपको होना चाहिए कम से कम और ज्यादा से ज्यादा 1.9% के आसपास nitrogen होना चाहिए तभी आपका compost सही बन पाएगा तो इसके लिए जो हम material यूज़ करते हैं उसमें आप wheat straw यूज़ कर सकते हैं paddy straw यूज़ कर सकते हैं सुगर केंचीनी जो आपका क्या बोलते हैं गन्य की खोई होती है उसको इसको इस्तमाल किया जा सकता है soya bean straw इस्तमाल कर सकते हैं mustard straw इस्तमाल कर सकते हैं किसी भी चीज़ को इस्तमाल किया जा सकता है कोई भी straw हो जुआर का बाजरा का कोई भी straw आपको मिले आप उसको इस्तमाल कर सकते हैं basically ये जो भी आपका ये straw है इसमें यही पाये जाता है जो मैंने आपको बताया था कि cellulose और hemicellulose पाये जाता है और ये carbon nutrition provide करता है और lignin भी पाये जाता है तो lignin चुकि हमें convert नहीं करना होता है किसी चीज में इसलिए हमको lignin का उतना हम ध्यान उस पे नहीं देते हैं तो mainly ये cellulose और hemicellulose का मतलब reserve wire होता है मतलब इसमें होता है और इसमें एक चीज ध्यान देने वाली है कि जो आपका straw है वो सड़ा हुआ नहीं होना चाहिए मतलब कि दिल्कुल छोटा नहीं होना चाहिए कि दिल्कुल जैसे thresher में कटता है तो आजकल तो क्या करिएगा आप thresher में कटता है तो thresher वही आपको लेना पड़ता है लेकिन अगर जो best है कि अगर आपको एक से दो इंच लंबा अगर आपको straw मिल जाए तो बहुत अच्छा है और दूसरी बात वह पानी में भीगा हुआ या सड़ा हुआ straw नहीं होना चाहिए ठीक है और जो आपका यह जो वीत straw है या लग बग या कोई भी straw है नॉर्मली इसमें जो नाइट्रोजन आपको रेंज करता है वो 0.4 to 1% के आस-पास मिलता है दूसरा मिटीरियल जो हम इसमें यूज करना है हमें जो दूसरा मिटीरियल हम इसमें यूज करते हैं वो एनिमल मैनियूर होर्स मैनियूर इस्तमाल कर सकते हैं या चिकन मैनियूर इस्तमाल कर सकते हैं जो की आसानी से अवलेबल है बाकी अगर आप गोट मैनियूर चाहिए तो वो इस्तमाल कर सकते हैं, भेड की लीड चाहें तो वो भी इस्तमाल हो सकती है, लेकिन दो गाय का और भैस का ये दो गोबर आप इस्तमाल इसमें नहीं कर सकते हैं, बाकी कोई भी मैनियोर आप इस्तमाल कर सकते हैं, क्योंकि गाय का और भैस का जो मैनियोर होता है, इसमें कुछ खास तरह के अंटिबायोटिक पाये जाते हैं यो कि नंटिबायोटिक प्रोडीूस करते है मतलब कि वो fungus को या bacteria के growth को रोग देता है तो मतलब क्या हुआ कि अगर उसको आप डालते हैं तो आपका composting का process slow हो जाएगा क्योंकि bacteria और फंजाई से ही composting होता है सोर्स के लिए अब जैसे मान लीजिए कि किसी भी तरह का कोई भी और्गनिजम हो हलो हां जी अलो हां जी अलो है अधिक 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 तो अब तीसरी चीज जो इसमें डालनी होती है वो है कार्बो हाइड्रेट सोर्स किसी भी तरह का कोई भी शुगर सोर्स आपको डालना है इंस्टेंट एनर्जी देने के लिए जो भी फंगर्स या जो भी बैक्टिरिया ग्रो हो रहा है उसको इंस्टेंट एनर्जी देने के लिए आपको चाहिए होगा किसी खास तरह का कार्बो हाइडरेट सोर्स जिसमें की चीनी अविलेबल मात्रा में पाई जाए जैसे की आपका वीद ब्राइन है मतलब चोकर या राइस ब्राइन है या जो शीरा निकलता है आपका गुर बनने के समय उसको इस्तमाल किया जा सकता है एपल पोमेस है मतलब जो हुआ होता है उसको इस्तमाल किया जा सकता है या कोई भी ऐसा चीज जिसमें की चीनी फ्री मात्रा में काफी मात्रा में पाई जाए उसको इस्तमाल इसमें किया जा सकता है अब अगर मान लेते हैं कि अब कुछ इसमें आपको नाइट्रोजिनस पेटिलाइजर डालना पड सकते हैं normally इसमें nitrogen 28 से 46% के बीच में range करता है तो अब यह concentrated meal अगर मान लेते हैं कई बार हम लोग को ऐसा मतलब ऐसा कई बार situations आता है कि जिससे कुछ लोग बोलते हैं कि सर हम लोग purely organic बनाना चाहते हैं खाद को खाद में किसी तरह का कोई भी inorganic material नहीं डालना चाहते हैं तो वहां पे हम लोग क्या करते हैं कि यूरिया या जो हमारा inorganic fertilizer है उसको हटाके उसकी जगह पे आप ये concentrated meal इस्टमाल कर सकते हैं जैसे कि आपका choker है या जो brewers grain होता है जो brewerी से जब शराब बनती है तो जब उसको इसमें जुआर से बनता है जिस भी चीज से बनता है जैसे बीयर है तो ज modelo जो वो ग्रेन बच्टा है जो उसमें से निकलने के बाद जो इसको फरमेंट कराते है उसे सराब निकलती है उसके बाद जो बचता है, उसको हम लोग reverse crane बोलते हैं, उसको इस्तमाल किया जा सकता है, हाथ बनाने के लिए, या जो सोया बीम की खल होती है, जब उसमें से तेल निकाल लेते हैं, तो खल बच जाती है, सरसो की खल होती है, जो cotton seed होता है, उसका खल होता है, आपका, कपास का बीज का खल, कैस्टर सीड का खल, या जो आपका संफ्लावर है, मतलब सुरज मुखी का जो बीज का तेल निकालते हैं, उसके बाद जो खल बच जाता है, उसको इस्तमाल किया जा सकता है, वो भी concentrated meal होता है, लगबग 12% तक इसमें आपको 3% से 12% के बीच में इसको आपको nitrogen की मात्रा इसमें भी मिल जाती है, तो इसको भी हम लोग इस्तमाल कर सकते हैं, अगर हम नहीं चाहते हैं कि हम nitrogen, मतलब inorganic fertilizer, यूज करें, अब कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग हम ये भी बोलते हैं, कि sir, ये नहीं यूज करना चाहते हैं, मुर्गी का खाद या घोड़े की खाद, लीद हम लोग यूज नहीं करना चाहते हैं, purely vegetarian बनाना चाहते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है कि आपको थोड़ा सा, क्योंकि आप जब inorganic खाद इस्तमाल करते हैं, तो mineral deficiency हो जाता है, मतलब जैसे आप ammonium sulfate है, या calcium ammonium nitrate है, तो इसमें fixed है सब कुछ, calcium है, nitrogen है, और hydrogen है, और तो बस इतना ही चीजा आपको पाए जा रहा है, बाकी minerals का क्या, जैसे कि आपका potassium है, या molybdenum है, phosphorus है, ये सब उसमें नहीं मिलता है, जबकि अगर हम मुर्गी की खाद यूज करते हैं, या गोड़े की लीद इस्तमाल करते हैं, तो उसमें आपको सारे minerals मिल जाते ह तो अगर आप animal manure नहीं यूज करते हैं, तो आपको कुछ ये वाले खाद आपको डालने पड़ेंगे, जैसे murate of potassium है, या super phosphate है, या gypsum है, या calcium carbonate है, ये आपको add करना पड़ेगा, ताकि आपका जो mineral balance है, वो भी बना रहे आपके composting mixture का, तो लेकिन इसमें एक चीज है, जो कि आपको हर बार इस्तमाल करना जरूरी है, जैसे कि gypsum, gypsum को आप omit नहीं कर सकते हैं, आप कुछ भी डालिए, मतलब कि आप vegetarian खाद बनाईए, या inorganic खाद बनाईए, या आप मुर्गे की बीट डाल के बनाईए, लेकिन आपको gypsum इस्तमाल करना पड़ेगा, क्योंकि gypsum का basically तीन काम है, देखिए, gypsum क्या करता है कि जो ज़्यादा पानी होता है खाद में उसको निकाल लेता है, क्योंकि gypsum क्या है, ये एक P.O.P. है, it's a P.O.P. plaster of Paris, जो आप देखे होंगे कि, जो मूर्तियों बनाने में इस्तमाल किया जाता है, उसी को gypsum कहा जाता है, gy present है आपकी खाद में, उसको ये पहला काम तो ये हटा देता है, दूसरा काम कि pH आप सब लोग समझते होंगे, जैसे कि अमल होता है, जैसे कि आप bathroom agents को इस्तमाल करते हैं, acid, नमक का तेजाब होता है, गंदक का तेजाब होता है, तो वो क्या होता है, acid होता है, और दूसरा क detergent है, ये क्या होते हैं, च्छार होते है, तो मतलब क्या हुआ कि pH किसको बोलते हैं, जो कि हमें बताता है कि कि किसी भी चीज का, जो, कोई भी चीज अमल है, या च्छार है, यही है, पि-च और कुछ भी नहीं है, तो pH को जो एक naapने के लिए या मापने के लिए एक scale बनाय तक acid होता है, 7 जो है वो neutral होता है, उस ना acid होता है ना चार होता है, 7 से उपर 14 तक आपका चार होता है, तो मतलब क्या है कि ये pH को क्या करता है कि नीचे की तरफ लाता है, acidic बनाता है ये, तो जब हम, इसको डालना क्यों जलूरी है, क्योंकि जब आप खाद बनाते हैं, जब शुरुआत करते हैं, जब mix करते हैं, तो क्या होता है कि उस समय पे आपके compost का pH बहुत ज़्यादा होता है, तो अगर ज़्यादा pH होगा, तो क्या होगा, कि आपका, actually होता क्या है, कि देखिए, दो तरह के organism से composting होती है, एक होता है bacteria, दूसरा होता है fungus, तो जो bacteria होता है, व अपकी fungus जो है, वो अमल के medium पे ज़्यादा अच्छा grow करेगा, तो ये उनका character है, तो अगर मान लिजे कि आपका जो खाद है, वो छार की तरफ चला गया, ज़्यादा, तो क्या होगा, bacteria वहाँ काम करेगा, लेकिन fungus वहाँ पे काम नहीं करेगा, तो composting आपकी फिर आदी रह जाएगी, तो इसलिए इस ऐसे जगा पे adjust करके लाते हैं हम pH को, ताकि हमारा bacteria भी काम करें और हमारा fungus भी काम करें, तो ये लगबग साड़े साथ से आठ के बीच में ये दोनों चीजें अच्छी तरह से काम कर लेती हैं, तो इसलिए pH को adjust करना बहुत जरूरी होता है, अग आपका compost अच्छा नहीं बनेगा कभी भी, तो इसके लिए gypsum डालना बहुत जरूरी होता है, और तीसरा चीज़ ये calcium nutrition देता है, क्योंकि इसका जो formula है, वो है calcium sulfate, तो calcium nutrition भी आपका, इससे आपको मिल जाता है, अब अगर हम formulation की बात करें, कि कैसे formula बना सकते हैं, हम compost का, तो एक देखिए, मैंने यहाँ पर table दिया हुआ है, जिसमें कि जो contents हम use कर सकते हैं, उसका nitrogen आपको, यहाँ पर मैंने दे रखा है, कि कितना percent nitrogen इसमें होता है, और कितना moisture इसके अंदर होता है, यह ऐसे आप कोई भी, मतलग किसी भी substrate का nitrogen और moisture आप net पर जाएंगे, तो आपको पता चल जाएगा, कि इसमें कितना nitrogen होता है, और कितना moisture होता है, so you can identify it, तो अब यह तो हम बात कर चुके हैं, अब हम formulation कैसे करते हैं, composting, compost बनाने के लिए, वो मैंने एक यहाँ पर आपको दे रखा है case study, कि जैसे मान लेते हैं, कि हम wheat as straw से खाद बना रहे हैं, और मतलब गेहूं के भूसे से खाद बना रहे हैं, हजार किलो हमने मान लीजिए, कि गेहूं का भूसा ले लिया, अब इसमें क्या करते हैं, कि जो chicken manure है, यह 40 से 60 परसेंट के बीच में हम लोग रखते हैं, नॉर्मली, 60 परसेंट के आसपास आप chicken manure रख सकते हैं, maximum, थोड़ा बहुत कभी कभी आप देखेंगे कि 70 परसेंट या 80 परसेंट भी लोग रखते हैं chicken manure, लेकिन इससे होता क्या है, कि chicken manure का जो घनत तो होता है, वो बहुत ज़्यादा होता है, तो नुकसान क्या होता है, कि इससे हवा की जो penetration है आपके खाद में, वो कम हो जाती है, तो उस case में आपको बार-बार जो पल्टा ही है खाद में, वो आपको बार-बार देनी पड़े हैं, तो इसलिए कोशिश करिए कि 60 परसेंट तक रेस्टेक्ट कीजिए, तो आपका खाद ज़्यादा अच्छा बनेगा, तो अब जैसे अब इसमें nitrogen कैसे निकालेंगे, मान लिजिए आपका 1000 किलो straw है, जैसे आप देख सकते हैं, और इसमें 10% moisture है, तो यानि 10%, 1000 का 10% 100 किलो हो गया, 1000 में से आप 100 किलो माइनस किजिएगा, तो सुखा जो वेट होगा, जो भार होगा, वो लगबग 900 किलो के आसपस होगा, इसमें लगबग 0.4 to 0.5% आपको nitrogen है, लो़र साइड में हम लेते हैं 0.4%, तो 3.6 किलो आपको इसमें nitrogen मिल जाता है, सिमिलरली अगर chicken manure हम 60% ले रहे हैं, तो 1000 का 60% 600 किलो हो जाएगा, 600 किलो में लगबग इसमें 20% आपको moisture होता है, तो जो इसका सूखा भार होगा, वो 480 किलो होगा, और इसमें 3% के आसपास nitrogen होता है, 0.5-3%, कई बार ज़्यादा 3%, 0.5-3% के बीच में होता है, तो हम लोग 3% इसको ले रहेते हैं, 3% से अगर हम इसको निकालेंगे, तो कितना बचेगा, यह 14.4 kg हमको यहाँ nitrogen मिल जाएगा, similarly bran जो है, वो 10-15% आप यूज कर सकते हैं, 10% इसमें moisture है, 90 kg इसका सूखा भार होगा, 2% इसमें nitrogen है, तो 1.8 kg nitrogen आपको यहाँ मिल जाएगा, अब यूरिया अगर देखें आप, तो यूरिया हम maximum 2% तक यूज कर सकते हैं, 2% से ज़्यादा यूरिया कभी भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप 2% से ज़्यादा यूरिया इस्तेमाल करते हैं, तो यह ammonium source है, आपके इसका, क्या बोलते हैं, nitrogen का, तो अगर ammonium source है, ammonia बनाता है, तो यह पूरी तरह से अगर आप 2% डालेंगे और बहुत हाई nitrogen content होता है, तो यूरिया इसमें बहुत ज़्यादा होता है, और वो यूरिया आप मतलब fix नहीं कर पाता है nitrogen को इतना जल्दी, मतलब microbes जो होते हैं, जो fungus हैं या जो bacteria है, उस ammonia को use करके protein में convert नहीं कर पाता है, तो क्या होता है normally की खाद जब बन जाती है, even उस समय भी आपको ammonia रहती है, तो ammonia जो होता है वो button mushroom के लिए खतरनाक होता है, और इसलिए जब अगर ammonia बच गया, तो आपका spawn run नहीं होगा, और आप कभी कई बार लोग बोलते हैं कि सर spawn डाला, spawn चला नहीं, तो इसके पीछे reason यह होता है कि अगर ammonia रह जाए खाद में, तो आप कुछ भी कीजिए, आप कितना बड़ी बढ़ी है spawn use कीजिए, लेकिन आपका वो नहीं चलेगा, spawn नहीं चलेगा, तो इसलिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि ammonia बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, वो बाद में बात करें और जिपसम हम लोग 5-10% इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, तो 50 kg यहां 5% इस्तेमाल किया हुआ है, इसमें कोई nitrogen नहीं होता है, अब nitrogen calculate कैसे करना है, कि पूरा nitrogen weight हम इसका calculate कर लेते हैं, total weight of nitrogen kg में, तो इस हाँ पर देखे 26.24 kg आपका nitrogen निकला हुआ है, और total dry weight calculate कर लेते हैं, 1535 kg यहां पर आपको dry weight निकला है, तो अब क्या करेंगे, कि जो total nitrogen है, उसको divide कर देंगे total dry weight से, और उसको गुना कर देंगे 100 से, तो वो हमारा percentage nitrogen निकल जाएगा, तो यहां पर हमारा देखे इसमें 26.24 divided by 1535 multiplied by 100, तो यह हमको देदेता है 1.7% के आसपास nitrogen, तो इसका मतलब कि य perfectly all right है, अगर यह 0.1.6 से नीचे आता है, जैसे 1.4 है, 1.3 है, तो आपका कभी भी अच्छा खाद नहीं बन पाएगा, तो यह आपको ध्यान देना है, अब इसमें आप किसी भी चीज को बदल सकते हैं, except gypsum, अगर gypsum को छोड़ दें, तो बाकी किसी भी चीज को आप substitute कर स सकते हैं, wheat straw के जगह पे आप paddy straw ले सकते हैं, paddy straw के जगह पे आप mustard straw ले सकते हैं, mustard straw के जगह पे आप soya bean straw ले सकते हैं, है न, उसी तरह chicken manure के जगह पे आप horse manure ले सकते हैं, या कुछ और ले सकते हैं, अगर आप नहीं चाहते हैं chicken manure रियूस करना तो इसके जगह पे आप ख सब्सक्क्राइब में जो सबीज अगर सब्सक्राइब ब्ले क्य Allah तो चाहिए exactly last song जो भी हम चाहते हैं जैसे बनाना, उसके हिसाब से इसको हम लोग manipulate कर सकते हैं, बट जिपसम आपको 5-10% इस्तेमाल करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर आप जिपसम इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो आपका pH नॉर्मल नहीं आएगा, और आप उसमें उसको grow नहीं कर पाएंगे compost को नहीं बना पाएंगे, तो ये देखिए, दो standard formulation मैंने दे रखा है, एक long method के लिए, एक short method के लिए, तो आप देखेंगे कि long method में chicken manure या horse manure इस्तमाल नहीं किया गया है, जबकि short method में chicken manure इस्तमाल किया गया है, क्योंकि long method एक single phase का composting का process है, मतलब कि एक बार सब कुछ को ग पल्टाई देते गए, और आठ पल्टाई के बाद हमारा पूरा खाग तयार हो जाएगा, ठीक है, इसमें किसी तरह का कोई ऐसा process नहीं है, जिसमें कि हम लोग जो harmful organism है, जैसे bacteria है, या बिमारिया है, या molds हैं, उसको मार सकें, ऐसा कोई process नहीं होता है, तो इसलिए यहाँ बिमारियों का risk हमेशा रहता है, तो अगर बिमारियों का risk रहता है, तो अगर आप chicken manure या horse manure डालते हैं, तो वो बिमारी का risk और ज़्यादा बढ़ जाता है, तो इसलिए कभी भी यहाँ पे chicken manure या horse manure का इस्तेमाल recommended नहीं है, ऐसे लोग करते हैं, but it is not recommended, और जो दूसरा है हम phase 1 और phase 2, phase 1 साथ दिन के लिए outdoor composting, मतलब जैसे long method में करते हैं, तीन पल्टाईयां देते हैं और उसके बार इसको phase 2 channel में भर देते हैं, खास तरह से बनाया हुआ कमरा होता है, जिसमें भर दिया जाता है, और उस कमरे में इसका pasturization होता है, मतलब जो harmful organism है, उसको हम मार देत हमाल कर सकते हैं, horse manure, chicken manure, goat manure, जो भी है, अब अब देखें कि कौन-कौन सा method है हमारा compost बनाने का, और कैसे हम लोग compost बनाते हैं, सबसे पहला जो method है, वो है long method, तो long method में आपको जैसा बताया है, कि एक ही फेज में बनता है, लग-बग 28 से 30 दिन इसमें time लग जाता है, इसमें किसी तरह का कोई pasturization का process नहीं होता है, तो इसका जो selectivity होता है, मतलब कि सिरफ, selectivity का मतलब क्या हुआ, कि इसमें सिरफ button mushroom grow होना चाहिए, दूसरा और कुछ grow नहीं होना चाहिए, तो ये बहुत कम होती है, मतलब इसमें दूसरा चीज भी, दूसरा mold, बिमारी भी grow होता रहता है, इसी वज़ा से जो इसका उपज है, इसमें compost में काफी कम होता है, 100 kilo compost पे लगबग 10 से लेके 15 kilo के बीच में, अगर बहुत अच्छा grow हो गया तो 15 kilo, अगर normal हुआ तो 10 kilo, और अगर खराब हुआ तो और भी कम हो सकता है, 5-6 kilo भी हो सकता है 100 kilo के, तो यह इसमें कम होता है, और average जो compost production है, यह भी कम होता है, मतलब कि अगर मान लिजए, कि हम 1000 kilo से लेके चलते हैं, straw से, तो लगबग जो खाद है वो धाई, 2500 kilo, अगर 1000 kilo आप straw लेते हैं, तो 2500 kilo आपको compost बनेगी, लेकिन long method composting में यह लगबग 1700-1800 kilo ही बनती है, क्योंकि यह ज़ादा दिन तक बाहर में रहती है, और fermentation इसके अंदर होता रहता है, तो जिसके कारण की यह धीरे-धीरे करके, इसका जो carbon है वो निकलता रहता है, और इसका weight कम होता जाता है, तो यहाँ पे आपको दो तरह से नुकसान है, एक तो yield भी कम आती है, दूसरा बिमारियां भी आती है, और तीसरे जो है, इसमें जो average compost भी बनता है, वो कम बनता है, अगर हम short method of composting देखें, तो लगबग 16 से 20 दिन में यह compost बन जाती है, और इसमें 2 phases होता है, page 1 और phase 2, और यह completely चुकि पास्चराइज किया जाता है इसको, तो इसमें बहुत बढ़िया selectivity होती है, खाद से बहुत अच्छी crop आती है आपको, लगबग 18 से 25 परसेंट तक इसमें yield आपको मिल जाती है, जो कम से कम भी मिलेगी तो 18 परसेंट, और अगर अच्छी मिल जाए तो 25 परसेंट तक आप इसमें जा सकता है, और इसमें जो average compost production है, ये भी लगबग धाई गुना तक होता है, मतलब कि अगर 1000 किलो लेके चलें तो 25 सो किलो आपको ये बन जाएगी खाद, और तीसरा जो method है वो है, indoor method of composting, इसमें 10 से 12 दिन लगते हैं, और प्लस 2 दिन वेटिंग का तो 14 दिन के आसपास, और ये सिरफ एक ही कमरे में बनाई जाती है, मतलब एक ही कमरे में पहले mix करते हैं, फिर उसको एक tunnel मभर देते हैं, उसको पास्चराइज करते हैं, और उसके बाद उसको निकाल के दुबारा mix करते हैं, उसके बाद उसको condition कर देते हैं, तो ये indoor method of composting होता है, और इसमें बहुत कम समय लगता है, तो ये बहुत ही अच्छा इसमें yield मिलता है, 20-30% और लगबग 3-3 गुने से भी ज़्यादा इसमें compost आपको मिल जाती है, मतलब 1000 किलो अगर हम लेके चलते हैं, तो लगबग 32-100 किलो आपको इसमें compost बन जाती है, लेकिन इंडिया में indoor method of composting ज़्यादा नहीं होती है, या नहीं है actually, सिरफ इसके जैसा एक दूसरा method है, semi-indoor method of composting आप कह सकते हैं, तो semi-indoor method में क्या है कि इसमें दो तरह के कमरे बनाये जाते हैं, एक होता है जो bunker होता है, दूसरा channel होता है, और इन दोनों के combination से खाद बनाई जाती है, जो कि almost at par होती है, indoor method के, but exactly not exactly indoor method के जितने अच्छी खाद तो नहीं बन पाती है, लेकिन हा, फिर भी लगबग लगबग बन जाती है, अब अगर हम long method के लिए देखें, कि क्या-क्या आपको requirement है, तो यह आपका wheat straw, addy straw, calcium ammonium, nitrate, murate of potassium, super phosphate, urea, wheat bran, gypsum, यह कुछ चीज़े हैं, जो हम इसको लेके बनाते हैं, और इसके लिए facilities जो चाहिए आपको, वो basically कोई खास facility नहीं चाहिए, सिर्फ एक चीज़ आपको ध्यान देना है, कि जमीन जो है आपका, वो मिट्टी पे आप खाद ना बनाएं, और अगर मिट्टी पे नहीं बनाते हैं, तो आप cemented floor पे बना सकते हैं, या जो इंट का first बना के उससे उस पे बना सकते हैं, या वो भी नहीं होता है, तो मोटा polythene बिचाके उसके उपर खाद बना सकते हैं, बट आप कभी भी soil के उपर खाद मत बनाएं, क्योंकि अगर मिट्टी के उपर खाद बनाते हैं, तो क्या होता है, इसके अंदर बहुत सारी जो worms होते हैं, निमेटोर्ट्स होते हैं, वो गुश जाते हैं, और बाद में जाके ये निमेटोर्ट्स आपके मश्रूम को खाते हैं, और आपके मश्रूम को ग्रोह नहीं होने जोते हैं, तो इसलिए कभी भी मिट्टी के उपर आप खाद मत बनाईए। दूसरी चीज है कि आप उपर से इसमें अगर डाल सकते हैं तो एक शेट डाल दीजिए कि कई बार होता है कि आप खाद बनाने चले और बारिश हो गई। तो सारा का सारा खाद आपका बिकार हो जाएगा। तो इसलिए अगर आपको थोड़ा भी संभावना लगता है तो आप इसके उपर से एक कवर डाल सकते हैं जो कीटीन का कवर हो सकता है या प्लास्टिक का कवर हो सकता है कुछ भी हो सकता है उसके नीचे आप खाद बनाए तो आपको ये नुकसान होने का चांसे कम हो जाता ह जैसे कि ये दिखिए पॉलिथीन का है और जहां पर आपको पता है कि बारिश बिलकुल ही नहीं होगी कोई चांस नहीं है तब आप इसको बाहर ओपन में भी बना सकते हैं long method of compost को तो जैसे हर्याना में है खुले में बनाया जाता है कोई बारिश होने की कोई संभावना नहीं होती है अक्तूबर नवंबर में अक्तूबर एंड से लेके नवंबर तक यह बनता है खाग तो इसमें आपको किसी तरह का मतलब बारिश का संभावना नहीं होता है तो इसमें बा साइटा से इसको गिला करते रुम कुछ बैंगे बैइंसती हैं कि तम दो थे गंदाते हैं रोक कि श wine फालस वल्कली हो चाहिए और उसके बाद क्या करते हैं कि इसके ओपर हम लो जो भी हमारा material है जैसे केल्चियम अमूनियम नाइटरेट है या चोकर है या यूडिया है इसके उपर से हम लोग इसमें डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिला देते हैं ठीक है इसको प्रॉपरली मिला दिया जाता है और मिलाने के बाद इसको हम लोग क्या करते हैं कि इस कि आप boards की साहिता से बनाएं आप ऐसे भी 5 पीट चोड़ा और उसके उपर आप डालते जाएंगे तो एक ठीकोना जैसा structure बन जाएगा जैसा आपको दिखाया था मैंने जैसा कि इस में देखें कि इस तरह से भी खाद का धेरी आप बना सकते हैं और जब ये खाद का धेरी बन जाता है तो कुछ ऐसा दिखता है और आप क्या देखेंगे कि जैसे ही आप खाद का धेरी बनाते हैं सब कुछ मिक्स करने के बाद तो अगले 24 गंटे में आपका इसका जो temperature है वो धीरे धीरे करके बढ़ने लगेगा आप इसके लिए आप dial thermometer इसमें लगा सकते हैं जैस पंदर सो क्या सबस मिल जाता है और इसको लगाना बहुत जरूरी है क्योंकि तभी आपको पता चलेगा कि हमारी खाद अच्छी बन रही है या नहीं बन रही है या कुछ कमी रह गया तो उसमें क्या इंप्रूव किया जा सकता है ये इसके लिए आपका ये थर्मामीटर ब पच्पन साथ डिगरी के आसपास आ जाता है और अगर अगला 24 गंटा और देखें तो अभी नहीं मैं अभी क्लास में हूं यह तो अगले 24 गंटे यानि तीसरे दिन पर आप क्या रेखेंगे कि उसका टेंपरेचर लगबग 72-75 डिगरी के आसपास पहुंच जाता है तो मतलब क्या हुआ कि 70 डिगरी के उपर अगर आपका टेंपरेचर आ जाए तो इसका मतलब है कि आपको अब टर्निंग करना है पल्टाई देनी हैं आपको खागने और पल्टाई देने के लिए क्या करते हैं कि इस पूरे जो पाइल है बना हुआ या धेरी बनी वी है उसको तोड़ देते हैं और उसको अच्छे से मिक्स करके दुबारा से पाइल बना देते हैं ठीक है और इसमें आप देखेंगे कि टेंपरेचर देखिए आप 70-75 डिगरी आपको बीच से थोड़ा उपर उपर से हलका सनीचे एक अगर आप जाएंगे तो लगभग आपको 70-75 डिगरी टेंपरेचर मिलना चाहिए इसलिए आपको डायल थर्मामीटर बहुत जरूरी है और इसको तोड़ देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर मैनुवल मिक्स किया जा रहा है औ और इसको हम लोग अगर आप चाहें अगर आपको लगता है कि पानी कम है ड्राई हो रहा है हमारा खाद तो उसमें यहाँ पर पानी आप एड़ भी कर सकते हैं एक्स्ट्रा पानी आप डालके उसको दुबारा से मिक्स करके और उसको आप फिर से वो बना सकते हैं अजय को पता नहीं है फोनी नहीं आए कुछ नहीं हम तो वेट कर रहे हैं नहीं कि क्या मांगे थी अजय कि क्या भेजेना अच्छा अगर आएगा तो देख लेंगे ठीक है ठीक है ठीक है रहा है रंगुली का फोन आ रहा है दो मिनिट प्लीज आप लो रुकिए है ना हलो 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 दो मिनिट रुकिए अगर दो मिनिट में बात कर रहा हूं वापस से ठीक है कर दो कर दो प्रूंजल ऌर कर दो कर दो कर दो कर दो क्या कर दो आर झाल झाल जाना पड़ेगा लेकिन अभी थोड़ा सा और कंप्लीट कर लूँ फिर जब जाना होगा तो बता दूँगा दस मिनट पंदर मिनट के लिए तो ऐसा है कि इसको क्या करते है कि पल्टाई देते हैं पहले तीसरे दिन पे लगब आप इसको पल्टाई देंगे जब आपका temperature 70 degree से ज्यादा हो जाएगा और जब पहली बार आप देखेंगे कि जब पहली बार आप धेरी बनाते हैं तो आपको 70 degree temperature आने में टाइम लगता है तीन दिन के आज पास आपको लग जाता है तीसरे दिन पर जाके आप पलटाई कर सकते हैं लेकिन जब दूसरी बार आप इसको दूबारा धेरी बनाएंगे तो विदिन 24 hours आपको ये करीबन 65-70 degree तक temperature इसका पहुँच जाता है तो आपको दूसर मतलब एक दिन ही बीच में gap करके आपको इसको turning देनी पड़ेगी तो यानि कि तीसरे दिन के बाद आपको पांचमे दिन लग भग turning देनी पड़ती है पा कि यहां पे आपका pH डाउन हो जाएगा और यहां के बाद temperature जो gypsum पहले नहीं मिलाया जाता है जब initially जब आप ये डालते हैं उस समय आप gypsum नहीं डालते हैं जिपसum आप इसको बाद में डालते हैं ठीक है तो third turning पे क्योंकि बीच में आपको पानी एड़ करना होता है ज कर पाएंगे तो इसलिए gypsum पहले नहीं डालते हैं third turning पे इसको डाला जाता है तीन turning पे जब तीसरी turning पे जब आप डालते हैं उसको जिपसum को तो क्या होता है कि इस समय आपका pH को ये कम करके normal पे ले आता है तो जो heating या fermentation का speed होता है वो भी आपका कम हो जाता है मतलब temperature अ कि जो पहले आपका दो दिन में आपका temperature 70 degree आ रहा था वो आपका तीन दिन चार दिन में आपका जाकर temperature 70 degree आएगा तो मतलब है कि सातमे दिन अगर आप जिपसum डालते हैं तो आपको जो अगली turning करनी होगी वो आपको दसमे दिन करनी होगी और उसके बाद आपको तेरवे दिन करनी होगी तेरवे या चौदमे दिन फिर उसके बाद सत्रहवे या ठारवे दिन पर करनी होगी मतलब हर दो से तीन दिन चोड़के आपको तीन दिन चोड़के आपको ये turning देनी पड़ेगी तो डिपेंड करता है आपके temperature profile पे तो नॉर्मली जब आप gypsum डालते हैं उसके बाद आपका temperature 70 degree कभी भी नहीं पहुचेगा तो जसमें दिन पे आप देखेंगे तो वही 62-63 degree के आसपस रहेगा चौदवें दिन पे देखेंगे तो आपका घट के ये 60 degree के आसपस आ जाएगा 58-69 के आसपस और उसके बाद आप 20-21 में दिन पे जा के देखेंगे तो वह घट के आपका 45 degree तक आ जाएगा temperature 45-50 के बीच में और 26-27 में दिन पर ये लगभग आपका 35-40 डिगरी के आसपास आपको ये temperature range करेगा धीरे-धीरे करके ये temperature down होता जाता है तो ये क्या होगा इससे कि आपका जब आपका ये temperature 35 डिगरी के आसपास आजाए आपके compost का तो आप समझेए कि आपका compost तयार हो गया है और इसको इसको इसका पूरा जो कैसे बनाना है वो आपको दिया हुआ है waiting of straw, waiting of ingredients, mixing और pile formation, first turning, then second turning, पहला टर्निंग आपका तीसरा दिन, दूसरा टर्निंग पांचमा दिन पे, तीसरा टर्निंग सातमा दिन पे जहांपर कि आपको जिप्सम मिलाना है चौथा, पांचमा, छट्था, सातमा टर्निंग देने के बाद आपको देखना है कि temperature आपका कितना है और temperature अगर 35 से 40 के बीच में आ गया है, तब आप इसको तोड़ दे सकते हैं pile को, ठंडा होने दे सकते हैं compost को और उसके बाद इसमें बीज आप मिला सकते हैं, लेकिन अगर आप देखें कि temperature मेरा 40 degree से ज़्यादा है 45, 46, 48 degree temperature रह रहा है, सातवी टर्निंग के बाद भी, तो आपको एकाद दो टर्निंग एक्स्ट्रा बढ़ानी कर सकती है तो वो आपको, it depends कि आपके जो आपका temperature profile क्या रह रहा है, तो it depends और नॉर्मली 28 में दिन पे आपको ये आ जाता है, पूरा हो जाता है आपको पोस्टिंग का प्रासेस, हाँ बेटा हाँ, हाँ हाँ हाँ, तो खा रही है, तो कितना दर मिजा है, आच्छा ठीक, ने इसना टाइम नहीं होगा मेरे को बटा, मैं वह बढ़ा पैसा में नहीं होगा तो ये आपका साथ टर्निंग के बाद आपकी खाद लगबग तैयार हो जाती है, लेकिन इस पूरे प्रासेस में आप देखेंगे कि कहीं भी हमारा पास्चराइजेशन का प्रासेस नहीं आता है, मतलब जो हार्मफुल और्गिनिजम है उसको हम लोग नहीं मार पाते हैं, तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि इसके लिए इसको एक दूसरा प्रासेस डेवलप किया गया था, जो केमिकल पास्चराइजेशन का प्रासेस है, जिसमें हम लोग पेस्टिसाइड और फंजिसाइड यूज़ करके इसको पास्चराइज करते हैं खाद को, ताकि बीमारिय प्रेट होल्ड किजिए भाई आप बिटा बोलो हां कहां हो कहां अच्छा मानिक स्वीट्स पे ठीक ठीक मैं आता हूं नहीं मानिक सुट्स तो में रास्ते से वहीं पर आएगा ना ठीक ठीक है मैं आता हूं तो इसमें क्या करते हैं कि एक टन खाद के लिए आपको 40 लिटर पानी लेना है उसमें 1.5 लिटर फॉर्मल डिहाइड या फॉर्मलीन आपको डालना है प्लस 50 ग्राम भैविस्टीन इसके अंदर डालना है अच्छे से इसको मिक्स करके जो आपका कंपोस्ट है उसके उपर स्प्रे करना है उसको पल्टी दे दे के उसके अंदर अच्छे से ताकि सभी जगह पे आपका पंजी साइड पहुँच जाए उसके बाद उसकी एक धे अच्छे से पूरे कंपोस्ट को मिक्स कीजिए और उसको मिक्स करने से क्या होगा कि जो एक्स्ट्रा फ्यूम्स है आपके जो फॉर्मल डिहाइड का वो निकल जाता है तो उसके बाद आप उसमें बीज डाल सकते हैं और उससे मतलब उसको आप कल्टिवेशन के लिए यू कैसे करते हैं जितंदर जी हलो हां जी सर मैं 10-15 मिनिट के लिए ब्रेक ले रहा हूं ठीक है मेरे को कहीं जाना पड़ रहा है तो मैं अब दस पंदर में जल्दी से जल्दी आता हूं आप लोग तब तक कुछ डिसकस कर लीजिए ठीक है ठीक है ठीक है सर ओके ओके कि अ अभी गரा मिनिट में करेंगे कंटीनू तब तक आप अपड़ लेन वे यहां है अאम हा दो है का कि अ N знач कि आपका कीवार कि निन्हार के अफंग अपने वह औसको भूह गति सुद्ट छाबंकिनर कि इस अच दो डाने कि अपर फोग कि आख अपके अच्पको हुआ। हो मेरे बाद विच्पाव हुआ है तो गुतो ओसको चले गा है कि इसके बड़ा वाल रागा ना उसका जो प्लग है वो तो पावर प्लग है वो चले गाए उसका अगा कि अच्छा है कि अच्छा को अच्छा कर दो कि अच्छा कि अच्छा है वो तो जो सकत कर दो कर दो झाल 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 आजी तो अब अटेंडेंस ले लेता हूं में आपकी जब तक लक्षा बाते हैं पिता जी का नाम मुकेश कुमार खीक है आजय कुमार आजय। अलो अजय कुमार आजय कुमार जी सर यस यसर सनुप शरी चीक है अनुज कुमार सभी अपने पिता जी का नाम बोला प्रोजिस्टा में नाम बोलू न यस सर अनुज कुमार सनाफ मिस्टर नाम नरेश विश्व कर्मा चीक है अनुराग गुपता यह सर प्रजन सर शरी सथ में गुपता ठीक है जी आशिस दया रवेंदर दया चीक है अशो कुमार अशो कुमार पिता जी का नाम क्या है भाई आपके दीपक कुमार सनुप्षरी दीपक सथ में गर्वेंदर टीक है दीपक सानी आपने रेजिट्रेशन नहीं कर रहा कि परता निज़र कराया तो था कराया तो था तो यह हुआ ना सनॉप शिरी क्या है आपका राज कुमार सेनि कि सनॉप शिरी राज कुमार सेनि काह से हो आप यह यूपी गंगो से कंगो यूपी पहोन नम्बर कैया आपता है 634 9634 67 67 34 74 76 76 शीक है वोल्ड करो अपके जा पर वोल्ड जा झाल कड़ अरियों सर्मा जिसका मैं नाम बोलो बस होई बोलो अभी बीच में मत बोलो गोई तक रहेगा आप फाँच वजे तक पाँच वजे तक आपके साथ हो जाये है तो रहर है ठीक हरीश कुमार सब्सक्राइब एक हर्जीट सिंग हर्जीट सिंग जिते अंदर याद दाओ हलो अंजिशर सनॉप्ष्री क्या है सनॉप्ष्री राज अंदर की है और मुकेश सनॉप्ष्री क्या है वेद प्रकाश चोधरी क्या से वह आप करनाल से कौन नमबर 981 981 22 889 889 ठीक है पॉम्बीर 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 रेजिस्ट्रेशन आपका भी नहीं हो रहा है सनॉप्ष्री क्या है इंदर सिंग इंदर सिंग इंदर सिंग आसे वाकर को नमबर क्या है आपको 9-6 9-6 7-1 7-1 2 6-6-1 7 7 8 8 8 8 9 10 9 10 हो गया हूँ ठीक है राहुल जी सर सनौप सिरी क्या है इंदरपाल ठीक है ठीक है ठीक है सर राजेश कुमार राजेश कुमार किशोर कुमार रश्मी कतूरिया रश्मी कतूरिया डाटर ऑफ अशोग कतूरिया ठीक है एक सेम नाम से फिर डबल लोग लिया हुआ है क्या आपने तो शायद मेरा फोन से कनेक किया तब बीच में भार गई थी तो इसलिए आ रहा होगा ठीक है कि अ जिनका नाम नहीं बोल रहा हुआ है उनकी प्रेजेंट लगा दी है मैंने ठीक है उन फादर नहीं बताया ना जैसे कोई बात नहीं लिश्ट है मेरे पास है कि अ कि अ हलो सर एक स्रीब गवान नाम से है तो वह अभी डिसकनेक्टेड वैसे वह सुबैसे क्लास ले रहे है स्री बगवान सनौफ स्री सनौफ तो नहीं पता लेकिन वह सुबैसे क्लास ले रहे थे अभी थोड़ी देर के लिए गए है तो अभी मैंने कॉल करके उनको कहा था टेंडेंस के लिए तो कह रहे है कि अभी आवाप तो जहां से सोनीपत से थीक है मैं देख लूँ ठीक है म्यूट रखो साभी म्यूट रखो भी दो मिनिट टेंडेंस लगाने दो तुक बीर हाँ होगी बाई जोग इंदर सुम्यूट रखो शुक्वीर सुखवीर सुखवीर सुनॉप स्री क्या है राजबीर सिंग जी खीक है प्रेद दो मिनिट रूख जाओ वट्साल सिंग जी खीक है वट्साल सिंग सनौप स्री मनोरंजन सिंग वट्साल सिंग सनौप स्री मनोरंजन सिंग अध्याज क्या आजए आशे हो आप नोइड़ा वोन नमबर नाइन सेवें टू नाइन सेवन टू नाइन सेवन टू त्री झाल झाल अभी आरें डाक साब पाँच मिनित और कह रहें वस अभी आरें डाक साब पाँच मिनित और कह रहें वस झाल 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 यह रहें वस झाल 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 मजबूरी मैं जाना पड़ा मैं यह कह रहा है कि सराज कम पोस्ट वाड़ा कर लें कि एक लेक्चर कल कर लें हाँ ठीक है एक कल चार बजे कर लेंगे आज कर पोस्ट वाड़ा कर लें ठीक ठीक हे ओके यह कि अच्रेक्च अच्य अचक्ड एक इस आएक यह ऐ कि शॉर्ट मिथर्ड आफ कंपोस्ट कैसे बनाते हैं और क्या-क्या उसमें रिक्वार्मेंट्स है तो इसका देखिए फॉर्मूला ये मैंने दे रखा एक आप अपना फॉर्मूला खुद भी बना सकते हैं इसमें वीट एस्ट्रॉव, वीट ब्रैंड, चिकन मैनियोर, यू क्योंकि उपर से आपको, क्योंकि आप शॉर्ट मिथर्ड कंपोस्ट बनाने का मतलब कि नॉर्मली आप राउंड देयर कल्टिवेशन के लिए जाएंगे, मतलब पूरे साल आप मश्रूम कल्टिवेट करेंगे, तो उसके लिए आपको कवर्ड कंपोस्टिंग आज उसमें ब्लोवर और वेंटिलेशन डक्ट चाहिए होगा आपको, और मल्टि प्रो डिजिटल थर्मामीटर चाहिए, बाकी अमोनिया और ऑक्सिजन मीटर आप ले भी सकते हैं, नहीं भी ले सकते हैं, बॉयलर जरूरी नहीं है कि आप लें, क्योंकि कंपोस्टिंग में इसका मैं अभी डिटेल आपको बताऊंगा, तो इसमें जो प्रॉसस है, शॉर्ट मिथर कंपोस्टिंग के लिए देखें, इनीशियली बिल्कुल सेम है जो आपका लॉंग मिथर कंपोस्टिंग के लिए था, मतलब जो भी मिटीरियल है, सब को मिला देते हैं, पहले गीला क्या करते हैं, कि मिलाने के बाद सेम प्रॉसस, फर्स टर्निंग तीसरे दिन देते हैं, दूसरी टर्निंग पांचमे दिन देते हैं, तीसरी टर्निंग सातमे दिन देते हैं, ठीक है, तीसरी टर्निंग पर हम लोग इसमें जिपसम मिला देते हैं, अब जब तीसरा टर्निं टेनल एक कम्रा है जो की ताप रोधी होता है, मतलब इसमें इंसुलेशन किया हुआ होता है, thermal insulation दिया हुआ होता है, thermal insulation देने की लिए हम लोग दो तरीके से इस्तमाल कर सकते हैं, एक तो नॉर्मल आप इंट की दिवार बनाएं, और उसमें आप थर्मो कोल 80 mm थिकनेस का थर्मो कोल आप चिपका के उपर से मुर्गा जाली लगा के उसके आप प्लास्टर करवा सकते हैं तो इस इस वन अब दे मिथड और दूसरा तरीका है कि आप सीधा पॉफ पैनल उसके उपर लगवा दें मतलब सीधा पॉफ पैनल का आप बनवा सकते हैं पास्चराइजेशन टैनल तो ये कमरा है इसमें सिरफ आपको टेंप्रेचर मतलब इंसूलेशन होना जरूरी है इसके अलावा अगर देखें आप तो इसमें आप देखेंगे कि दो फ्लोर इसमें आपको दिख रहा होगा कर सके ठीक है और जो दूसरा फ्लोर होता है वो प्लैनम होता है जो कि स्लांटेट फ्लोर होता है जो नीचे की तरफ फ्लोर होता है एंडर ग्राउंड वो स्लांटेट फ्लोर होता है और इसमें एक तरफ जो जो इसका स्लोप होता है लगबद दो परसेंट के आसपा स्लोप रखते हैं हम लोग इसका तो डिपेंड करता है कि आपकी टरनेल की लंबाई कितनी है उसके हिसाब से जो मतलब depth है आगे का और तीछे का depth जो slope बनना है उसके हिसाब से यह calculate होता है कि कितना slope आप blower के side को रखेंगे कितना slope आप दूसरी तरफ को रखेंगे यह आपकी लंबाई pedipend करता है तो यह calculate farm design में आपको बताया जाएगा कि कैसे इसको calculate करते हैं इसके अलावा इसमें आप देखेंगे कि दो दर्वाजे होते हैं एक दर्वाजा जो कि इससे की compost भरा जाता है दूसरा दर्वाजा जहां से की compost निकाला जाता है ठीक है जो कि spawning area में खुलता है जहां पर कि आप spawn मिलाते हैं और इसमें एक recirculation duct होता है जो आप देख सकते हैं कि यहां पर एक recirculation duct है जो कि वापस जाके नीचे एक blower के साथ connected है blower अंदर की तरफ हवा खेकता है फिर यह हवा उपर जाती है compost के तुरू वापस recirculation duct से अंदर आती है और यह घूमती है इसके अंदर इस recirculation duct के ठीक सामने एक fresh air के लिए मतलब हवा के लिए एक vent लगा हुआ होता है जिससे की जो ताजी हवा है बाहर से ताजी हवा जो fresh air को हम लोग अंदर खीचते हैं oxygen मतलब की oxygen अंदर लेते हैं और एक यहां पे exhaust लगा होता है दूसरे end पे जहां से की जो excess हवा होती है वो यहां से आपकी निकल जाती है अगर मान लीजिए exhaust हम नहीं रखते हैं तो क्या होगा कि fresh air अगर आप vent खोलते भी हैं तो fresh air आपकी अंदर नहीं आएगी क्योंकि बाहर हवा बिकल नहीं रही है तो इसलिए यहां पे आपको exhaust देना बहुत ज़रूरी होता है अब जो आपका recirculation duct है और जो आपका fresh air vent है यह दोनों एक दूसरे के साथ connected होता है मतलब कि खोलने बंद करने के लिए जो lever होता है कि recirculation कितना कुलेगा और fresh air कितना कुलेगा वो एक साथ attached होता है जो कि जब आप recirculation duct को खोलते हैं recirculation हवा को खोलते हैं तो fresh air vent आपका उतना ही बंद हो जाता है जितना कि आपका fresh air recirculation खुलता है या अगर vice versa मतलब कि अगर हम fresh air vent खोलेंगे जितना मान लीजे 10% of fresh air vent खोले तो 10% आपका recirculation duct बंद हो जाएगा तो यह एक ही lever से connected होता है जिससे कि आप manually control कर सकते हैं और इसको motorized control भी किया जा सकता है जो sensor based होता है कि अंदर आपका temperature कितना है उसके basis पे आपका यह opening और closing control किया जा सकता है by sensor लगा के automatically but normally यह manually controlled ही होता है तो यह तो इसका देखिये structure है बाकी का इसका structure जो detail structure है यह आपको farm design में बताया जाएगा but यह इसका एक general structure है जो मैंने आपको बताया तो आठमे दिन पे मतलब साथमे दिन जब आप gypsum मिला दिये third turning दे दिये तो आठमे दिन पे हम क्या करते हैं कि इस compost को tunnel के अंदर भर देते हैं तो जब tunnel के अंदर आप भरते हैं तो लगभग इसकी height जो होती है वो 6.6 feet के आसपास रखते हैं भरनी पड़ेगी इससे जदा उपर या नीचे आप इसको नहीं कर सकते हैं या तो आप 6 feet तक रख सकते हैं या 7 feet तक रख सकते हैं उससे उपर नीचे आप इसको नहीं ले जा सकते हैं तो यह हमारा एक वो है कि fixed है कि इतना ही क्योंकि जो blower का capacity होता है वो इसी height के हिसाब से designate किया हुआ होता है तो जब इसमें क्या करेंगे कि सबसे पहले हम लोग compost भर दिये साड़े छे feet की height तक फिर दोनों दरवाजा हम बंद कर देते हैं fresh air vent को 100% बंद कर देते हैं close कर देते हैं ठीक है और fresh air vent को बंद करने के बाद इसको हम लोग blower को on कर देते हैं तो blower on करने से क्या होगा कि आपका हवा चुकि fresh air vent खुला हुआ नहीं है तो आपके exhaust से हवा बाहर नहीं निकलेगी तो अंदर ही हवा recirculate होती रहेगी इसको हम लोग बोलते हैं recirculation अब इस time इससे पहले जब भरते हैं आप तो तीन आप प्रोब लगाते हैं temperature thermometers एक हवा में लगाते हैं उपर में एक compost के बीचो बीच और एक planum में यानि की नीचे इन तीन जगह पे आप तीन प्रोब लगाते हैं जिसका display आपके जो tunnel है उसके बाहर लगा हुआ होता है तो आपको दिखता रहता है कि तीनों में temperature कितना है तो जब आप इसको on करते हैं blower को उस समय आप क्या देखेंगे कि आपके planum का temperature काफी कम होता है compost का temperature ज़्यादा होता है और हवा का temperature भी कम होता है तो actually अगर तीनों का temperature हमको क्या करना है बराबर करना है equalize करना है temperature को ताकि पूरा का पूरा tunnel हमारे एक खास temperature पे आ जाए कहीं पे पास्चराइज हो जाएगा आपकी खाद हो जाएगी कहीं पे आपकी खाद पास्चराइज नहीं होगी तो मतलब क्या हुआ कि uniformity आपके खाद का नहीं बन पाएगा तो इसलिए equalize करना बहुत जरूरी होता है तो इसको first लगभग ये equalize करने में blower on करने के बाद 6-8 घंटे time आपको लग जाता है equalize करने में तो जब 6-8 घंटे आप blower चलाएगे तो आप क्या देखेंगे कि temperature आपका almost एक दो डिगरी का difference आएगा उससे जारा का difference नहीं आए तो इसका मतलब कि अब हमारा equalize हो गया इस समय सिरफ इस समय equalize करने के समय आपको fresh air vent आपको बंद करना है उसके अलावा पूरे composting period में यानि कि जो आपका pasturization tunnel में जब खाद रहेगी तब तक आपको fresh air vent आपको खोल के रखना है यह आप ध्यान रखिएगा कभी भी आपको fresh air बंद नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर fresh air बंद हो जाएगा तो आपका खाद ठंडा हो जाएगा और क्योंकि उसमें activity जो bacteria और fungus की activity है वो oxygen उसको चाहिए अगर oxygen नहीं मिलेगा तो धिरे-धिरे करके वो आपका सारा मर जाएगा bacteria और fungus और आपकी खाद ठंडी हो जाएग और उसके बाद उस खाद को वापस से temperature गेन करने में आप सफल नहीं हो सकते हैं और उसके लिए आपको दुबारा खाद बाहर निकालना पड़ेगा फिर उसमें आपको यूरिया या कोई ऐसा चीज activated डालना पड़ेगा जिससे की दुबारा से आपका fungus या bacteria ग्रो हो तो ये इसलिए आपको ध्यान रखना है कि सिरफ जब आप equalize करते हैं उस समय हवा बंद कीजिए उसके बाद fresh air आपको खोल के रखना है तो जैसे ही आपका equalize हो जाएए आप क्या करेंगे कि आपको fresh air खोलना है अब कितना खोलना है ये आपको temperature पर depend करेगा माल लेते हैं कि हम लोग कि जैसे ही आप fresh air खोलेंगे माल लेते हैं 10% 15% कुछ भी खोल दिये तो क्या होगा आप देखेंगे कि हमारा temperature जो है तो compost का temperature बढ़ने लग जाएगा अब इस temperature को हमको regulate करना है कि कितना degree per hour के हिसाब से मेरा temperature बढ़ना चाहिए तो ये पहली बार जब आप compost tunnel बनाएंगे तो आपको हर चीज note करना है कि कितना देर में equalize हो गया कितना percent हम खोलेंगे तो हमारा temperature बढ़ने लग जाएगा ये सभी कुछ आपको note करना होगा तो ये जो temperature बढ़ने का rate होना चाहिए लगबग 0.5 degree per hour के हिसाब से आपका temperature rise करना चाहिए मतलब कि अगर 50 degree temperature है आपने fresh air vent खोल दिया मान लिजे 15% तो आपका temperature अगले घंटे में 50.5 या 50.3 के आसपास आ जाना चाहिए तो अगर इतना बढ़ता है 0.3 to 0.5 percent के बीच में तो it's okay आपको उतना ही fresh air रखना है लेकिन अगर मान लेते हैं कि 10% खोलने से मेरा 0.1 degree temperature बढ़ा तो इसका मतलब कि sufficient oxygen आपको नहीं मिल रहा है तो आपको ज्यादा खोलना पड़ेगा 15% ले जा सकते हैं 20% ले जा सकते हैं ताकि हमारा जो temperature है वो 0.3 से 0.5 degree centigrade के हिसाप से बढ़ने लग जाए first time जब आप अपने compost को, tunnel को handle करेंगे तो उस समय आप लिखेंगे कि इतना percent fresh air खोलने से मेरा 0.5 degree per hour के हिसाप से temperature बढ़ना शुरू हो गया so, एक बार जब आप इसको लिख लेंगे तो अगली बार के लिए आपको इतना ही खोलना है आपको दुबारा समयनत नहीं करनी पड़ेगी so, first time you have to do this exercise अब क्या होगा कि 0.5 degree के हिसाप से अगर आपका बढ़ रहा है तो मान लिजे कि आपका जो compost का temperature था 50 था 0.5 degree के हिसाप से बढ़ रहा है तो 58 degree आने में आपको कितना देर लगेगा लगभग 15-16 गंटे 16 गंटे में आपका ये temperature बढ़के 58 degree के आसपस पहुंच जाएगा जैसे ही 58 degree पहुंचे इसका मतलब क्या हुआ कि 58 degree हमारा पास्चराइजेशन का temperature है मतलब 58 degree पे अगर हम compost को रखेंगे तो जितना भी harmful organism है सभी यहां पे मर जाता है तो अब हमको 58 degree पे ही रखना है इसको 58-62 degree इसका range है 58 से कम नहीं होना चाहिए 62 से ज्यादा नहीं होना चाहिए तो इसलिए हमेशा minimum point पे रोकने की कोशिश करते हैं ताकि अगर 8 degree 2 degree बढ़े भी तो 60 degree तक पहुंचके हमारा रुख जाए temperature उससे ज्यादा नहीं जाए तो यहां पर क्या करते हैं आप कि fresh air को हम लोग क्या करेंगे कि जैसे ही हमारा मान लिजे कि हमको मान लेते हैं कि हमार compost को 10 unit oxygen की जरूरत है ठीक है और हम 10 unit दे रहे हैं तो क्या होगा मेरा temperature बढ़ता रहेगा लेकिन अगर 10 unit की जरूरत है 15 unit हम देने लग जाए oxygen तो क्या होगा कि temperature को यह रोक लेगा या ठंडा करने लगेगा मतलब कि आप 15% आप खोले थे तो आपका temperature बढ़ रहा था अब हम 25% पे ले गए तो इसमें 3 result हो सकता है इसका पहला result की हमारा temperature बढ़ता रहेगा ठीक है तो इसका मतलब की fresh air अभी भी sufficient है और ज्यादा हमको खोलना पड़ेगा ठीक है दूसरा result हो सकता है कि हमारा temperature रुख जाएगा मतलब कि जितना oxygen हम दे रहे हैं उतना oxygen इस्तेमाल हो जा रहा है और जितना extra oxygen आप दे रहे हैं वो compost को ठंडा करने में काम आ रहा है ठीक है तो दूसरा काम हो गया तीसरा जो result हो सकता है वो क्या हो सकता है कि हमारा temperature down होने लग जाए गिरने लग जाए मतलब की 58 से 57 या साड़े 57 आ जाए तो क्या होगा इसका मतलब क्या हुआ कि हो रहा है तो अगर 25 परसेंट पर माल लेते हैं कि हमारा बढ़ता रहता है तो हमको fresh air और बढ़ाना पड़ेगा तक कि हमारा temperature रुक जाए अगर रुक गया तो ठीक है well and good अगर माल लिजे घटने लग गया temperature तब क्या करेंगे कि तब इसका मतलब क्या हुआ घटने लगा मत कैसे change होता है so due to this adjustment first time आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ सकता है लेकिन एक बार आप कर लेंगे तो अगली बार के लिए आपको पता होगा कि हाँ अगर हम खोलेंगे तो हमारा temperature बढ़ने लगेगा इतना खोलेंगे तो हमारा temperature रुक जाएगा और इतना खोलेंगे तो हम हमारा temperature रुक जाता है मतलब न बढ़ता है न घटता है तो इसी पे हमको इतने 25% पे हमको हवा पे इसको खोल के रखेंगे for next six to eight hours चे से आट गंटे के लिए इसको हम लोग इतना ही पे रखेंगे ताकि हमारा temperature 58 से 62 के बीच में कहीं पे रुका रहे इससे क्या होगा कि हमार जितना भी harmful organism है इसके अंदर वो सारा मर जाएगा, kill हो जाएगा और इसके बाद क्या करना है अब हमको इसको condition करना होगा मतलब खाद को conditioning का क्या मतलब है कि जो अच्छे organism हैं मतलब जो ऐसे organism हैं जो कि button mushroom के growth के लिए helpful हैं उसको हम लोगों को बढ़ाना है तो इसको हम लोग conditioning करते हैं और यह 48 से 52 degree के बीच में होता है तो अब हमको temperature down करना है तो यानि कि fresh air आपको और ज़्यादा खोलना होगा तो अभी आपका temperature मान लिजे कि अठावन उनसट डिग्री था और fresh air हमारा 25 परसेंट था तो इस fresh air को खोल के हम 30 परसेंट पे ले जाएंगे या 35 परसेंट पे ले जाएंगे और देखेंगे कि हमारा temperature down हो रहा है कि नहीं हो रहा है और similar हम इसी हिसाब से temperature को down करेंगे इस हिसाब से temperature को हमने बढ़ाया था ठीक है अब पांच-दस मिनिट का काम है कर रहा है कर तो अब क्या है कि अब temperature को हम लोग down करना है तो यानि कि हम fresh air माल लीजे 30-35% खोले मेरा जो down होने का rate है वो भी बिल्कुल इतना ही होना चाहिए 0.5 के आसपास per hour case आप से down होना चाहिए तो ये घटना शुरू हो जाएगा माल लीजे 35% पे घटना शुरू होता है तो हम इसको घटने देंगे up to 52 degree पे जैसे हम temperature तब हम वापस क्या करेंगे कि हमारा मालूम है हमको कि कितना पे रुका था 25% अगर हम fresh air खोले थे तो हमारा temperature रुख गया था तो उतने ही 30% पे आप वापस उसको ले जाएए तो क्या होगा कि आपका temperature वापस से stable हो जाएगा तो हमारा temperature वापस से stable हो जाएगा वो 51-52 degree के आसपास stable हो जाएगा so this is called a conditioning temperature इसको हम लोग conditioning temperature बोलते हैं और लगबग 48 घंटा तक हम इसको condition होने देते हैं compost को 48 घंटे के बाद आप क्या करेंगे exhaust में जाके चेक करेंगे कि ammonia का smell तो नहीं आ रहा है और ammonia का smell कैसा होता है जैसा कि आप कभी public toilet में जाते हैं तो उसमें एक खास तरह का आपको gas का smell आता है वो smell ammonia की है तो हलकी सी भी ammonia की खुशबू अगर आपको आती है क्योंकि या बद्बू जो भी बोल लीजिए तो जो ammonia की ammonia हमारा जो नाक है वो ammonia के लिए 10 ppm से ज्यादा sensitive है मतलब अगर 10 ppm से ज्यादा है तो यह हमारा नाक बता देगा कि हाँ ammonia है लेकिन अगर हमारे नाक में ammonia बिलकुल नहीं आ रहा है इसका मतलब कि यह 10 ppm से इसका concentration कम है तो जो की हमारे button mushroom के लिए suitable है तो अगर हमारा नाक नहीं बताता है कि ammonia है तो it means it is fine और आप इसको ठेंडा कर सकते हैं और अगर ammonia नहीं है तो हम क्या करते हैं कि हम recirculation को पूरा बंद करके fresh air को 100% खोल देते हैं इससे क्या होगा कि आपका temperature धीरे धीरे आपके compost का temperature down होना शुरू हो जाएगा लगभग 12-16 घंटे में आपका यह temperature घटके normal room जो बाहर का temperature होता है उसके बराबर आ जाएगा उसके बाद जब आपका ठंडा हो जाए पूरा compost तब आप इसको खोलिए दरवाजे को जो spawning area में आपका दरवाजा कुलता है और उसमें आप निकालके इसमें विजाई कर सकते हैं so this is short method of composting यह आप देख सकते हैं और यह देखिए हमारा bunker भरने के लिए हम लोग manual भी भर सकते हैं है ना टनल भरने के लिए और इसके लिए आप लोग अगर बड़ा टनल लगाते हैं तो we can use conveyor belt या front end loader हम इस्तमाल कर सकते हैं इसको भरने के लिए और खाली करने के लिए और या hopper regulator भी हम इसके लिए इस्तमाल कर सकते हैं सो एक टनल फिलिंग मशीन सोती हैं जिसको कि हम लोग इस्तमाल कर सकते हैं अगर बड़े लेबल पर टनल आप बनाते हैं तो यह देखिए हमारा यह temperature का digital thermometer है जिसका कि जो हमारा probes है वो अंदर की तरफ लगा होता है एक planum में एक compost में और एक उपर हवा में तो यह तीन आपका लगा होता है जिसका तीनों आपको यह दिखा रहा है और देखिए 47, 46 और 45 के आसपास इसमें temperature है तो आपको और equalize करना पड़ सकता है यह boiler है जिसका आपको जरुवत पड़ता नहीं है राइट यह देखिए पूरा इसका flow chart मैंने दे रखा है कि कब-कब क्या-क्या करना है तो आप इसको accordingly follow कर सकते हैं अब जो तीसरा method हमारा है वो है semi indoor method of composting क्योंकि indoor method of composting इंडिया में नहीं available है नहीं available in the sense की available है बट feasible नहीं है क्योंकि जो machinery cost है semi indoor method of composting में वो बहुत ज्यादा हो जाता है तो इसलिए आप नॉर्मली लोग इसको नहीं use करते हैं बट येस उसके जैसा एक दूसरा method है that is semi indoor method of composting उसको इस्तमाल किया जाता है इसके लिए भी जो हमारा formula है बिल्कुल short method का formula होगा जो short method में आप use किये same formula यहाँ पर भी हम लोग use कर सकते हैं लेकिन इसमें क्या करते हैं कि इसमें हम लोग सभी कुछ एक साथ मिला देते हैं इवन जिप सब भी आप पहले wet करते हैं जो हमारा straw है उसको गीला करते हैं अच्छे से और उसके बाद सारा कुछ मिला देते हैं और मिलाने के बाद इसको सीधा सीधा हम लोग phase 1 bunker में डाल देते हैं देखिए तो इसके लिए हमें जो infrastructure requirement है semi indoor method के लिए वो है एक तो composting yard दूसरा phase 1 bunker, phase 2 tunnels और एक pre waiting area या जिसको हम लोग lagoon के नाम से जानते हैं सौसर सेपेड स्ट्रक्चर होता है प्लेट के जैसा लगबग एक से डेड़ फिट डेफ्ट होता है उसका और cemented होता है उसके अंदर आप पानी स्टोर कर सकते हैं और जो भी हमारा गीला करने वाला भूसा है उसके अंदर डाल देते हैं और उसके उपर से हम लोग या तो ट्रैक्टर या फ्रेंट एंड लोडर कुछ भी हम चला देते हैं उसके उपर ताकि हमारा जो straw है वो पानी जल्दी अब्सॉर्ब कर ले तो यह देखिए यह है हमा कर लिए सब कुछ मिला दिये उसके बाद उसको अच्छे से मिक्स करते हैं बहुत अच्छे से मिक्स किया जाता है क्योंकि मिक्सिंग बहुत बड़ा की फैक्टर है कंपोस्टिंग के लिए सेमी इंडोर मेथड या इंडोर मेथड अफ कंपोस्टिंग तो इसमें अच्छे सकते हैं और दो दीवारें साइड में लगी होती हैं बस और कुछ भी नहीं है आप छट एक शेड डाल दे सकते हैं ताकि पानी अंदर नहीं आए बाकि छट की कोई जरूरत नहीं है आगे पीछे आपको दर्वाजों के भी कोई जरूरत नहीं है तो ये आप जो आपका का bunker हैं, आप इसमें जो grating है वो iron grating बना सकते हैं या concrete grating बना सकते हैं, आज कल एक नया चला है, फाइप method जिसमें कि आप देख सकते हैं कि यहां पे plastic pipes लगे होते हैं, और plastic pipe में spigot लगा देते हैं हम लोग, और उसके उपर CONCRETE कर देते हैं, То इससे हमारा TNL बन जाता है, आप यहाँ देख सकते हैं उसका structure, इसमें एक head or pipe होता है, एक tail pipe होता है, और बाकी running pipes होते हैं, ठीक है जो कि लंबाई में आपके bunker के लंबाई में रन करते हैं और इसमें holes होते हैं, ठीक है, इसमें holes होते हैं, एक निश्चित डिस्टेंस पे होल होता है इसके अंदर और एक निश्चित डिस्टेंस पे इसमें होल होता है आप देखिए और इस होल में प्लास्टिक के स्फिगाट्स फिट कर देते हैं स्फिगाट basically होता क्या है कि स्फिगाट एक नीचे से चोड़ा और उपर से बिलकुल पतला इसमें होल्स होता है जिससे कारण की प्रेशर से हवा इसमें क्रॉस करती है ठीक है और ये इसमें एक फाइड और होता है कि चुकि इसका माउथ बहुत पतला होता है तो इसके उपर से कोई भी बीच अंदर आपके composting material आपके pipe के अंदर नहीं जाएगा. So, इसलिए this figure out इसमें लगाए जाता है. और ये जो pipe है, tail pipe, basically ये pressure equalize करने के लिए होता है. सभी जो आपका pipes है, उसके अंदर pressure ये बरावर कर देता है. जिसके कारण कि आपका जो compost है, वो homogenous बनता है. बाकि इसका design हम लोग बाद में बात करेंगे. ये design तो आपको हमने बताई दिया कि क्या होता है, tunnel. तो अब इसका process क्या है? कि सबसे पहले हम लोग को raw material गीला करना है. सभी ingredient को मिला देना है, including gypsum. और इसके बाद हम लोग phase one bunker के अंदर इसको भर देते हैं. और blower को on कर देते हैं. अब जब आप blower on करते हैं, तो यहाँ पे हम लोग cycle बनाते हैं 10 minute का. मतलब हर 10 minute में 3 minute आपका blower on होगा, और 7 minute आपका blower off रहेगा. तो, आजाओ आजाओ कोई बात में. तीन मिनिट में 7 minute और तीन मिनिट आपका blower इसमें चलेगा. पाँच मिनिट. तो, अब इससे क्या होगा, आप देखेंगे कि आपका temperature धीरे-धीरे बढ़ना शुरू हो जाता है. उठाओ और बोल दो कभी नहीं बाते हैं. तो, अब देखेंगे कि आपका temperature बढ़ने लग जाता है. 70, 75, 80 degree तक temperature ये जा सकता है. ठीक है? और तीन दिन तक आपको bunker में रखना है. इसके बाद क्या करना है? कि इसको निकाल लेना है bunker से. और प्रॉपरली अच्छे से दुबारा से mix करना है. अच्छे से इसको मिलाना है. ताकि जो हमारा compost है वो homogenous हो जाए. और दुबारा से इसको bunker में भरना है. और इस बार क्या होगा कि temperature थोड़ा आपका कम आएगा. तो इसलिए fresh air या blower आपको कम देर चलाना है. इस बार आपके 10 मिनट के cycle में 8 मिनट आपका बंद रहेगा blower और सिर्फ 2 मिनट के लिए on होगा. और अगले 3 दिन तक यही cycle आपको maintain करना है. और इसके बाद आप इसको 6 दिन के बाद इसको आप निकालने और निकालने के बाद इसको हम लोग tunnel में भर देते हैं. और same process जो tunnel का process था पास्चराइजेशन और कंडिशनिंग वो करते हैं and finally ठंडा करके इसको हम लोग इसमें ये मिला देते हैं, क्या बोलते हैं, बीज मिला के इसको cropping के लिए ले जाते हैं. तो total time जो इसमें लगता है, वो लगभग 14-15 दिन के आसपास इसमें आपको लग जाता है, ठीक है, तो 14-15 दिन आपको इसमें टाइम लगेगा और आपका compost यहां पे ready हो जाएगा, right? सर, हाँ सर, हाँ, ठीक है, लेकिन सर वो जगदीश का मेरे पास mail ही नहीं है, उसने mail भेजा नहीं मेरे को, मैडम को बोली हमको भेज देंगे email न, हम भेज देंगे, वो आप ठीक कर दिये न, हाँ तो वो भेज दीजिए हमको न, आच, सुदी तुमारे पास है, एफसी वाला, correction, ओके, हाँ है, ठीक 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 ठीक, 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 हलो, तो यह हमारा composting का process है पूरा तीनों तरह का composting का process और तीनों का comparison मैंने आपको बता दिया था कि अगर हम long method से करते हैं तो 10 से 15 kilo, short method से करते हैं तो लगभग 18 से 25 kilo के बीच में और अगर semi indoor method से करते हैं तो आप 30 kilo तक जा सकते हैं 100 kilo compost के उपर आपका production आ सकता है है तो अब आप इसमें कोई question हो तो प्लीज पूछ दीजिए हुआ है हलो है यह सर मेरा यह है कि जैसे चर्शा की सुरुवात में आपने विभी नपरकार के रा मेटेरियल के बारे में बताया तो कौन सा बेस्ट रा मेटेरियल रहता है जिसमें हमारा प्रोडक्शन के पाने के बेस्ट रहता है ऐसा कुछ भी नहीं है कोई भी रा मेटेरियल अच्छा रा मेटेरियल है बस आपको सिर्फ इतना ही देखना है कि आपका नाइट्रोजन बैलेंस प्रॉपरली हो जाए और अलग-अलग मेटेरियल के लिए आपको सिर्फ इतना ही देखना है जो अब आप वेटिंग करते हैं गीला करते हैं उस समय पे आपको ध्यान देना होता है जैसे वीट इस्ट्रोज ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सकतर बहत्तर परसेंट पानी लेता है तो अगर आप ज्यादा भी पानी डालेंगे तो कोई खास फरक नहीं पड करते हैं तो आपको कैल्कुलेटेड पानी दालना है मतलब अगर आप हजार किलो पैडिस्ट्रॉ से शुरू करते हैं बाकि जो मिलेगा उसमें वह लग बात है लेकिन जो आप हजार किलो में प्राबलम आ सकती बाकि और किसी में कोई प्राबलम नहीं है आवाज नहीं आ दिया है कि प्रेजेंट की बात नहीं चल रही है यहां पर सुन तो लो आपको क्या चल रहा है जो तो सुन लिया सर फिर ऐसा ना होना फिर बीच में नेट दाउन हो जा था और कुछ टाइम के लिए कट गया था चांद ठीक एम्यूट रखो सब्सक्राइब करने चाहिए हमको फ्रेश होनी चाहिए तो सर्फ फ्रेश ट्रॉव में कितना पुराना तक चल जाएगा हफ्ता मतलब देखिए फ्रेश का मतलब यह है कि थड़ा वो नहीं होना चाहिए जैसे मानलीजिया पिछले साल का लेते हैं और बारिश में गीला हो जा तो आपको ध्यां अदेना है कि गीला और सड़ा हो उस नहीं चाहिए राइड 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 या को बेजिए आरे वह बेख दीजिए ना को मेल मैसीच कर दीजिए नहीं उस पर वह सब्सक्राइब और बताएं किसको कंपोस्ट को कैसे यूज करना मतलब जैसे मिलाते हैं अच्छे से तुडवा दीजिए और जो भी आपको घीला करके हाँ खीला करके उसको मिला दीजिए अच्छे से बहुत बढ़िया काम करेगा तो इसकान पात क्या रहा है नहीं नहीं आपको बताया था मैंने कि कैसे कैलकुलेट करना है नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के अब देखिए डिपेंड करता है लॉंग में अगर आप से खाथ बनाना चाहते हैं खुछ भी कर्चा नहीं है शॉट में अगर आप बनाना चाहते हैं तो एक टनल का कॉस्ट लगभग लगभग आपको पांच से लेके आठ लाग तक आ जाता है पांच से अहां पांच साथ लाग एक टनल में आपको लग जाएगा 20 तन का अगर आप टनल बनाते हैं तो प्रश्ट के इन्दर रेड़ी होने के बाद 60 तु 65 परसेंट के बीच में रहना कि उस से ज्यादा नहीं अगर आप 70 परसेंट के चलेंगे इनीशियल ना तो आपने आप ये अगर एक बूंद पानी निकले तो इसका मतलब कि आपका 65 परसेंट के आसपास माश्चर है और अगर एक बूंद भी नहीं निकलता है और हाथ हलका सा भीला होता है तो इसका मतलब है आपका साथ परसेंट से कम है तो वह आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि साथ परसेंट से कम मौश्चर नहीं होना चाहिए इसलिए जो इनीशियल स्कार्ट आपको मौश्चर होना चाहिए तो उसकी यिल्ड करती है जिसे कि शॉट में पहाप्स है ना तो वेरी करती है तो सब्सक्राइब करीते हैं तो सब्सक्राइब कि आप दो से तीन दिन रख सकते हैं उससे ज्यादा नहीं जब कंपोस्ट रडी हो जाती है कि अप टैनल में रहने दीए कुछ प्रॉलम नहीं है दो तीन दिन तक पर नहीं में रह सकता है असानी से उसके बाद उसमें प्रॉब्लम शुरू हो जाती है अनरोबिक हो जाता है फिर उसमें बैक्टीरिया ग्रोव होने लग जाता है अनरोबिक बैक्टीरिया तो वह प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है और सरे इक बात और जब हम सारे इंग्रीजेंट्स में लेना है अधिस्ट्रोज ने लेना है या मैनियों इतने लेना है तो हम इसको फिल में मज़र कशे करते हैं भी कितना वेट अपना पर लेंगे आपको उसके लिए माप करना पर लेंगे इसे की अब अब जैसे आपका स्ट्रॉव हमेशा मेजर्ड क्वांटिटी में आता है जब आपको आते हैं तो उसका मेजर्ड होता है क्वांटिटी ट्रक में आपको पता होता है कि पांच तरन है या चोटा टिपर है तो देर तन उसमें आएगा या बीटन आएगा बड़ा ट्रक है त तो आठ तैना आएगा वो फिक्स्ट होता है तो जब वो आता है तो आप सीधा सीधा एक बार में उसको इस्तेमाल कर लिए वो कर सकते हैं या फिर आप एक माप बना सकते हैं कुछ एक टब जैसा बना सकते हैं आप उसमें अंदाजा लगा सकते हैं कि हां इसमें कितना हमारा मैंने हो रहा है सो किलो तो मान लीजिए पहली बार आप वेट करके देख लीजिए एक बार किसमें हो रा रहा है कि आप इसको डाल लीजिए आवाज नहीं आ रही है सिर्फ बिल्कुल हल्की सी आई है पर जैसे यह बढ़ दिया बैग रखना है कि आप अधिया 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 वह अधिया अधिया जब हम कल्टिवेशन की बात करेंगे तब बताएंगे आपके अधिया कि अधिया नहीं करना चाहिए एक आध बार आप कर सकते हैं फॉर्मिलीन बार आप अगर यूज करेंगे तो ग्रीन मोल्ड का चांसे बढ़ जाता है जो हरा वाला मोल्ड होता है ना हरा हरा वो आने लग जाएगा अगर आप फॉर्मिलीन जादा यूज करेंगे तो तो इसलिए फॉर्मिलीन कमी यूज करना है जब बहुत जरूरी हो तभी यूज करना है हो सकता है बिल्कुल हो सकता है कि सर जो नॉर्मली बताते हैं कि ग्रोइंग बैक्स के लिए मौश्चर रहना चाहिए 75-80 परसंट तो कोई अपर लिमिट भी होते हैं कि से जादा नहीं होना चाहिए किसमें जब कंपोस्ट रेडी हो गया या कंपोस्ट के पहले हम बैक्स ग्रोग कर रहे हैं तो उस रूम में जो मौश्चर बताते हैं कि 75 या 80 परसंट होना चाहिए अगर 45 परसंट से उपर जाएगा तो आपका फूट बाड़ी नहीं बनेगा तो वह हम अभी नहीं बात करेंगे थेश्चर ने absurd कि अutz car जी जी तैंक यू समय सर्जो हम यह इंडिया कितना फाइनस प्रफिट में नई समझ मारा है मैं दो आदमी एक साथ बोल रहे हैं न मेरे को कुछ भी नहीं समझ मारा है समय इंडोर कंपोस्टिंग के यूनिट में अगर हम पुरा कंप्ली सेट अप लगाते हैं तो इतना खर्चा आ जाता है अगर आप डिपेंड करता है बीस टन माल लिजिए आप ले लग बनाने का लगाते हैं तो लग बाग 15 लाग के असपास बीस टन का जो आप बनाते हैं तो आप 15 लाग के असपास आपको कॉस्ट आएगा यूनिट का जो अधान जो हमने कंपोश्ट की दो पलटाई कर लेते सब हम तिसरी पलटाई जैसे जिपसिं मिलाते हुछ तो सब बाद हमने उसमें पानी डालना है जिसम एक बार मिला दिये उसके बाद पानी नहीं डाल सकते हैं तो पहले ही आप चेक किजिए ना फस्ट टू टर्निंग्स में आपको पता चल जाएगा कि हमको कितना पानी अड़् करना है या नहीं करना है क्योंकि जब आप जिप्सम डाल देता है न उसके बाद अगर पानी डालेंगे तो क्या होगा कि बिल्कुल गुटली गुटली सा हो जाएगा पूरा कंपोस्ट आपका तो किसी काम का नहीं रहेगा चीक एची थेंक यू कि चलिए जितन्दर जी अब सबको जाना होगा पांच को उपर होगा पांच साब अम सॉरी आपको मैंने थोड़ा गरबर कर दिया आपका कल चार बजे निकालना सर्टाइम एक लेक्षर का जो रह गया है तो कल दस बजे क्लास शुरू होगी दस बजे मिलते हैं समीं चलो थैंक यू